जैसा कि आप सभी लोगों की मांग थी कि अब हमें नई लूसेंट पर बात करनी चाहिए, और आपकी मांग को ही ध्यान में रखते हुए, और आप लोगों ने मांग की हुई थी, तो इसे टाला कैसे जा सकता था, तो नई लूसेंट लेकर आया हुआ हूं, और याद रखिए सिर्फ आप लोगों के लिए। तो इसमें अभी तक आपने देखा होगा कि हम लोग केमिस्ट्री तक कवर कर चुके हैं, एक बहुत बड़ा हिस्सा लूसेंट का ख़त्म कर चुके हैं। और लूसेंट से संबंधित आपकी जितनी भी क्लासें रहेंगी वो आपकी लूसेंट बुक रिव्यू के नाम से जो प्ले लिस्ट सूची बना रखी है उसी में डली रहेगी, ठीक है। और आप देखिए विभिन्न तरह की जो भी आपके गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं जिसमें आप देखेंगे जीके जीएस से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सब के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। और मैं आप लोगों से बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर अपने उठा के देखिए, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग मुझे भी बताइए कि आप लोग किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, और उनके पुराने क्वेश्चंस पेपर का मूल्यांकन करेंगे अगर आप लोग, तो आप देखेंगे कि जीके जीएस से अच्छी खासी संख्या में आपके क्वेश्चंस आते हैं और लूसेंट से वो कवर भी हो जाते हैं। और मैं बोल रहा हूं आपसे कि मैंने तो यहां तक देखा है कि स्टेट PCS, सिविल सर्विस का जब प्रीलिम्स नज़दीक होता है तो किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो विस्तार से सभी सब्जेक्ट पढ़ पाए या पढ़ सके, तो वो भी एक तरह से रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं। और बाकी आप लोग देखिए ssc, bank, Railway, पटवारी, शिक्षक भर्ती, police दरोगा, या आप देखिए पट और भी आपके इस तरह के जो भी एग्जाम होते हैं उन सब के लिए ये बुक काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। और लूसेंट काफ़ी पावरफुल एक तरह से जीके जीएस का रामबाण कह लीजिए आप लोग। तो हम लोग आज बात करेंगे जीव विज्ञान के बारे में। और जीव विज्ञान में क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, जीव विज्ञान में क्या क्या कवर करेंगे, तो इसमें जीवधारियों का वर्गीकरण देखेंगे, कोशिका विज्ञान देखेंगे, जैव विकास देखेंगे, अनुवांशिकी देखेंगे, वनस्पति विज्ञान देखेंगे, पारिस्थितिकी देखेंगे, प्रदूषण देखेंगे, प्राणी विज्ञान देखेंगे, मानव शरीर के तंत्र देखेंगे, पोषक पदार्थ पर बात करेंगे, पोषण पर बात करेंगे, मानव रोग पर बात करेंगे, विविध और विज्ञान की कुल कुछ प्रमुख जो शाखाएं उन्हें भी हम लोग देखेंगे। एक एक करके सब कुछ कवर करेंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। बस आप लोगों को एक से दो बार इन क्लासों को देखना है और छोड़ के निकल जाना है। मुझे लगता है कि आराम से अगर एक दो बार पढ़ोगे तो आराम से कवर भी हो जाएगा। जीव विज्ञान Biology आखिर होता क्या है, तो यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। जीवधारी यानी कि जीव जंतुओं का, जिसके अंतर्गत एक तरह से अध्ययन करते हैं, बा-, उनके बारे में जानते हैं, उसे जीव विज्ञान कह देते हैं। Biology की बात करें तो बायो अर्थात जीवन और लोगोस यानी कि इसका मतलब होता है अध्ययन, जीवन का अध्ययन ही Biology कहलाता है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेमार्क ए फ्रांस के थे और ट्रेविरेनस जर्मनी नामक वैज्ञानिकों ने 1802 में किया था। तो इस लाइन को जरूर नोट कर लीजिए, इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। जीव विज्ञान की कुछ शाखाएं हैं और आप देखिए कि इनसे कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं। एपीकल्चर किससे संबंधित है? ये मधुमक्खी पालन का अध्ययन इसके अंतर्गत करते हैं। सेरीकल्चर रेशम कीट पालन का अध्ययन करते हैं। पिसीकल्चर मत्स्य पालन का अध्ययन करते हैं। माइक्रोलॉजी कवकों का अध्ययन करते हैं हम लोग इसके अंतर्गत। फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन करते हैं। एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन करते हैं। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन करते हैं। ऑर्नियोथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन करते हैं। एक्वेथोलॉजी मछलियों का अध्ययन करते हैं। एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन करते हैं। डेंड्रोलॉजी वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन करते हैं। ऑफियोलॉजी सर्पों का अध्ययन करते हैं। सोरोलॉजी छिपकलियों का अध्ययन करते हैं। सेल्वीकल्चर काष्ठी पेड़ों का संवर्धन करते हैं। हॉर्टिकल्चर उद्यान विज्ञान का। फ्लोरिकल्चर फूलों की खेती का। ठीक है, तो इन सभी को किनका किससे संबंध है ये आप लोग एक बार जरूर अच्छे से पढ़ लेना। जीव विज्ञान का एक क्रमबद्ध ज्ञान के रूप में विकास प्रसिद्ध ग्रीक दार्शनिक अरस्तु, ये आप समझिए कि तीन सौ चौरासी से 322 बीसी की बात हो रही है, ईसा पूर्व की बात हो रही है, ये काल में हुआ था। उन्होंने ही सर्वप्रथम पौधों एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों के विषय में अपने विचार प्रकट किए थे और इसलिए अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहते हैं। क्या कहते हैं? जीव विज्ञान का जनक कहते हैं और इन्हें जंतु विज्ञान के जनक भी कहते हैं। तो ये अगर आपसे पूछे कि जीव विज्ञान का पिता या फिर आपसे पूछे फादर ऑफ Biology तो अरस्तु, और अगर आपसे पूछे विज्ञ-, जंतु विज्ञान के फादर ऑफ जियोलॉजी तो इसके भी अरस्तु। ठीक है, अब बात करते हैं जीवधारियों का वर्गीकरण देख लेते हैं। तो अरस्तु द्वारा समस्त जीवों को दो समूहों में विभाजित किया गया, जंतु समूह और वनस्पति समूह। लीनियस ने भी अपनी पुस्तक में सिस्टेमा नेचर, नेचर में आप देखेंगे संपूर्ण जीवधारियों को दो जगतों में, पादप जगत और जंतु जगत में विभाजित किया। लीनियस ने वर्गीकरण की जो प्रणाली शुरू की उसे, उसी से आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली की नींव पड़ी और इसलिए उन्हें आधुनिक वर्गीकरण का पिता भी कहते हैं। किसे? लीनियस को। ठीक है, जीवधारियों के पांच जगत वर्गीकरण है। इसमें आप देखेंगे परंपरागत द्वि जगत वर्गीकरण का स्थान अंतर हिटकर द्वारा सन सन व्हिटकर द्वारा सन उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रस्तावित पांच जगत प्रणाली ने ले लिया और इसके अनुसार समस्त जीवों को निम्नलिखित पांच बार बा, पांच जगत वर्गी में वर्गीकृत किया गया, मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक और जंतु। ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा। आप देखेंगे इसमें कि क्या देखेंगे, पहला देख लीजिए मोनेरा। इस जगत में सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीव अर्थात जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया सम्मिलित किए जाते हैं। तंतुमय जीवाणु भी इसी जगत में के भाग हैं। फिर आप देखेंगे प्रोटिस्टा, इस जगत में विविध प्रकार के एक कोशिकीय प्राजलीय यूकेरियोटिक जीव सम्मिलित किए जाते हैं। पादप एवं जंतु के बीच स्थित यंग एग्लीना इसी जगत में है और यह दो प्रकार की जीव पद्धति प्रदर्शित करता है, सूर्य के प्रकाश में स्वपोषित और प्रकाश के अभाव में इतर पोषित करके इसके अंतर्गत साधारणतः प्रोटोजुआ आते हैं। पादप, पादप में देखेंगे तो इस जगत में प्रयास सभी रंगीन बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी उत्पादक जीव सम्मिलित हैं। शैवाल हो गया, मॉस हो गया, पुष्पीय और अपुष्पीय बीजीय पौधे इसी जगत के अंग हैं। कवक, इस जगत में ये बे यूकेरियोटिक और तथा परपोषित जीवधारी जीवधारी सम्मिलित किए जाते हैं, जिनमें अवशोषण द्वारा पोषण होता है। ये सभी इतर पोषित होते हैं। ये परजीवी अथवा मृत मृतोपजीवी होते हैं और इसकी कोशिका भित्ति काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी होती है। जंतु, इस जगत में सभी बहुकोशीय जंतु समभोजी यूकेरियोटिक उपभोक्ता जीव सम्मिलित किए जाते हैं और इनको मेटाजोआ भी कहते हैं। हाइड्रा, जेलीफिश, किमे, सितारा, मछली, सरीसृप, उभयचर, पक्षी, स्तनधारी जीव इसी जगत के अंग आते हैं। वर्गीकरण की आधारभूत इकाई जाति होती है। क्या होती है? जाति होती है। ये जाति उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। जीवों के नामकरण की द्विनाम पद्धति सत्रह सौ तिरपन में कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक, जिन्हें वर्गीकी का वर्गीकी का जनक कहते हैं, भी कहा जाता है, और इन्होंने क्या जीवों की द्विनाम पद्धति को प्रचलित किया था। इस पद्धति के अनुसार प्रत्येक जीवधारी का नाम लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला उसका वंश नाम और दूसरा आप देखेंगे दूसरा शब्द जाति नाम कहलाता है। वंश तथा जाति नामों के बाद उस वर्गीकी की विध का नाम भी लिखा जाता है, जिसने सबसे पहले उस जाति को खोजा हो, जिसने इस जाति को सबसे पहले वर्तमान नाम दिया हो। जैसे मानव का वैज्ञानिक नाम आप सभी जानते हैं कि होमो सेपियंस लिन है। वास्तव में होमो उस वंश का नाम हो गया जिसकी एक जाति सेपियंस है, और लिन वास्तव में लीनियस शब्द का संक्षिप्त रूप है। इसका अर्थ है कि सबसे पहले लीनियस ने इस जाति को होमो सेपियंस नाम दिया था। यहाँ आप देखिए कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम हो गए। मनुष्य का होमो सेपियंस, मेढक का राना टिग्रिना, बिल्ली का फेलिस डोमेस्टिका, कुत्ता का कैनिस, आप देखिए फैमिली, गाय का बॉस इंडिकस, मक्खी का मोस्का डोमेस्टिका, आम का मैंगीफेरा फेरा इंडिया इंडिका, धान का ओरेजा सटीवा, गेहूं का ट्री ट्रिटिकम एस्टिवम, मटर का पिसम सटिवम, चना का सिसर एरिंटिनम, सरसों का ब्रासिका कैम्प कैम्पस्ट्रिक्स। ठीक है, ये सभी आपके कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम हो गए, तो इन्हें भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है कि। फिर आपका कोशिका विज्ञान आता है। जीव द्रव्य, इसमें सबसे पहले जीव द्रव्य का नामकरण पुरकिंजे के द्वारा सन अठारह सौ उनतालीस में किया गया था। कब? अठारह सौ उनतालीस में। यह एक तरल गाढ़ा रंगहीन पारदर्शी पारभासी लसलसा वजन युक्त पदार्थ है जिसकी सारी जैविक क्रियाएं इसी के द्वारा होती हैं, इसलिए जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार भी कहते हैं। जीव द्रव्य दो भागों में बटा रहता है, कोशिका द्रव, यह कोशिका के केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच रहता है। केंद्रक द्रव और यह कोशिका में केंद्रक के अंदर रहता है। जीव द्रव्य का निन्यानवे परसेंट निम्न चार तत्वों से मिला है, ऑक्सीजन छिहत्तर परसेंट, कार्बन दस दशमलव पाँच परसेंट, हाइड्रोजन दस परसेंट, नाइट्रोजन दो दशमलव पाँच परसेंट। जीव द्रव का लगभग अस्सी परसेंट भाग जल होता है और जीव द्रव में अकार्बनिक और कार्बनिक यौगिकों का अनुपात इक्यासी अनुपात उन्नीस होता है। फिर आप लोगों ने सेल के बारे में सुना होगा, कोशिका। कोशिका जीवन की सबसे छोटी कार्य, कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई है। एंटोन वान लेवेन लेवेन हाक ने पहली बार कोशिका को देखा और इसका वर्णन किया। कोशिका के अध्ययन को अध्ययन के विज्ञान को साइटोलॉजी कहते हैं और कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अंग्रेज वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में किया था। सबसे छोटी कोशिका जीवाणु माइक्रोप्लाज्म गे, गैलिसेप्टिका की है। सबसे लंबी कोशिका तंत्र तं, तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। सबसे बड़ी कोशिका शतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका है। तो इन्हें भी याद रखिए। कोशिका का औसत संगठन अवयव हो गए, कुल कोशिका भार का प्रतिशत, जल सत्तर से नब्बे परसेंट, प्रोटीन दस से पंद्रह, कार्बोहाइड्रेट तीन, लिपिड दो, न्यूक्लिक अम्ल पाँच से सात, आयरन आयन एक परसेंट। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन अगर आप देखें तो अठारह सौ उनतालीस अड़तीस उनतालीस में मैथियस स्लाइडेन और थियोडर स्वान ने किया और भी इनका सिद्धांत यह बताने में असफल रहा कि नई कोशिकाओं का निर्माण कैसे होता है। पहली बार रुडोल्फ विर्चो ने स्पष्ट किया कि कोशिका विभाजित होती है और नई कोशिकाओं का निर्माण पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से होता है। कोशिका सिद्धांत की मुख्य बातें इस तरह हैं। सभी जीव कोशिका व कोशिका उत्पाद से बने होते हैं। सभी कोशिकाएं पूर्व स्थित कोशिकाओं से निर्मित होती हैं। कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसमें केंद्रक मुख्य अभिकर्ता होता है। कोशिका दो प्रकार की होती है। इसमें आप देखें तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, तो प्रोकैरियोटिक आप देखेंगे कोशिका, तो ये इन कोशिकाओं में हिस्टोन प्रोटीन नहीं होते हैं, जिनके कारण क्रोमेटिन नहीं बन पाता है। केवल डीएनए का ही सूत ही गुणसूत्र के रूप में बड़ा रहता है, अन्य कोई आवरण इसे घेर नहीं रहता है। और अतः केंद्रक नाम, नाम की कोई विकसित कोशिका कोशिकांग इसमें नहीं होती है। जीवाणुओं एवं नील हरे शैवालों में ऐसी ही कोशिकाएं आपको देखने को मिलेंगी, तो इन्हें भी। और दूसरी आप देखेंगे यूकैरियोटिक कोशिका, इन कोशिकाओं में दोहरी झिल्ली के आवरण केंद्रक आवरण से घिरा सुस्पष्ट केंद्रक पाया जाता है, जिसमें डीएनए व हिस्टोन प्रोटीन के संयुक्त होने से बनी क्रोमेटिन और इसके अलावा केंद्रिका होती है। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में मुख्य अंतर, इन्हें विशेषताएं अंगत प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक हो गए। कोशिका भित्ति प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है और इसमें आप देखेंगे तो सेल्यूलोज की बनी होती है। माइटोकॉन्ड्रिया इसमें अनुपस्थित होती है, इसमें उपस्थित होती है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये अनुपस्थित होता है, इसमें उपस्थित होता है। राइबोसोम इसमें सत्तर एस प्रकार के होते हैं, इसमें अस्सी प्रकार एस प्रकार के होते हैं। गोल्जी काय अनुपस्थित होता है, उपस्थित होता है। केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होता है, उपस्थित होता है। लाइसोसोम अनुपस्थित होता है, उपस्थित होता है। डीएनए एकल सूत्र के रूप में, पूर्ण विकसित एवं दोहरे सूत्र के रूप में। कसाबिका ये केवल एक तंतु होता है और कुल ग्यारह तंतु होते हैं इसमें। केंद्रिका अनुपस्थित रहता है, इसमें उपस्थित रहता है। सेंटियोल इसमें अनुपस्थित रहता है, इसमें उपस्थित रहता है। श्वसन प्लाज्मा झिल्ली होता है और द्वारा होता है और माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है इसमें। लिंग प्रजनन नहीं पाया जाता इसमें, इसमें पाया जाता है यूकैरियोटिक में। और इसमें प्रकाश संश्लेषण थाय थाइलेकाइड में होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट में होता है। कोशिका विभाजन अर्धसूत्री प्रकार का होता है, इसमें अर्धसूत्री या समसूत्री प्रकार का होता है। कोशिका के मुख्य भाग अगर देखें, कोशिका भित्ति यह केवल पादप कोशिका में पाया जाता है। यह सेलुलोज का बना होता है। यह कोशिका को निश्चित आकृति एवं आकार बनाए रखने में सहायक होता है। जीवाणु का कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकोन का बना होता है। कोशिका झिल्ली, कोशिका के सभी अवयव एक पतली झिल्ली के द्वारा घिरे रहते हैं और इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं। यह अर्ध परागम्य झिल्ली होती है। इसका मुख्य कार्य कोशिका के अंदर जाने वाले एवं अंदर से बाहर आने वाले पदार्थों का निर्धारण करता है। कोशिका झिल्ली लिपिड की बनी होती है और यह लिपिड घटक फास्को फास्फोग्लिसराइड के बने होते हैं। बाद में जैव रासायनिक अनुसंधानों से यह स्पष्ट हो गया कि कोशिका झिल्ली में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। और कोशिका झिल्ली का उन्नत नमूना उन्नीस सौ बहत्तर में सिंगर और इसमें आप देखना चाहिए निकोलसन द्वारा प्रतिपादित किया गया और जिसे तरल जिसे तरल कृमि नमूने के रूप नमूना के रूप में स्वीकार किया गया। इसके अनुसार लिपिड के अर्धतलीय प्रकृति के कारण द्विस्तर के भीतर प्रोटीन पार्श्विक गति करता है। तारक काय और इसकी खोज बोवेरी ने की थी और ये केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है। तारक काय के अंदर एक या दो कण जैसे रचना होती है जिन्हें सेंटियोल कहते हैं। समसूत्री विभाजन में यह ध्रुव का निर्माण करता है। फिर आप देखेंगे अंतर्द्रवीय जालिका जालिका यूकैरियोटिक कोशिकाओं की कोशिका द्रव में चपटे आपस में जुड़े थैली युक्त छोटी नलिकावत जा, जालिका तंत्र बिखरा रहता है जिसे अंतर्द्रव्यीय जालिका कहते हैं। यह पर राइबोसोम अंतर्द्रव्यीय जालिका के बाहरी सतह पर चिपके रहते हैं और जिस अब जिस अंतर्द्रव्यीय जालिका के सतह पर यह राइबोसोम मिलते हैं उसे खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका कहते हैं। राइबोसोम की अनुपस्थिति में पर अंतर्द्रव्यीय जालिका चिकनी लगती है चिकनी लगती है और इसे चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका भी कहते हैं। जो कोशिकाएं प्रोटीन संश्लेषण व स्रवण में सक्रिय भाग लेती हैं उन्हें खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका बहुतायत में से मिलती है। और चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका प्राणियों में लिपिड संश्लेषण के मुख्य स्थल होते हैं। लिपिड की भांति स्टेरॉयडल हार्मोन चिकने अंतर्द्रव्यीय जालिका में ही होते हैं। ईआर का मुख्य कार्य उन सभी वसाओं व प्रोटीनों का संचरण करना है जो कि विभिन्न झिल्लियों जैसे कोशिका झिल्ली, केंद्रक झिल्ली आदि का निर्माण करते हैं। सामान्यतः इसके द्वारा कोशिका द्रव और केंद्र के विभिन्न भागों में पदार्थों का संचलन किया जाता है। राइबोसोम सर्वप्रथम रॉबिन्सन एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में पादप कोशिका में तथा जी ए पैलेड ने उन्नीस सौ तिरपन में जंतु कोशिका में राइबोसोम को देखा और उन्नीस सौ अंठावन में रॉबर्ट ने इसका नामकरण किया। यह राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है और यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, अर्थात यह प्रोटीन का उत्पादन स्थल है, इसलिए इसे प्रोटीन के फैक्ट्री भी कहते हैं। राइबोसोम केवल कोशिका द्रव में ही नहीं बल्कि हरित लवक, सूतकणिका व खुरदरी अंतर अंतर्प्रद्रव्य जालिका में भी मिलते हैं। यूकैरियोटिक राइबोसोम अस्सी एस और प्रैकैरियोटिक राइबोसोम सत्तर एस प्रकार के होते हैं। यहाँ पर एस सोएड सोएड वर्गस इकाई है, अवसादन गुणांक को प्रदर्शित करता है। यह अपरोक्ष रूप में आकार व घनत्व को व्यक्त करता है। स्तनी के लाल रुधिर कण में राइबोसोम एवं अंतः प्रद्रव्य जालिका नहीं पाई जाती है और लाल रुधिर कण का द्वारा प्रोटीन संश्लेषण विश्लेषण नहीं होता है, प्रोटीन विश्लेषण नहीं होता है। माइटोकॉन्ड्रिया, इसकी खोज आप देखते हैं अल्टा में अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी में की थी और वेंडरा ने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया रखा था।
और यह कोशिका का श्वसन जाल, श्वसन स्थल है। कोशिका में इसकी संख्या निश्चित नहीं होती है। और ऊर्जा युक्त कार्बनिक पदार्थों का ऑक्सीकरण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिससे काफी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। इसलिए आप सभी जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति केंद्र भी कहते हैं, पावर हाउस। माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक झिल्ली में एटीपी संश्लेषणकारी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं। इसे कोशिका का इंजन भी कहते हैं। इसे यूकैरियोटिक कोशिकाओं, कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिका माना जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया के आधात्री में एकल वृत्ताकार डीएनए अणु व कुछ आरएनए राइबोसोम्स तथा प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक घटक मिलते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया विखंडन द्वारा विभाजित होती है। डीएनए केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया एवं हरित लवण में पाया जाता है। गोल्जी काय, गोल्जी काय इसमें इसकी खोज कैमिलो गोल्जी इटली नामक वैज्ञानिक ने की थी। यह सूक्ष्म नलिकाओं के समूह एवं थैलियों का बना होता है। गोल्जी कॉम्प्लेक्स में कोशिका द्वारा संश्लेषित प्रोटीनों व अन्य पदार्थों की पुटिकाओं के रूप में पैकिंग की जाती है। ये पुटिकाएं गंतव्य स्थान पर उस पदार्थ को पहुंचा देती हैं। यदि कोई पदार्थ कोशिका से बाहर स्रावित होता है तो उस पदार्थ वाली पुटिकाएं उसे कोशिका झिल्ली के माध्यम से बाहर निकलवा देती हैं। और इस प्रकार गोल्जी काय को हम कोशिकाओं के अणुओं का यातायात प्रबंधन भी कह सकते हैं। और ये कोशिकाएं भीतरी, भीतरी एवं लाइसोसोम का निर्माण भी कर, करते हैं। गोल्जी कॉम्प्लेक्स में साधारण शर्करा से कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण होता है, जो राइबोसोम में निर्मित प्रोटीन से मिलकर ग्लाइको प्रोटीन बनाता है। गोल्जी काय ग्लाइकोलिपिड का भी निर्माण करता है। लाइसोसोम, इसकी खोज डी डुवे नामक वैज्ञानिक ने की थी। यह सूक्ष्म गोल एक हरी झिल्ली से घिरी थैली जैसी रचना होती है। इसका निर्माण संवेष्टन विधि द्वारा गोल्जी काय में होता है। लाइसोसोम में सभी प्रकार के जल अपघटकीय एंजाइम जैसे हाइड्रो क्या हाइड्रो हाइड्रोलेजेज लेजेज और लाइपेसेज प्रो प्रोटोएसेज और कार्बो कार्बोडाइडेस कार्बोडाइडेजेज मिलते हैं, जो अम्लीय परिस्थितियों में सर्वाधिक सक्रिय होते हैं। ये enzyme carbohydrate carbohydrate, protein, lipid, nucleic अम्ल आदि के पाचन में सक्षम है और इसे आत्मघाती थैली भी कहते हैं, सुसाइड। ठीक है। स्तनधारियों के लाल रक्त कणिकाओं में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है। लवक, यह केवल पादप कोशिका में पाए जाते हैं। यह तीन प्रकार के होते हैं, हरित लवक, अब आवर्णी आवर्णी लवक और वर्णी लवक। हरित लवक की बात करें तो हरा रंग का होता है क्योंकि इसके अंदर एक हरे रंग का पदार्थ पर्णहरित होता है। इसी की सहायता से पौधा प्रकाश संश्लेषण करता है और वह भोजन बनाता है, इसलिए हरित लवक को पादप कोशिका की रसोई घर भी कहते हैं। इसमें राइबोसोम पाया जाता है। पत्तियों का रंग पीला उसमें कैरोटीन की कमी के कारण होता है।
कैरोटीन के निर्माण होने के कारण होता है पत्तियों का पीला रंग। आवरणी लवक, यह रंगहीन लवक, लवण, लवक है। यह पौधे के उन भागों की कोशिकाओं में पाया जाता है जो सूर्य के प्रकाश से वंचित रहती हैं, जैसे कि जड़ों में, भूमिगत तनों में आदि में। ये भोज्य पदार्थों का संग्रह करने वाला लवक है। वर्णी लवक, वर्णी लवक, इसमें आप देखें तो ये रंगहीन लवक, लवक होते हैं जो प्रायः लाल, पीले, नारी रंग के, नारंगी रंग के होते हैं। ये पौधों के रंगीन भाग जैसे पुष्प, कल, फल भीतरी, बीज आदि में पाए जाते हैं। वर्णी लवक के अन्य उदाहरण टमाटर में लाइकोपी, लाइकोपेन, गाजर में कैरोटीन, चुकंदर में विटामिन। वनस्पति को परावैग-, पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाने वाला वर्णक फाइकोसाइनिन है, ये भी याद रखिए। रसधानी, यह कोशिका की निर्जीव रचना है, इसमें तरल पदार्थ भरी होती है और जंतु कोशिकाओं में यह अनेक बहुत छोटी होती है, परंतु पादप कोशिकाओं में यह कोशिका का नब्बे परसेंट स्थान घेरता है। रसधानी एकल झिल्ली में आवृत होती है जिसे टोनोप्लास्ट कहते हैं और अमीबा में संकुचनशील रसधानी उत्सर्जन के लिए महत्वपूर्ण है। केंद्रक, रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की खोज की थी। यह कोशिका का सबसे प्रमुख अंग है। यह कोशिका के प्रबंधन के समान कार्य करता है और केंद्रक द्रव में धा, धागेनुमा पदार्थ जाल के जाल में बिखरा दिखलाई पड़ता है। इसे क्रोमोटिन, क्रोमेटिन कहते हैं। क्रोमेटिन नाम फ्लेमिंग ने दिया था। यह प्रोटीन हिस्टोन एवं डीएनए का बना होता है। कोशिका विभाजन के समय को क्रोमेटिन सिकुड़कर अनेक मोटे व छोटे धागे के रूप में संगठित हो जाते हैं। इन धागों को गुणसूत्र कहते हैं। प्रत्येक जाति के जीवधारियों में सभी कोशिकाओं के केंद्रक में गुणसूत्र की संख्या निश्चित होती है, जैसे मानव में तेईस जोड़ा, चिंपांजी में चौबीस जोड़ा और बंदर में इक्कीस जोड़ा होता है। प्रत्येक गुणसूत्र में जेली के समान एक गड़ा भाग होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं। मैट्रिक्स में दो परस्पर लिपटे महीन और कुंडलित सूत्र दिखाई पड़ते हैं, जैसे जिन्हें क्रोमो, क्रोमोनिमाटा कहते हैं। प्रत्येक क्रोमोनिमाटा एक अर्धसूत्र अर्ध गुणसूत्र कहलाता है। इस प्रकार प्रत्येक गुणसूत्र दो क्रोमो क्रोमेटिड का बना होता है। दोनों क्रोमेटिड एक निश्चित स्थान पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं जिसे सेंट्रोमियर कहते हैं। गुणसूत्रों पर बहुत से जीन स्थित होते हैं जो कि ए, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक लक्षणों में को हस्तांतरित करते हैं और हमारे अनुवांशिक गुणों के लिए उत्तरदायी होते हैं। चूंकि ये जीन गुणसूत्रों में पर स्थित होते हैं और ये गुणसूत्रों के माध्यम से ही पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते हैं, इसलिए गुणसूत्रों को वंशागति का वाहक कहा जाता है। और क्रोमेटिन के अलावा केंद्रक में एक सघन गोल रचना दिखलाई पड़ती है, इसे केंद्रिका कहते हैं। और इसमें राइबोसोम के लिए आरएनए का संश्लेषण होता है। डीएनए और आरएनए की संरचना देखें तो डीएनए की अधिकांश मात्रा केंद्रक में होती है, यद्यपि इसकी कुछ मात्रा माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवक में भी मिलती है। डीएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड होते हैं। डीएनए पॉलीन्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड चैन।
न्यूक्लियोसाइड, शुगर, बेस, फॉस्फेट, क्षार, बेस। डीएनए में उपस्थित चार क्षार चार प्रकार के होते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, थायमिन और साइटोसिन। डीएनए में अणुओं की संख्या के आधार पर एडिनिन सदैव थायमिन से और साइटोसिन सदैव ग्वानिन से जुड़ा होता है। एडिनिन व थायमिन के बीच दो हाइड्रोजन आबंध और साइटोसिन व ग्वानिन के बीच तीन हाइड्रोजन बंध रहते हैं। यहाँ दिखाई भी दे रहे होंगे। उन्नीस सौ तिरपन में जे जे डी वाटसन और क्रिक ने डीएनए की द्विकुंडलित संरचना मॉडल प्रतिपादित की और इस काम के लिए उन्हें आपने देखा होगा उन्नीस सौ बासठ उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। डीएनए के कार्य क्या होता है? तो सभी यह सभी अनुवांशिकी क्रियाओं का संचालन करता है। जीन इसकी इकाई है, यह प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण हरगोविंद खुराना ने किया है। और आने आरएनए का निर्माण डीएनए से ही आरएनए का संश्लेषण होता है। इस क्रिया में डीएनए ही की एक श्रृंखला पर आरएनए की न्यूक्लियोटाइड आकर जुड़ जाती है। इस प्रकार एक अस्थायी डीएनए आरएनए संकर का निर्माण होता है। इसमें नाइट्रोजन बेस थायमीन के स्थान पर यूरेसिल होता है। कुछ समय बाद आरएनए की समजात श्रृंखला अलग हो जाती है। आरएनए तीन तरह के होते हैं। आरएनए, स्मॉल आरएनए, जिसमें ये राइबोसोम पर लगे रहते हैं, प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करते हैं। टीआरएनए यह प्रोटीन संश्लेषण में विभिन्न प्रकार के अमीनो अम्ल को राइबोसोम पर लाते हैं, यहाँ पर जहाँ पर प्रोटीन बनता है। प्रोटीन बनने की अंतिम क्रिया को ट्रांसलेशन कहते हैं। एमआरएनए यह केंद्रक के बाहर विभिन्न आदेश लेकर अमीनो अम्ल को चुनने में मदद करता है। डीएनए और आरएनए में मुख्य अंतर, ये डीएनए हो गया, आरएनए, इसमें डीऑक्सी राइबोज राइबोज शर्करा होता है, इसमें राइबोज शर्करा होते हैं। इसमें base adenine, guanine, thymine, cytosine होते हैं। इसमें बेस थायमीन की जगह यूरेसिल आ जाता है। यह मुख्यतः केंद्रक में पाया जाता है। यह केंद्रक एवं कोशिका द्रव में दोनों में पाया जाता है। पादप एवं जंतु कोशिका में मुख्य अंतर, तो पादप हो गया, पादप कोशिका, जंतु कोशिका, इसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, इसमें कोशिका भित्ति अनुपस्थित रहती है। इसमें लवक पाई जाती है, इसमें लवक अनुपस्थित होती है। तारक काय अनुपस्थित रहता है, तारक काय उपस्थित रहता है। रिक्तिका बड़ी होती है, रिक्तिका छोटी होती है। इसका आकार लगभग आयताकार होता है, इसका आकार लगभग वृत्ताकार होता है। तो इन्हें भी आप लोग याद रखना चाहिए मुझे लगता है। कोशिका विभाजन देख लीजिए। कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम 1855 में विरचाऊ ने देखा था। कोशिका का विभाजन मुख्य तीन तरह से होता है, अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन।
ठीक है, आसूत्री विभाजन और समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन। आसूत्री विभाजन की बात करें तो ये विभाजन अविकसित कोशिकाएं जैसे जीवाणु, नील हरित शैवाल, ईस्ट, अमीबा, प्रोटोजुआ में होता है। समसूत्री विभाजन, सो समसूत्री विभाजन की प्रक्रिया को जंतु कोशिकाओं में सबसे पहले जर्मनी के जीव वैज्ञानिक वाल्थेर फ्लेमिंग ने अठारह सौ उन्यासी में देखा। उन्होंने ही सन अठारह सौ बयासी में इस प्रक्रिया को माइटोसिस नाम दिया। यह विभाजक कायिक कोशिका में होता है। अध्ययन की सुविधा के लिए समसूत्री विभाजन की पांच चरण में बांटते हैं, जो निम्न है: अंतरावस्था, पूर्वावस्था, मध्यावस्था, पश्चावस्था और अंत्यावस्था। इस विभाजन के फलस्वरूप एक जनक कोशिका से दो संतति का निर्माण होता है। प्रत्येक संतति कोशिका में गुणसूत्रों की समान संख्या जनक कोशिकाओं के बराबर होती है। समसूत्री विभाजन की पश्च पश्चावस्था सबसे छोटी होती है, वह केवल दो से तीन मिनट में समाप्त हो जाती है। फिर अब आपका है अर्धसूत्री विभाजन। फार्मर फार्मर तथा मूरे मूरे ने 1905 में कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन को मियोसिस नाम दिया। और इसमें आप देखेंगे तो अर्धसूत्री विभाजन की खोज सर्वप्रथम वीजमैन ने की थी, लेकिन इसका सर्वश्रेष्ठ विस्तृत अध्ययन स्ट्रासबर्गर ने किया था अठारह सौ अट्ठासी में। यह विभाजन जनक कोशिकाओं में होता है। अर्धसूत्री विभाजन कोशिका विभाजन निम्न दो चरणों में पूरा होता है, अर्धसूत्री फर्स्ट और अर्धसूत्री सेकंड। अर्धसूत्री फर्स्ट में गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, इसलिए इसे न्यूनकारी विभाजन भी कहते हैं। अर्धसूत्री प्रथम विभाजन में चार अवस्थाएं होती हैं, प्रोफेज फर्स्ट, फिर आप देखें मेटाफेज फर्स्ट, एनाफेज फर्स्ट और टेलीफेज फर्स्ट। प्रोफेज फर्स्ट सबसे लंबी प्रवस्था होती है जो कि पांच अब उप अवस्थाओं में पूरी होती है। लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकिटीन और डेप्लोटीन डाइकिनेसिस। ठीक है, इसमें आप देखें अगर लेप्टोटीन गुणसूत्र गुणसूत्र उलझे हुए पतले धागों की तरह दिखाई पड़ते हैं और इन्हें क्रोमोनिमेटा कहते हैं। गुणसूत्र की संख्या द्विगुणित होती है। जाइगोटीन समजात गुणसूत्र का गुणसूत्र एक साथ होकर जोड़े बन, बनाते हैं, इसे सेनेपिस सेनेप्सिस कहते हैं। और सेंटियोल एक दूसरे से अलग होकर केंद्रक में विपरीत ध्रुवों पर चले जाते हैं। प्रोटीन आरएनए संश्लेषण के फलस्वरूप केंद्रिका बड़ी हो जाती है। पैकिटीन पैकिटीन प्रत्येक जोड़े के गुणसूत्र छोटे और मोटे होते हैं और द्विज का प्रत्येक सदस्य अनुदैर्ध्य रूप से विभाजित होकर दो अनुजात गुणसूत्रों या क्रोमेटिडों में बट जाता है। इस प्रकार दो समजात गुणसूत्रों के एक द्विज से अब चार क्रोमेटिड बन जाते हैं। इनमें दो मात और दो पित्त क्रोमेटिड होते हैं। कभी कभी मात और पित्त क्रोमेटिड एक या ज्यादा स्थान पर एक दूसरे से क्रॉस क्रॉस करते हैं। ऐसे बिंदु पर मातृ तथा पितृ क्रोमेटिड टूट जाते हैं और एक क्रोमेटिड का टूटा हुआ भाग दूसरे क्रोमेटिड के टूटे स्थान से जुड़ जाता है। इसे क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। इस प्रकार जीन का नए ढंग से वितरण हो, हो जाता है, अर्थात जीन विनिमय विनिमय पैकीटीन अवस्था में होता है। इस क्रिया में रिकॉम्बिनेज एंजाइम भाग लेता है। क्रॉसिंग ओवर हमेशा नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच होता है। फिर आप देखेंगे डेफ्लोटीन समजात गुणसूत्र अलग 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 होने लगते हैं, परंतु जोड़े के दो सदस्य पूर्ण रूप से अलग नहीं हो पाते क्योंकि वे कहीं कहीं एक दूसरे से एक्स के रूप में उलझे रहते हैं। ऐसे स्थानों को काई इंजामाटा कहते हैं। काई इंजामाटा की औसत संख्या को बारंबारता कहते हैं। काई इंजामाटा का अत्यीकरण हो जाता है। डाइकिनेसिस केंद्रक कला और केंद्रक केंद्रका लुप्त हो जाती है। अर्धसूत्री विभाजन सेकंड समसूत्री विभाजन के समान होता है। अर्धसूत्री विभाजन में एक जनक कोशिका से चार संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन में अंतर देख लीजिए आप, आपके सामने दिया गया समसूत्री विभाजन, यह विभाजन कार्यिक कोशिका में होता है और अर्धसूत्री में देखेंगे तो यह विभाजन जनन कोशिकाओं में होता है। इस विभाजन में कम समय लगता है, इस विभाजन में अधिक समय लगता है। इस विभाजन के द्वारा एक कोशिका से दो कोशिकाएं बनती हैं। इस विभाजन में एक कोशिका से चार कोशिकाओं का निर्माण होता है। संतति कोशिका में जनक जैसे ही गुणसूत्र होने के कारण अनुवांशिक विविधता नहीं होती है और संतति कोशिकाओं में जनकों से भिन्न गुणसूत्र होने के कारण अनुवांशिक विविधता होती है। इसमें गुणसूत्रों के अनुवांशिक पदार्थ में आदान प्रदान नहीं होता है। इस विभाजन में गुणसूत्रों के बीच अनुवांशिक पदार्थों का आदान प्रदान होता है। इसकी प्रोफेज प्रोफेज अवस्था छोटी होती है, इसकी प्रो, प्रोफेज अवस्था लंबी होती है। तो ये समसूत्री और सूत्री विभाजन में अंतर हो गया आपका। अब हम लोग बात करते हैं जैव विकास के बारे में। तो प्रारंभिक निम्न कोटि के जीवों ने क्रमिक परिवर्तनों द्वारा आधिकारिक जीवों की उत्पत्ति को जैव विकास कहा जाता है। और जीव जंतुओं की रचना कायिक एवं रासायनिक की भ्रूणीय विकास, वितरण आदि में विशेष क्रम व आपसी संबंध के आधार पर सिद्ध किया है कि जैव विकास हुआ है। लैमार्क, डार्विन, बेल, वेलेस, डीवरेज आदि ने जैव विकास से संबंधित अपनी अपनी परिकल्पनाओं को सिद्ध करने के लिए इन्हीं संबंधों को दर्शाने वाली निम्नलिखित प्रमाण प्रस्तुत किए हैं। एक आप देखिए पह, पहला वर्ग वर्गीकरण से प्रमाण, दूसरा आप देखेंगे तुलनात्मक शरीर रचना से प्रमाण, तीसरा अवशोषी अंगों से प्रमाण, चौथा संयोजकता जंतुओं से प्रमाण, पूर्व पूर्वजता से प्रमाण, तुलनात्मक भ्रमिडी भ्रमडिनिकी से प्रमाण, भौगोलिक वितरण से प्रमाण, तुलनात्मक शारीरिकी एवं जीव रासायनिकी से प्रमाण।
अनुवांशिकी से प्रमाण, पशुपालन से प्रमाण, रक्षात्मक समरूपता से प्रमाण, जीवाश्म विज्ञान एवं जीवाश्मों से प्रमाण। समजात अंग देखते हैं। समजात अंग ऐसे अंग जो विभिन्न कार्यों के लिए उपयोजित हो जाने के कारण काफी आसमान दिखाई देते हैं, परंतु मूल रचना एवं भ्रूणीय परिवर्धन में सामने होते हैं, समजात अंग कह लेते हैं। जैसे सील के फ्लीपर और चमगादड़ के पंख, घोड़े की अंगली टांग है, बिल्ली का पंजा, मनुष्य के हाथ की मौलिक रचना आदि एक जैसी होती हैं। इन सभी में ह्यूमरस, रेडियो अल्ना, कार्पल्स और मेटाकार्पल्स आदि अस्थियां होती हैं। इनका भूमि भ्रूणकीय विकास भी एक जैसा ही होता है, परंतु इन सभी का कार्य अलग-अलग अलग-अलग होता है। सील का फ्लेवर तैरने के लिए, चमगादड़ के पंख उड़ने के लिए, घोड़े की टांग दौड़ने के लिए, मनुष्य का हाथ वस्तुओं को पकड़ने के लिए अनुकूलित होता है। तो ये भी आप लोग याद रख पाओगे या नहीं रखोगे। समरूप तो ऐसे अंग जो समान कार्य के लिए उपयोजित हो जाने के कारण समान दिखाई देते हैं, परंतु मूल रचना एवं भ्रूणीय परिवर्धन में भिन्न होते हैं, समरूप अंग कहलाते हैं। उदाहरण तितली, पक्षियों, चमगादड़ के पंख उड़ने का कार्य करते हैं और दिखने में एक समान लगते हैं, परंतु इन सभी की उत्पत्ति अलग-अलग ढंग से होती है। तितलियों में पंख की रचना शरीर भित्ति के भंज द्वारा, पक्षियों के पंख की रचना उसकी अग्रपादों पर पदों द्वारा, परों द्वारा, चमगादड़ के पंख की रचना हाथ की चार लंबी अंगुलियों तथा धड़ के बीच फैली त्वचा से होती है। अवशेषी अंग ऐसे अंग जो जीवों के पूर्वजों से पूर्ण विकसित होते हैं और परंतु वातावरणीय परिस्थितियों में बदलाव से इनका महत्व समाप्त हो जाने के कारण विकास क्रम में इनका क्रमिक लोप होने लगता है। अवशेषी अंग कहलाते हैं, जैसे कर्ण पल्लव, त्वचा के बाल, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। मनुष्य में लगभग सौ अवशेषी अंग पाए जाते हैं। कितने? सौ। सर्वप्रथम सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव साइनोबैक्टीरिया थे और पक्षियों का विकास सरीसृपों से हुआ है। जल स्थलचर जीवों के लिए विकास मत्स्य वर्ग से हुआ है। स्तनी वर्ग में के जंतुओं का विकास भी सरीसृपों से हुआ है। जीवाश्म अनेक ऐसे प्राचीन कालीन जीवों और एवं पादपों के अवशेष जो हमारी पृथ्वी पर विद्यमान थे, परंतु बाद में समाप्त अर्थात विलुप्त हो गए, भूपटल की चट्टानों में परिरक्षित मिलते हैं, उन्हें जीवाश्म कहते हैं और इसके अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान कहा जाता है। और उस समय के बारे में इन्हीं से तो हम लोग पता लगाते हैं। जैव विकास का सिद्धांत, जैव विकास के संबंध में अनेक सिद्धांत प्रतिपादित किए गए, जिसमें लेम, लेमार्कवाद, डार्विनवाद, उत्परिवर्तनवाद। एक बात आप लोग हमेशा याद रखा करिएगा, जो वाद लगा रहता है ना उस व्यक्ति से संबंधित होता है। जैसे गांधीवाद, गांधी से संबंधित, गांधीवाद विचारधारा, तो गांधी की विचारधारा। लेमार्कवाद, लेमार्क का सिद्धांत अठारह सौ नौ में उनकी पुस्तक फिलो फिलोसफिक जूलॉजिक जूलॉजिक में प्रकाशित हुआ। इस सिद्धांत के अनुसार जीवों एवं उनके अंगों में सतत बड़े होते रहने की प्राकृतिक प्रवृत्ति होती है। इन जीवों पर वातावरणीय परिवर्तन का सीधा प्रभाव पड़ता है। इसके कारण जीवों में विभिन्न अंगों का उपयोग घटता बढ़ता रहता है और अधिक उपयोग में आने वाले अंगों का विकास अधिक और कम उपयोग में आने वाले अंगों का विकास कम होने लगता है। इसे अंगों के कम या अधिक उपभोग का सिद्धांत भी कहते हैं। इस प्रकार से भी जीवों द्वारा उपार्जित लक्षणों की वंशागति होती है, जिसके फलस्वरूप नई नई जातियां बन जाती हैं। उदाहरण के लिए जिराफ की गर्दन का लंबा होना। उपार्जित लक्षणों का अध्ययन टॉन्टोलॉजी कहलाता है। डार्विनवाद, इसमें आप देखेंगे तो जैव विकास के संबंध में डार्विनवाद सर्वाधिक प्रसिद्ध है। डार्विन को पुरा पुरावशेषों का महानतम अन्वेषक भी कहा जाता है। चार्ल्स डार्विन 1831 में बीगल नामक विश्व सर्वेक्षण जहाज पर पूरे विश्व का भ्रमण किया था। बीगल, ठीक है। और डार्विन डार्विनवाद के अनुसार सभी जीवों में प्रचुर संतानुपत्ति की क्षमता होती है और अधिक आबादी के कारण प्रत्येक जीवों को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु दूसरे जीवों से जीवन पर्यंत संघर्ष करना पड़ता है। ये संघर्ष संघर्ष सजातीय, अंतरजातीय, पर्यावरणीय होते हैं। दो सजातीय जीव आपस में बिल्कुल आसा बिल्कुल समान नहीं होते हैं। ये विभिन्न विभिन्नताओं इन्हें इनके जनकों से वंशानुक्रम में मिलते हैं। कुछ विभिन्नताओं जीवन विभिन्नताएं जीवन संघर्ष के लिए लाभदायक होती हैं, जबकि कुछ अन्य हानिकारक भी होते हैं। जीवों में विभिन्नताएं वातावरणीय दशाओं के अनुकूल होने पर वे बहुमुखी जीवन संघर्ष में सफल होते हैं। उपयोगी विभिन्नताएं पीढ़ी दर पीढ़ी इकट्ठी होती रहती हैं और काफ़ी समय बाद उन उत्पन्न जीवधारियों के लक्षण मूल जीवधारियों से इतने भिन्न हो जाते हैं कि एक नई जाति बन जाती है। नव डार्विनवाद, डार्विन के डार्विन के पश्चात इनके समर्थकों द्वारा डार्विनवाद को जीनवाद के ढांचे में ढाल दिया और जिसे नव डार्विनवाद कहा जाता है। और इसके अनुसार किसी जाति पर को पर कई कारकों का एक साथ प्रभाव पड़ता है, जिससे ये इस जाति से नई जाति बन जाती है। एक कारक विविधता, उत्परिवर्तन, प्रकृति वरण, ये सभी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जनन, इस प्रकार नव डार्विनवाद के अनुसार जीन में साधारणतः परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप जीवों की नई जातियां बनती है, जिनसे जीन परिवर्तन के कारण भिन्नताएं बढ़ जाती हैं। उत्परिवर्तनवाद भी आप लोगों ने सुना होगा। यह सिद्धांत वस्तुतः ह्यूगो डी व्रीज द्वारा प्रतिपादित किया गया। इस सिद्धांत के प्रमुख पांच प्रमुख तथ्य हैं। कौन कौन से? नई नई जीव जातियों की उत्पत्ति लक्षणों में छोटी छोटी एवं स्थिर विभिन्नताओं के प्राकृतिक चयन द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी संचयन एवं क्रमिक विकास के फलस्वरूप नहीं होती है, बल्कि यह उत्परिवर्तनों के फलस्वरूप होती है। इस प्रकार से उत्पन्न जाति का प्रथम सदस्य उत्परिवर्तक कहलाता है। यह उत्पर उत्परिवर्तित लक्षण के लिए शुद्ध नस्ल का हो, हो, होता है। उत्परिवर्तन अनिश्चित होता है और ये किसी एक अंग विशेष में अथवा अनेक अंगों में एक साथ उत्पन्न हो सकते हैं।
सभी जीव जंतु जातियों में उत्परिवर्तन की प्राकृतिक प्रवृत्ति होती है। जाति के विभिन्न सदस्यों में उत्परिवर्तन भिन्न भिन्न हो सकते हैं। उपयुक्त परिवर्तनों के फलस्वरूप अचानक ऐसी जीवधारी उत्पन्न हो सकते हैं जो जनक से इतने अधिक भिन्न हो कि उन्हें एक नई जाति माना जा सकता है। जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाता है। फिर आप देखिए अनुवांशिकी, ये लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होते हैं अनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं। अनुवांशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी संचरण की विधियों और कारकों कारणों के अध्ययन को अनुवांशिकी कहते हैं। अनुवांशिकता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी ऑस्ट्रिया निवासी ग्रेगर जोहान मेंडल ने दी है और इसी कारण उन्हें अनुवांशिकता का पिता भी कहा जाता है। अनुवांशिकता शब्द विलियम वाटसन ने दिया, जबकि जीन के शब्द का विलहेल्म जोहानसन ने दिया था। अनुवांशिकी संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने मटर के पौधों का चुनाव किया। मेंडल ने पहले एक जोड़ी फिर दो जोड़ी विपरीत गुणों की वंशागति का अध्ययन किया, जिन्हें क्रमशः एक संकरीय व द्विसंकरीय क्रॉस कहते हैं। एक संकरीय क्रॉस की बात करें तो मेंडल ने एक संकरीय क्रॉस के लिए लंबे और बौने पौधों के बीच क्रॉस कराए, जो निम्न परिणाम प्राप्त हुए। यहाँ देख सकते हैं आप लोग, लंबा पौधा और बौना पौधा, पित्त पौधे कृत्रिम परागण। सभी पौधे संकर लंबे एफ वन पीढ़ी के, सौ परागण शुद्ध लंबे पच्चीस संकर लंबे, ये आप देखें पचास परसेंट शुद्ध बौना एफ टू पीढ़ी के, ये पच्चीस परसेंट। सौ परागण हमेशा लंबे पौधे और सौ परागण इसमें आप देखिए तीन परसेंट लंबे पचहत्तर परसेंट और शुद्ध बौना पच्चीस परसेंट, हमेशा एफ थ्री पीढ़ी के शुद्ध बौने। एफ टू पीढ़ी का पौधा पौधे का फिनोटाइप अनुपात तीन अनुपात एक और जेनोटाइप अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक प्राप्त हुआ। द्विसंकरीय क्रॉस, मेंडल ने द्विसंकरीय क्रॉस के लिए गोल तथा पीले बीज बाहरे एवं झुर्रीदार बीज से उत्पन्न पौधों को क्रॉस कराया। इसमें गोल तथा पीला बीज प्रभावी होते हैं। और इसमें अगर आप देखें गोल तथा पीला और झुर्रीदार तथा हरा, आर वाई गिमीट और आर वाई यहाँ स्मॉल में है पैतृक पौधा, आर वाई आर आर और वाई वाई गोल तथा पीला संकर बीज, सौ परागण गोल पीला, गोल पीला यहाँ, ठीक है, नए युग्म के इस तरह से आप देखिएगा, ठीक है। एफ टू एफ टू पीढ़ी के पौधों का फेनोटाइप अनुपात नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक प्राप्त हुए, जबकि एफ टू पीढ़ी के पौधों का जेनोटाइप देखें अनुपात तो एक अनुपात दो अनुपात एक, एक अनुपात दो, चार अन, चार अनुपात दो अनुपात एक अनुपाते दो अनुपाते एक प्राप्त हुए। उपयुक्त दोनों प्रकार के प्रयोगों के आधार पर मेंडल ने अनुवांशिकता संबंधी कुछ नियम दिए, जिन्हें मेंडल की अनुवांशिकता के नियम के नाम से जानते हैं आप लोग। इन नियमों में से पहला और दूसरा नियम एक संकरीय क्रॉस के आधार पर और तीसरा नियम द्विसंकरीय क्रॉस पर आधारित है। मेंडल के नियम देख लीजिए। प्रभाव प्रभाविकता का नियम, एक जोड़ा विपरीत विपराई गुणों वाले शुद्ध पिता या माता में संकरण करने से प्रथम पीढ़ी में प्रभावी गुण प्रकट होते हैं, जबकि अप्रभावी गुण छिप जाते हैं। प्रथम पीढ़ी में केवल प्रभावी गुण ही दिखाई देते हैं, लेकिन अप्रभावी गुण उपस्थित अवश्य रहता है। यह गुण दूसरी पीढ़ी में पीढ़ी में प्रकट होता है। पृथक्करण का नियम, लक्ष्य लक्षण कारकों के जोड़ों के दोनों कारक युग्म बनाते समय पृथक हो जाते हैं और इनमें से केवल एक कारक ही किसी एक युग्मक में पहुंचता है। इस नियम को युग्मक की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, जब दो जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच संकरण कराया जाता है तो दोनों लक्षणों का पृथक्करण स्वतंत्र रूप से होता है। एक लक्षण की वंशानुगति दूसरे को प्रभावित नहीं करती है। फिर आप देखेंगे डब्ल्यू वॉटसन ने 1905 में सर्वप्रथम जेनेटिक्स नाम का उपयोग किया। जोहानसेन ने 1909 में सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किया। फेनोटाइप, जीवधारियों के जो लक्षण प्रत्यक्ष रूप से दिखाई पड़ते हैं उन्हें उसे फेनोटाइप कहते हैं। जेनोटाइप, जीवधारियों के अनुवांशिक संगठन को उसका जेनो जीनोटाइप कहते हैं, जो कि कारकों जीन का बना होता है। योग में विकल्पी, एक ही गुण के विभिन्न पर विपर्यायी विपर्यायी पौधों को रूपों को प्रकट करने वाले लक्षण कारकों को एक दूसरे का युग्म विकल्पी या फिर एलील कहते हैं, एलील कहते हैं। सहलग्नता, एक ही गुणसूत्र पर स्थित जीनों में एक साथ वंश वंशगत होने की प्रवृत्ति पाई जाती है। जीनों की इस प्रवृत्ति को सहलग्नता कहते हैं। जबकि जीन जो एक ही गुणसूत्र पर स्थापित होते हैं और एक साथ वंशानुगत होते हैं उन्हें सहलग्न जीन कहते हैं। और लिंग सहलग्न जीन लिंग सहलग्न गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं। वास्तव में एक्स गुणसूत्र पर स्थित जीन ही लिंग सहलग्न जीन कह, कहे जाते हैं, क्योंकि इसका प्रभाव नर और मादा दोनों में पर पड़ता है। लिंग सहलग्नता की सर्वप्रथम विस्तृत व्याख्या मॉर्गन ने 1910 में की थी। मनुष्य में कई लिंग सहलग्न गुण जैसे रंग रंग वर्णांधता, गंजापन, हीमोफीलिया, मायोपिया, हाइपर हाइपर ट्राइकोसिस इत्यादि पाए जाते हैं। लिंग सहलग्न गुण स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों में ज्यादा प्रकट होते हैं। यहाँ देखिए जीव जंतु हो गए, गुणसूत्र हो गए। एस एस्केरिस दो इसमें गुणसूत्र, मच्छर में छह, घरेलू मक्खी में बारह, मटर में चौदह, प्याज में सोलह, मक्का में बीस, टमाटर में चौबीस, मेढक में छब्बीस, नींबू में अठारह छत्तीस, बिल्ली में अड़तीस, चूहा में चालीस, चूहा में ये माउस माउस है वो एक रेट है, ठीक है। इसमें बयालीस और गेहूं में बयालीस, खरगोश में चवालीस, मनुष्य में छियालीस, आलू में अड़तालीस, चिंपैंजी में अड़तालीस और तंबाकू में आप देखेंगे अड़तालीस, घोड़ा में चौंसठ, कुत्ता में अठहत्तर, कबूतर में अस्सी और टेरोफाइटस में आप देखिए तेरह सौ से सोलह सौ और मनुष्य में कितने छियालीस, तेईस जोड़ी। मानव अनुवांशिकी की बात करें तो गुणसूत्र का नामकरण डब्ल्यू वाल्टियर ने अठारह सौ अठासी में किया था। गुणसूत्रों में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को जीनोम कहते हैं और जी, जीन इन्हें गुणसूत्रों पर जीन इन्हीं गुणसूत्र गुणसूत्रों पर पाया जाता है। गुणसूत्रों के बाहर के बाहर जीन यदि कोशिका द्रव की कोशिकाओं में होती है तो उन्हें प्लाज्मा जीन कहते हैं। उन्नीस सौ छप्पन में एस बेंजर द्वारा जीन की आधुनिक विचारधारा दी। इसके अनुसार जीन के कार्य की इकाई सिस्टम सिस्टोन उत्परिवर्तन की इकाई म्यूट्रॉन तथा पुनः संयोजन की इकाई को रिकॉन रिकॉन कहा गया। मानव में बीस आवश्यक अमीनो एसिड पाए जाते हैं। आर्थर कॉर्नबर्न वर्ग ने उन्नीस सौ बासठ में डीएनए पॉलीमराइज पॉलीमरेज नामक एंजाइम की खोज की थी, जिसकी सहायता से डीएनए का संश्लेषण होता है। मनुष्य में लिंग निर्धारण। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या आप सभी को बता चुका हूं कि छियालीस है और प्रत्येक संतान प्रत्येक संतान को समजात गुणसूत्रों की प्रत्येक जोड़ी का एक गुणसूत्र अंडाणु के द्वारा माता से और दूसरा शुक्राणु के द्वारा पिता से प्राप्त होता है। शुक्रजनन में अर्धसूत्री विभाजन द्वारा दो प्रकार के गुण शुक्राणु बनते हैं। आधे में में जिनमें तेईसवें जोड़ी का एक्स गुणसूत्र होता है अर्थात बाई प्लस एक्स, और आधे में जिनमें तेईस प्लस तेईसवीं जोड़ी में बाईस गुणसूत्र होता है बाईस प्लस बाईस। नारियों में एक समान प्रकार के गुणसूत्र अर्थात बाईस प्लस एक्स अर्थात बाईस प्लस तथा बाईस प्लस एक्स वाले अणु पाए जाते हैं। निषेचन के समय यदि अंडाणु एक्स गुणसूत्र वाले शुक्राणु से मिलता है तो युग्म जन नज में तेईसवें गुणसूत्र एक्सएस होंगे और इसमें बनने वाली संतान लड़की होगी। इसके विपरीत कि, किसी अंडाणु में बाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु निषेचित होता है तो एक्स वाई गुणसूत्र वाला युग्मनज बनेगा और संतान लड़का होगा। अतः पुरुष का गुणसूत्र संतान में लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी है। देखिए सीधा सा कहने का मतलब कि सीधी सी बात याद रखिएगा, अगर अगर कहे कि पुत्र प्राप्त हो रहा है या लड़की पुत्री हो रही है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? तो इसके लिए जिम्मेदार रहता है पुरुष का गुणसूत्र, ठीक है। लेकिन हमारे समाज की क्या सोच है आप सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ महिला को जिम्मेदार ठहरा दिया जाता है, लड़कियों को। आप देखिए हमारा समाज पित्त सत्तात्मक समाज है, यहाँ पुता पित्त पुता पुत्त, समझ रहे हैं, पुत्र ही चाहिए पिता को, लेकिन ये नहीं सोचते हैं कि पुत्री नहीं करेंगे, अगर यही सोच सबने रख ली तो फिर उसकी बहू कहाँ से आएगी।
परखनली शिशु के मामले में निषेचन परखनली के अंदर होता है। शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए डीएनए में फिंगर प्रिंटिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है। अब बात करते हैं वनस्पति विज्ञान के बारे में। विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों उनके क्रियाकलापों के अध्ययन को आप लोग वनस्पति विज्ञान कहते हैं, बॉटनी कहते हैं। थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक भी कहते हैं, ये भी याद रखिए। पादपों का वर्गीकरण एकलर ने अठारह सौ तिरासी में वनस्पति जगत का वर्गीकरण निम्न तरह से किया। पादप जगत अपुष्पभिद और पुष्प पुष्पोद्भिद वर्ग, तो इसमें इसमें थैलोफाइटा, बायोफाइटा, टरीफायो, टेरिडोफाइटा, इसमें आप थैलियो थैलोफाइटा में देखेंगे शैवाल, कवक, जीवाणु हो गया। इसमें जाएंगे तो नग्न बीजी, आवृत बीजी, इसमें आवृत बीजी में देखेंगे एक बीजी पत्री, द्विबीजी बीज पत्री, ठीक है। अपुष्प अपुष्पोद्भिद पौधा, इस पौधे इस वर्ग के पौधों में पुष्प तथा बीज नहीं होता है। इन्हें निम्न समूहों में बांटा गया। थैलो थैलेफाइटा यह वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह है। इस समूह के पौधों का शरीर सुकाय होता है और पौधे जड़, तना और पत्ती आदि में विभक्त नहीं होते हैं। इसमें संवहन ऊतक नहीं होते हैं। शैवाल, शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहते हैं। शैवाल प्राय पर्णहरित युक्त संवहन ऊतक रहित आत्मपोषी होते हैं। इनका शरीर सुकाय सब दृश्य होता है। लाभदायक शैवाल भोजन के रूप में फोरफाइरा, अल्वा, सरगासन, लेमिनेरिया, नौ स्टॉक आदि। आयोडीन बनाने में लेमिन लेमिनेरी लेमिनेरिया, फ्यूकस, एकलोनिया आदि। खाद के रूप में नो स्टॉक, एनावीना, केल्प और औषधियों बनाने में किलो क्लोरेला से क्लोरेलिन नामक पित्ती जैविक एवं लेमिनेरिया से टिंचर आयोडीन बनाने में बनाई जाती है। अनुसंधान कार्यों में क्लोरेला, एसी एसिटिबुलेरिया, बेलोनिया, ये सभी। क्लोरेला नामक शैवाल को अंतरिक्ष यान की केबिन में के हौज में उगाकर अंतरिक्ष यात्री को प्रोटीन युक्त भोजन, जल और ऑक्सीजन प्राप्त होता है हो सकते हैं। कवक, इसके अध्ययन को आप लोग कवक विज्ञान कहते हैं, माइक्रोलॉजी। कवक पर्णहरित साकेंद्रीय संवहन ऊतक रहित थैलोफाइट है। मशरूम कवक है। मशरूम आप लोग देखते हैं ना, कई लोग मशरूम को और किसी नाम से कहते हैं, मशरूम को और कुछ ही जानते हैं और वो खाने से परहेज करते हैं। कवक में संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में रहता है। इनकी पार कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। सैक्रोमाइसेज नामक कवक डबल रोटी के निर्माण में प्रयोग किया जाता है। कवक पौधे में गंभीर रोग उत्पन्न करते हैं। सबसे अधिक हानि रस्ट और स्मट से होती है। पौधों में कवक की द्वारा होने वाले प्रमुख रोग सरसों का सफेद रस्ट, गेहूं का ढीला रस स्मट, और आप देखिए कि इसमें गेहूं का किट्टू रोग, आलू की अंगमारी, गन्ने का लाल अपक्षय।
और मूंगफली का टिक्का रोग, आलू का मस्सा रोग, धान की भूरी अर्ज चित्र चित्री, आलू की पछेला अंगमारी, पंकुरों का डैम्पिंग रोग, रोग हो गए, कवक हो गए, दमा, एस Aspergillus fumigatus, athlete foot, tinea pedis, खा खाज एकिरस स्केबीज, गंजापन टीनिया कैपिटिस, दाद ट्राइकोफाइटान टान और लेस्कोसा, गन्ने का लाल रंग कॉले कॉलेटोट्राइकम और अपक्षय रोग फैलकैटम। एफ्ला नामक विष कवक से बनते हैं। लाइकेन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। यह एक कवक तथा शैवाल दोनों से मिलकर बनती है और इसमें कवक तथा शैवालों का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है। कवक जल, खनिज, लवण, विटामिन आदि शैवालों को देता है और शैवाल प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कर कवक को देता है। कवक एवं शैवाल के बीच इस तरह के सहजीवी संबंध को हेलोटिज्म कहते हैं। लाइकेन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ग्रीक दार्शनिक थियोफ्रेस्टस ने किया था। लाइकेन के अध्ययन को लाइकेनोलॉजी कहते हैं। आकार एवं संरचना के आधार पर लाइकेन को तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है, क्रस्टोस, फॉलियोज और फ्रूटिकोज। लाइकेन में प्रजनन तीन प्रकार का से होता है, कायिक, लैंगिक और अलैंगिक। लाइकेन वायु प्रदूषक के संकेत संकेतक होते हैं और जहां वायु प्रदूषक अधिक होता है वहां लाइकेन नहीं उगते हैं। एसओ टू प्रदूषक का सर्वोत्तम सूचक माना जाता है। पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन को कॉर्टिकोल्स और खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकेन को सेक्सीकोल्स कहते हैं। लाइकेन मृदा निर्धारण की निर्माण की प्रक्रिया में सहायक होता है। आर्चिल लेकनोरा जैसे लाइकेन से नीला रंग प्राप्त किया जाता है। प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाला लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त होता है। लोबेरिया इरविनिया, रेमिनिला आदि लाइकेन के उपयोग इत्र बनाने में होता है। इत्र आप लोग जो लगाते हैं ना, उसी की बात हो रही है। परमेलिया सेक्सटिलिस का उपयोग मिर्गी की दवा बनाने में होता है। मिर्गी की दवा, कई लोगों को मिर्गी रोग होता है ना, तो उनकी उसके लिए दवा, ठीक है, अभी याद रखना चाहिए। फिर आप देखेंगे कि असनिया नामक लाइकेन से पित्ती जैविक आर्सेनिक अम्ल प्राप्त होता है। डायरिया, हाइड्रोफोबिया, पीलिया, काली खांसी आदि रोगों में उपयोगी कई प्रकार की औषधियाँ लाइकेन से बनाई जाती हैं। कई लाइकेन खाद्य पदार्थ के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। और रेंडियर मॉस या फिर क्लेडोनिया को आर्कटिक भाग में भोजन के रूप में प्रयोग किया जाता है। आइसलैंड मॉस को स्वीडन, नॉर्वे और आइसलैंड जैसे यूरोपीय देशों में केक बनाने में उपयोग किया जाता है। जापान के निवासी एंडो एंडोकार्पन का उपयोग सब्जी के रूप में करते हैं। दक्षिण भारत में परमेलिया का उपयोग सालन बनाने में बनाने में किया जाता है। जीवाणु, इसकी खोज सोलह सौ तिरासी में हॉलैंड के एंटो, एंटोनी वान ल्यूवेन हॉक ने किया था जीवाणु की, और जीवाणु विज्ञान का पिता ल्यूवेन हॉक को कहा जाता है। एहरेनबर्ग ने अठारह सौ उनतीस में इन्हें जीवाणु नाम दिया। अठारह सौ तैंतालीस से उन्नीस सौ दस ईस्वी में रॉबर्ट कोच ने कॉलरा और तपेदिक के जीवाणुओं की खोज की और रोग का जन्म सिद्धांत बताया। अठारह सौ बारह से उन्नीस सौ अठारह सौ बानवे लुई पाश्चर ने रेबीज का टीका दूध के पाश्चुराइजेशन की खोज की थी। किसने? लुई पाश्चर ने। आकृति के आधार पर जीवाणु कई प्रकार के होते हैं। छड़ाकार या जिसे बेसिलस या छड़नुमा या बेलनाकार होता है। गोलाकार कोकस, ये गोलाकार एवं सबसे छोटे जीवाणु होते हैं। ओ कोमा आकार या वी बियो ब्रियो, ये अंग्रेजों के चिन्ह, अंग्रेजी के चिन्ह के कोमा के आकार के उदाहरण विबिया कोलेरी। सर्पिलाकार स्प्रिंग या स्क्रू के आकार का। दूध को अधिक दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए इसका पाश्चीकरण करते हैं। इसकी दो विधियां हैं। A low temperature holding method, दूध को बासठ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर अड़तीस तीस मिनट तक गर्म करते हैं। एक high temperature short time method, दूध को इकहत्तर दशमलव सात डिग्री सेंटी सेल्सियस पर पंद्रह सेकंड तक गर्म करते हैं। यहाँ भी कुछ आपका दिया गया है, इन्हें भी देख लीजिए। विषाणु के निर्जीव होने के लक्षण, ये विषाणु हो गया। विषाणु की खोज रूस के वैज्ञानिक इवान विस्की ने अठारह सौ बानवे में तंबाकू के मोजेक रोग पर खोज कर के समय इनकी प्रकृति सजीव और निर्जीव दोनों प्रकार की हो सकती है। विषाणु की वायरस की बात करें, और इन्हीं कारण इन्हें सजीव और निर्जीव की कड़ी भी कहा जाता है। विषाणु के निर्जीव होने के लक्षण एकोसा रूप में नहीं बनते हैं और इनके क्रिस्टल बनाकर निर्जीव पदार्थों की भांति बोतलों में भरकर बरसों तक रखा जा सकता है। सजीव जैसे लक्षण, इनके न्यूक्लिक अम्ल का द्विगुणन होता है, किसी जैविक जीवित कोशिका में पहुंचने से ही सक्रिय हो जाते हैं और एंजाइमों का संश्लेषण करने लगते हैं। पर पोषी प्रकृति के अनुसार विषाणु तीन प्रकार का होता है। पादप विषाणु, इसका न्यूक्लियर अम्ल आरएनए होता है। जंतु विषाणु, इन्हें डीएनए या कभी-कभी आरएनए में भी पाया जाता है। और बैक्टीरियोफेज या फिर जीवाणु भोजी, ये केवल जीवाणुओं पर आश्रित रहते हैं, जीवाणुओं को मार डालते हैं। इनमें डीएनए पाया जाता है, जैसे टी टू फेज। जिस विषाणु में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है उसे रेट्रो विषाणु कहते हैं। एनाबीना तथा नौ नौ स्टॉक नामक साइबोबैक्टीरिया वायुमंडल की एन टू का स्थिरीकरण करता है। राइजोबियम तथा बेडीराइजोबियम इत्यादि जीवाणु की जातियां ल्यूमिनोसी मटर कुल के पौधे की जड़ों में रहती हैं और वायुमंडलीय एन टू की स्थिरीकरण करती हैं। एजो, एजो, एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम और क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु की कुछ जातियां स्वतंत्र रूप से मिट्टी में निवास करती हैं व मिट्टी के कणों के बीच स्थित वायु के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती हैं। चरम उद्योग में चमड़े से बालों और वसा हटाने का कार्य जीवाणुओं के द्वारा होता है, इसे चमड़ा कमाना कहते हैं। अचार, मुरब्बे, शरबत को शक्कर की गाढ़ी चाशनी में या अधिक नमक में रखते हैं ताकि जीवाणुओं का संक्रमण होते ही जीवाणुओं का जीव दुष्द्रवकुचन हो जाता है तथा जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, इसलिए अचार मुरब्बे बहुत अधिक दिनों तक खराब नहीं होते हैं। शीत संग्रह संग्रहागार में न्यून ताप पर सामग्री का संचयन करते हैं। बायोफाइटा यह सबसे सरल और स्थलीय पौधों का समूह है। इस प्रभाग में लगभग पच्चीस हजार जातियां सम्मिलित की जाती हैं। इस संवहन ऊतक अर्थात जाइलम एवं फ्लोएम का पूर्णतः अभाव होता है। इस समुदाय को वनस्पति जगत का एम्फीबिया वर्ग भी कहते हैं। इस समुदाय के पौधे मृदा अपरदन को रोकने में सहायता प्रदान करते हैं। क्या करते हैं? सहायता प्रदान करते हैं। स्फैग्नम नामक मॉस अपने स्वयं के भार से अठारह गुना अधिक पानी सोखने की क्षमता रखता है, इसलिए माली इसका उपयोग पौधों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के समय सूखने से बचाने के लिए करता है। स्फैग्नम मॉस का प्रयोग ईंधन के रूप में भी किया जाता है। स्फैग्नम मॉस का प्रयोग एंटीसेप्टिक के रूप में भी किया जाता है। फिर आप लोगों ने सुना होगा टेरी टेरीफो टेरिडोफाइटा। इस समूह के पौधे नमी छायादार स्थानों, जंगलों और पहाड़ों पर अधिकता में पा, से पाए जाते हैं। पौधों का शरीर जड़, तना, शाखा एवं पत्तियों में विभेदित रहता है। तना साधारणतः राइजोम के रूप में रहता है। पौधे बीजाणु जनक होते हैं। जनन की क्रिया विषाणु के द्वारा होती है। इस समुदाय के पौधों में संवहन ऊतक पूर्ण विकसित होते हैं, परंतु जाइलम में वेसेल एवं फ्लोएम सह कोशिकाएं नहीं होती हैं। पुष्पोद्भिद या फूल वाला पौधा, इस समूह के पौधे पूर्ण विकसित होते हैं और इस समूह के सभी पौधों में फूल तथा फल तथा बीज होते हैं। इस समूह के पौधों को दो उपसमूह में बांटते हैं, नग्नबीजी और आवृत बीजी। नग्नबीजी इसमें पौधे वृक्ष, झाड़ी और आरोही के रूप में होते हैं। पौधे काष्ठीय, बहुवर्षीय और लंबे होते हैं। इनका मूसला और जड़ पूर्ण विकसित होता है। परागण की क्रिया वायु द्वारा होती है। ये मरुद्भिद होते हैं। वनस्पति जगत का सबसे ऊंचा पौधा सिकोआ सेम्परवेरेंस इसी के अंतर्गत आता है। इसकी ऊंचाई 120 मीटर देखेंगे। इसे कोस्ट रेडवुड ऑफ कैलिफोर्निया भी कहते हैं। सबसे छोटा अनावृत बीजी पौधा जेमिया पैगमिया है।
जीवित जीवाश्म साइकस जेंगो बाइलोबा और मेटासिकोआ है। जेंगो बाइलोबा को मेडन हेयर ट्री भी कहते हैं। साइकस के बीजांड और नर युग्मक पादप जगत में सबसे बड़े होते हैं। पाइनस के परागकण इतनी तादाद में होते हैं कि पीले बादल बन जाते हैं। जिम्नोस्पर्म का आर्थिक महत्व देखना है। भोजन के रूप में साइकस के तनों से मंड निकालकर खाने वाला साबूदाना बनाया जाता है, इसलिए साइकस को सागो पाम कहते हैं। लकड़ी, चीड़, सिकुआ, देवदार, स्प्रूस आदि की लकड़ी से फर्नीचर बनते हैं। वाष्पीय तेल, चीड़ के पेड़ से तारपीन का तेल, देवदार की लकड़ी से सेडर्स तेल और जूनिफेरस की लकड़ी से सैड स्कास्ट तेल मिलता है। टेनिन चमड़ा बनाने तथा स्याही बनाने के काम में आता है। रेजिन, कुछ शंकु पौधों से रेजिन निकाला जाता है जिसका प्रयोग वार्निश, पॉलिश, पेंट आदि में बनाने में होता है। आवृत बीजी, इस उप समूहों के पौधों से में बीज फल के अंदर होते हैं और इनके पौधों में जड़, पत्ती, फूल, फल और बीज सभी पूर्ण विकसित होते हैं। इस उप समूह के पौधे में बीज में बीज पत्र होते हैं और बीज पत्रों की संख्या के आधार पर पौधों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्री पौधे। एक बीजपत्रीय पौधे उन पौधों को कहते हैं जिनके बीज में सिर्फ एक बीज पत्र होता है और इसके कुल का नाम, प्रमुख पौधों का नाम निम्न सारणी में दिया गया है। कुल का नाम हो गया, प्रमुख पौधे के नाम हो गए। लिलिएसी लहसुन प्याज, पाल्मी सुपारी ताड़ नारियल की खजूर और ग्रेमिनेसी गेहूं मक्का बांस गन्ना चावल ज्वार बाजरा जौ जई। द्विबीजपत्री पौधे, इस बीज में वे पौधे आते हैं जिनके पौधों को बीजों में दो पत्त होते हैं। इनके कुल का नाम एवं प्रमुख पौधे इस तरह से आपको नीचे देख रहे होंगे। क्रूसीफेरी मूली सलगम सलजम सरसों हो गया। मालवेसी कपास भिंडी गुड़हल। लिग्यूमिनोसी बबूल छुईमुई कत्था गो गुलमोहर अशोक कचनार इमली तथा सभी दलहन फसलें। कंपोजिट सूरजमुखी भृंगराज गेंदा कुसुम सलाद डहेलिया। रोटेसी नींबू सकोतरा संतरा मौसमी बेल। कुकुरबिटेसी तरबूज खरबूजा टिंडा कद्दू लौकी खीरा ककड़ी परवल चिचिंडा करेला। सोलेनेसी आलू मिर्च बैंगनी मकोय धतूरा बेलाडोना टमाटर आदि। रोजेसी स्ट्रॉबेरी सेब बादाम नाशपाती। पादप आकारिकी, आकारिकी विभिन्न पादप भागों में जैसे जड़, तना, पत्ती, पुष्प, फल आदि के रूप में तथा गुणों के अध्ययन को आकारिकी कहते हैं। जड़, जड़ पौधों का पौधों का अवरोही भाग है जो मूलांकुर से विकसित होता है। जड़ दो प्रकार की होती है, एक तो मूसला जड़ और दूसरी होती है अपस्थानिक जड़।
और जड़ सदैव प्रकाश से दूर भूमि में वृद्धि करती है। मूसला जड़ का रूपांतरण शंकु आकार, गाजर, कुंभी रूप, सलगम, सलजम, चुकंदर और तर्कुरूपी मूली। तना यह पौधे का वह भाग है जो प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। यह प्रांकुर से विकसित होता है और यह पौधे का प्ररोह तंत्र बनाता है। तंतु तनों का रूपांतर भूमिगत तने, उदाहरण जैसे कंद आलू हो गया, धनकंद, बंडा, केसर, सलकंद, प्याज, प्रकंद, हल्दी, अदरक। पत्ती यह हरे रंग की होती है और इसका मुख्य कार्य प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा भोजन बनाना होता है। पुष्प यह पौधे का जनन अंग है। पुष्प में बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग पाए जाते हैं। इनमें से पुमंग नर जनयांग व जयांग मादा जनयांग जननांग है। पुमंग पुमंग में एक या एक से अधिक पुंकेसर होते हैं। पुंकेसर में परागकण पाए जाते हैं। जयांग इसमें अंडप होते हैं। अंडप के तीन भाग होते हैं, अंडाशय, वर्तिका, वर्तिकाग्र। परागकण परागकोश से निकलकर अंडप के वर्तिकाग्र पर परागकणों के पहुंचने की क्रिया को परागकण कहते हैं। परागण और परागण आपको दो प्रकार के होते हैं, स्वपरागण, परपरागण। स्वपरागण और परपरागण, तो ये भी याद रखिएगा। निषेचन परागनली बीजांड में प्रवेश करने करके बीजांडकाय को भेदती हुई भ्रूण कोश तक पहुंचती है और पराग कणों को वहां छोड़ देती है और इसके बाद एक नर युग्मक एक अंड कोशिका से संयोजन करता है, इसे निषेचन कहते हैं। निषेचन अंड युग्मनज कहलाता है। जायगोट आवृतबीजी के में निषेचन त्रिक संलयन, जबकि अन्य वर्ग के पौधों में द्विसंलयन होता है। अनिश्चन अनिषेक फलन, कुछ पौधों में बिना निषेचन हुए ही अंडाशय से फल बन जाता है। इस प्रकार बिना निषेचन हुए फल के विकास को अनिषेक फल कहते हैं। और साधारणतः इस प्रकार के फल में बीज रहित होते हैं। केला, पपीता, नारंगी, अंगूर, अन्नास। फल का, का वर्गीकरण। फल का निर्माण अंडाशय से होता है। संपूर्ण फलों को तीन भागों में विभाजित करते हैं। सरल फल जैसे अमरूद, केला, पुंज फल जैसे स्ट्रॉबेरी, रसमरी और संग्रथिक साग्रंथिक फल, इसमें कटहल, सहतूत आदि। कुछ फलों के निर्माण को बाह्य दलपुंज, दलपुंज या पुष्पासन आदि भाग लेते हैं। ऐसे फलों को असत्य फल कहते हैं, जैसे सेब, कटहल, असत्य फल, समझ रहे हैं। कुछ फल उनके खाने योग्य, इन्हें भी देख लीजिए, खाने योग्य योग्य भाग, जैसे फल हो गया खाने योग्य, सेब का पुष्पासन, नाशपाती का पुष्पासन, आम का मध्य फल भीति, अमरूद का फल भीति बीजांडसन, अंगूर का फल भीति बीजांडसन, पपीता का मध्य फल भीति, नारियल का भूरपोष और टमाटर का फल भीति व बीजांडसन और केला का मध्य एवं अंतर्भीति, गेहूं का भ्रूण को पोष और भ्रूण, काजू का पुष्पवृंत बीजपत्र, लीची का एरिल, चना का बीजपत्र भ्रूण, मूंगफली का बीजपत्र एवं भ्रूण, सहतूत का रसीले परिदलपुंज, कटहल का परिदलपुंज व बीज, अन्नास का परिदलपुंज, नारंगी का जूसी हेयर, ये आपके पादप ऊतक हैं, पादप ऊतक प्लांट टिश्यू, विभाज्य विभाज्योतिकी ऊतक, स्थायी ऊतक। इसमें आप देखेंगे विभाज्य ऊतक में तो शीर्षस्थ विभाजक विभाज्य ऊतक, पार्श्व विभाज्य ऊतक और अंतर्वेशी विभाज्य ऊतक। और स्थायी में देखेंगे तो सरल और जटिल। सरल में देखेंगे तो मृदु ऊतक और स्थूल कौन ऊतक, दृढ़ ऊतक। और जटिल में देखें तो जाइलम और फ्लोएम। ऊतक की बात करें तो समान उत्पत्ति, संरचना एवं कार्यों को कार्यों वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं, टिश्यू कहते हैं। विभाज्य ऊतक की ऊतक की बात करें तो पौधों के वृद्धि क्षेत्रों को विभाज्य ऊतक कहते हैं। इनमें बनी संतति कोशिकाएं वृद्धि करके पौधे के विभिन्न अंगों का निर्माण करती हैं। यह प्रक्रिया पौधों के जीवंत पर्यंत चलती है। विभाज्य ऊतकी ऊतक के विशिष्ट लक्षण होते हैं। ये गोल, अंडाकार व या बहुभुजाकार होते हैं। इनकी भित्तियां पतली व एकसार होती हैं। जीव द्रव्य सघन, केंद्रक बड़े और रसधानी छोटी होती है। कोशिकाओं के बीच अंतरकोशिकीय स्थानों का अभाव होता है। शीर्षस्थ विभाज्य तक ये ऊतक जड़ों अथवा तनों के शीर्षों पर पाए जाते हैं और पौधे की प्राथमिक वृद्धि विशेषकर लंबाई में इन्हीं के कारण होती है। पार्श्व विभाज्य ऊतक, इनमें विभाजन होने से जड़ तथा तने के घेरे में वृद्धि होती है, अर्थात इससे तना एवं जड़ की मोटाई में वृद्धि होती है। अंतर्वेशी विभाज्य ऊतक, यह वास्तव में शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक का अवशेष है और जो बीच में स्थायी ऊतकों के आ जाने से अलग हो जा गए हैं और इनकी क्रियाशीलता में से भी पौधा लंबाई में वृद्धि करता है। इसकी महत्ता वैसे भी वैसे पौधों के लिए है जिसमें शीर्षाग्र को शाकाहारी जानवर खा जाते हैं। शीर्षाग्र खा लिए जाने के कारण ये पौधे अंतर्वेशी विभाज्य ऊतक की सहायता से वृद्धि करते हैं, जैसे घास। क्या है? घास। स्थायी ऊतक, स्थायी ऊतक उन परिपक्व कोशिकाओं के बने होते हैं जो विभाजन की क्षमता खो चुकी होती है तथा विभिन्न कार्यों को करने के लिए विभेदित हो चुकी हैं। ये कोशिकाएं मृत अथवा जीवित हो सकती हैं। सरल ऊतक, यह स्थायी ऊतक एक ही प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं, इन्हें सरल ऊतक कहते हैं। जटिल ऊतक, यदि स्थायी ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं, इन्हें जटिल ऊतक कहते हैं। फिर आप देखेंगे जाइलम, इसे पर्याकाष्ठ भी कहते हैं। यह संवहनी ऊतक हैं। इनके दो मुख्य कार्य हैं, जल खनिज लवणों का संवहन और यांत्रिक दृढ़ता प्रदान करना। पौधे की आयु की गणना जाइलम ऊतक के वार्षिक वलय को गिनकर करते हैं। पौधों की आयु के निर्धारण की यह विधि डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहलाती है। फ्लोएम, यह भी एक संवहन ऊतक है। इसका मुख्य कार्य पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधों के अन्य भागों में पहुंचाना होता है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रकाश संश्लेषण, पौधों में जल प्रकाश पर्णहरित तथा कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के निर्माण को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। C six C O two plus twelve H two O Prakash chlorophyll, C six H twelve O six glucose हो गया, सिक्स एच टू ओ जल हो गया और सिक्स ओ टू ऑक्सीजन हो गया। और आप लोग कहते हैं कि देखिए पौधों, हमारे अगर फेफड़ों की बात करें तो देखिए संपूर्ण नहीं है हमारे पास, एक तरह से आपका ये पेड़ पौधे भी हमारा एक फेफड़े का हिस्सा है, क्योंकि हम लोग आप देखते हैं कि ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उनका उपयोग पौधे करते हैं। और आप देखिए प्रक्रिया हमेशा चलती रहती है, वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं हमें देते हैं, और ये समझ रहे हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड और पानी क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश है। स्थलीय पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और जबकि जलीय पौधे जल में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। पत्ती की कोशिकाओं में जल सरासरी परासरण द्वारा और सी ओ टू वायुमंडल से विसरण द्वारा प्राप्त होता है। और प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जल पौधों की जड़ों के द्वारा अवशोषित किया जाता है और एवं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा निकलने वाला ऑक्सीजन इसी जल के अपघटन से प्राप्त होता है। क्लोरोफिल पत्तियों के हरे रंग का वर्णक है और इसके कारण चार घटक हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल। और इसमें क्लोरोफिल ए और बी हरे रंग का होता है और ऊर्जा स्थानांतरित करता है, यह प्रकाश संश्लेषण का केंद्र भी होता है। क्लोरोफिल के केंद्र में मैग्नीशियम का एक परमाणु होता है। क्लोरोफिल प्रकाश में बैंगनी, नीला और लाल रंग को ग्रहण करता है। प्रकाश संश्लेषण की दर लाल रंग के प्रकाश में सबसे अधिक और बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया एक उपचयन अपचयन की अभिक्रिया है। इसमें जल का अपचयन ऑक्सीजन के बनने में तथा कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन ग्लूकोज के निर्माण में होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की दो अवस्थाएं होती हैं, प्रकाश रासायनिक क्रिया और रासायनिक विकासहीन क्रिया। प्रकाश रासायनिक क्रिया की बात करें तो यह क्रिया क्लोरोफिल के ग्रेना भाग में संपन्न होती है, इसे हिल क्रिया भी कहते हैं। इस प्रक्रिया में जल का अपघटन होकर हाइड्रोजन आयन और इलेक्ट्रॉन बनता है और जल के अपघटन के लिए ऊर्जा प्रकाश से मिलता है। इस प्रक्रिया के अंत में ऊर्जा के रूप में एटीपी और एनएपी एडीपीएच निकलता है, जो रासायनिक विकासहीन प्रतिक्रिया संचालित करने में मदद करता है। रासायनिक विकासहीन प्रतिक्रिया यह क्रिया क्लोरोफिल के स्ट्रोमा में होती है। इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होकर शर्करा और स्टार्च बनता है। क्या बनता है? स्टार्च बनता है। तो इसे भी याद रखिएगा। पादप हार्मोन, पौधे में निम्न प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं। ये आप देखेंगे ऑक्सीन्स। ऑक्सीन्स की खोज सन 1880 में डार्विन ने की थी। यह पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। इसका निर्माण पौधों के ऊपरी हिस्सों में होता है। इसको प्रमुख कार्य की देखें तो इसके कारण पौधों में शीश की प्रमुखता हो जाती है और पार्श्वीय कक्षीय कलिकाओं कलिकाओं की वृद्धि रुक जाती है। यह पत्तियों का विलगन रोकता है। यह खरपतवार को नष्ट कर देता है। इसके द्वारा अन्वेषक अन्य से एक फल प्राप्त किए जाते हैं। यह फसलों को गिरने से बचाता है। आप देखेंगे जिबरेल जिबरेलिन्स, इसकी खोज जापानी वैज्ञानिक कोरो कोरोसावा ने 1926 में की थी। यह पौधे बौने पौधे को लंबा कर देता है। यह फूल बनने में मदद करता है। यह बीजों की प्रसुप्ति भंग कर उसकी अंकुरित होने के लिए प्रेरित करती है। एक काष्ठीय पौधे में एघा की सक्रियता को बढ़ाते हैं। इसके छिड़काव द्वारा बेहद आकार के फल और फूलों का उत्पादन किया जा सकता है। जैवरेलेंस कवक से निकाले जाते हैं। फिर आप देखेंगे साइटोकाइनिन, इसकी खोज मिलर ने 1955 में की थी, परंतु इसका नामकरण लिथाम ने दिया। यह प्राकृतिक रूप से ऑक्सीजन के साथ मिलकर काम करते हैं। यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में कोशिका विभाजन और विकास में मदद करता है। यह जीर्णता को रोकता है। यह आरएनए प्रोटीन बनाने में सहायक है। यह बौने पौधों को लंबा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप देखेंगे एब्सिसिक एसिड, इस हार्मोन की खोज पहले उन्नीस सौ इकसठ पैंसठ में हुई और कांश एवं एडिकोट और बाद में बेरिंग ने की। यह वृद्धि रोधक हार्मोन है। यह बीजों को सुस्तावस्था में रखता है और यह पत्तियों के विलंगन में मुख्य भूमिका निभाता है। यह पुष्पन में बाधक होता है। एथिलीन, यह एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो गैसीय रूप में पाया जाता है। हार्मोन के रूप में इसे वर्ग ने उन्नीस सौ बासठ में प्रमाणित किया। यह फलों को पकाने व मदा पुष्पों की संख्या में वृद्धि करता है। यह पत्तियों, पुष्पों और फलों के विलगन को प्रेरित करता है। फिर आप देखेंगे फिलो फ्लोरिजेंस, यह पत्ती में बनते हैं लेकिन फूलों के खिलने में मदद करते हैं, इसलिए इन्हें फूल खिलाने वाले हार्मोन भी कहते हैं। ट्राउमेटिन, यह एक प्रकार का डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल है। इसका निर्माण घायल कोशिका में होता है, जिससे पौधों के जख्म भर जाते हैं। पादप रोग, ये विषाणु जगत रोग हैं। तंबाकू का मोजेक रोग, इस रोग में पत्तियां सिकुड़ जाती हैं और छोटी हो जाती हैं, पत्तियों का क्लोरोफिल नष्ट हो जाता है। इस रोग का कारक टोबैको मोजेक वायरस है। नियंत्रण है, रोग से प्रभावित पौधे को इकट्ठा कर जला देना चाहिए। पोटैटो मोजेक, यह रोग पोटैटो वायरस एक्स से होता है। इसमें पत्तियों में चितक चित कवरापन और बौनापन के लक्षण प्रदर्शित आपको देखने को मिलेंगे होता है। फिर आप देखेंगे बंकी टॉप ऑफ बनाना, यह रोग बनाना वायरस फर्स्ट द्वारा होता है। इस रोग में पौधे बौने और तथा सभी पत्तियां शिखा पर गुलाब गुलाबवत एकत्रित होती हैं। रंग परिवर्तन, हरी महीनता एक विषाणु जनित रोग है। इस रोग में पूरी पत्ती का रंग पीला, सफेद या फिर मोजेक पैटर्न का हो जाता है। वेन क्लियरिंग में सिराएं पीली व अन्य भाग हरे तथा वेन बैंडिंग में सिराएं हरी व अन्य भाग में हरी महीनता होती है। तो इन्हें भी आप लोगों को याद रखना होगा।
अब हम लोग जीवाणु जनित रोगों के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे आलू का, यह आपका आलू का सैथिल रोग, और इसको रिंग रोग के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसका जाइलम पर भूरा रिंग बन जाता है। इस रोग का कारक इसियोडोमोनास और सोलेनेसिएरम नामक जीवाणु होता है। इस रोग में पौधों, पौधे का संवहन तंत्र प्रभावित होता है। फिर आप लोगों ने सुना होगा ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन, इस रोग का कारक जेंथोमोनास नामक जीवाणु होता है। इस रोग में पत्ती पर छोटी सी जलाद संरचना भूरा रंग की हो जाती है। धान का अंगमारी रोग, यह रोग जेंथोमोनास और आईजी नामक जीवाणु से होता है। इसमें पत्तियों की एक या दो सतहों पर पीला हरा स्पॉट दिखाई देता है। साइट्रस कैंसर, इस रोग का कारक जेंथोमोनास सिट्री नामक जीवाणु होता है। इसकी उत्पत्ति चीन में हुई थी। नींबू की पत्तियां, शाखाएं, फल सभी इस रोग से प्रभावित होते हैं। और गेहूं का टुंडो रोग, इस रोग का कारक आप देखेंगे कोरियोनो बैक्टीरियम ट्रिट्रिकी नामक जीवाणु और एंजू, एंजुइना ट्रिट्रिकी नामक नेम, नेमेटोड है। और इस रोग में पत्तियों के नीचे का भाग मुरझाकर मुड़ जाता है। करनाल बंट भी गेहूं की एक बीमारी है। तथ्यों की कमी से उत्पन्न रोग, जैसे पौधों में तथ्यों की कमी से कोई रोग उत्पन्न होता है ना, तो एक रोग हो गया किस तत्व की कमी से होता है। आम एवं बैगन में लिटिल लीफ, इसमें जस्ता की कमी से होता है। नींबू में डाईबैक ए तांबा की कमी से, नींबू में लिटिल लीफ ए तांबा की, फूलगोभी में ब्राउनिंग ए बोरोन की, मटर में आप देखें मार्स रोग ए मैग्नीज की कमी से, लीची में पत्ती जलना पोटेशियम की कमी से, धान में खैरा रोग जस्ता की कमी से, आलू का ब्लैक हट रोग भंडा भंडारण में ओटो की कमी से, और आंवले में निकोसिस ए बोरोन की कमी से, सलजम में वाटर कोर मैग्नीज की कमी से, गाजर में क्वार्टर, क्वार्टर स्पॉट कैल्शियम की कमी से, मक्का में आप देखें व्हाइट बोर्ड ए जस्ता की कमी से, चुकंदर में हट रोट ये आप देखें बोरोन की कमी से। वनस्पति से संबंधित स्वास्थ्य से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। लौंग फूल की कली से प्राप्त होती है। लौंग जो आप लोग देखते हैं ना, ये फूल की कली से प्राप्त होती है। केसर मसाला बनाने में पौधों का वर्तिकाग्र भाग काम आता है। हीरोइन अफीम, अफीम पोस्ता से प्राप्त होता है। एजोला नामक जलीन फरन को जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। जीवित जीवाश्म बेजीव जो आज से लाखों वर्ष पहले इस पृथ्वी पर उत्पन्न होकर किसी प्रकार प्राकृतिक परिवर्तनों से अप्रभावित रहकर आज भी पृथ्वी पर पाए जाते हैं, जीवित जीवाश्म कहलाते हैं। और जीवित जीवाश्म का पाया जाना यह प्रमाणित करता है कि विकास जिस जैव विकास हुआ है। उदाहरण के लिए जिनकगो वृक्ष, cyanobacteria, fern, red panda, koala, aardvark, वार्क, लेरोमोट बिल्ली, सेल, सीला, सीलाकेंथ, ठीक है। कुनेन सिनकोना पादप के छाल से प्राप्त होता है और पत्ती के लाल रंग, नारंगी और पीला रंग कैरो, कैरोटीनॉइड के कारण होता है। टू फोर डी खरपतना, खरपत वारणासी है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि ये आपके कुछ वाणिज्यिक मूल वाला कॉर्क कोएक, कोएकस सुबेर से प्राप्त होता है। विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप जल हायासिंथ है। ये तथ्य हो गया, उदाहरण हो गए इनके। देखिए सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष यूकेलिप्टस, संसार में सबसे लंबा वृक्ष सिकोआ, यह एक नग्नबीजी है, इसकी ऊंचाई 120 मीटर होती है। इसे coast redwood of California भी कहते हैं। कैलिफोर्निया। सबसे छोटा आकार में आवृतबीजी पौधा ये होता है। आप देखिए कि यह जलीय लेमना, ये यह जलीय आवृत जीवी है जो भारत में भी पाया जाता है। सबसे बड़ी पत्ती वाला पौधा विक्टोरिया रीजिया, यह भारत में बंगाल में पाया जाने वाला जलीय पौधा है। सबसे बड़ा बीज 12 इंच व लंबा कोकोडीमर प्रजाति का लोडोसिया मालडीविका। सबसे छोटा टेरिफ टेरिडोफाइटा एजोला, यह एक जलीय पादप है। सबसे छोटा बीज, छोटे बीज आर्किड। सबसे छोटा पुष्प वुल्फिया, इसका व्यास आप देखेंगे जीरो दशमलव जीरो, जीरो दशमलव वन मिलीमीटर का होता है। सबसे बड़ा पुष्प रेफ्लेसिया, ये ओरोनो और ऑर्नोल्डाई, व्यास इसका 1 मीटर और भार लगभग 8 किलोग्राम हो सकता है। यह वाइटिस की जड़ पर परजीवी है। सबसे छोटा आवृत बीजी आर्सीसोबियम, यह एक द्वि बीजपत्री है। परजीवी जो नग्न बीजियों के तने पर पूर्ण परजीवी है। सबसे बड़ा नरयुग्म साइकस, यह एक नग्न बीजी पादप है। सबसे बड़ा बीजांड साइकस, जीवित जीवाश्म साइकस। सबसे छोटे गुणसूत्र शैवाल में, सबसे लंबे गुणसूत्र ट्राइलियम में। सबसे ज्यादा गुणसूत्र वाला ओफिया ओफियोग्लोसम फर्न, जिसमें आप देखेंगे डिप्लॉयड कोशिका में बारह सौ छियासठ सूत्र गुणसूत्र होते हैं। सबसे कम गुणसूत्र वाला पादप हैप्लोपोपस ग्रेसिलिस। सबसे छोटा नग्नबीजी पदार्थ पादप जेमिया पिग्मिया। और सबसे भारी काष्ठ वाला पौधा हार्डविचिया बाई बाइनेका। सबसे हल्की काष्ठ वाला पौधा ओक्रोमा लेगोपस। सबसे छोटी कोशिका माइक्रोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम। टेनिस गेंद जैसा फल कैंथ। जंगल की आग डा, डाक। कॉफी देने वाला पौधा कॉफिया अरेबिका, इसमें कैफीन होती है। कोको देने वाला पौधा थियोब्रोमा के केक ओ, इसमें थियोब्रोमीन व कैफीन होती है। अफीम देने वाला पौधा पॉपी।
पेपा पेपावर सोमिनिफेरम, इसमें मॉर्फिन होती है। अब बात करते हैं पारिस्थितिकी के बारे में। जीव विज्ञान की उस शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों और उसके उसके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी कहलाता है। और एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र या वास स्थान में निवास करने वाली विभिन्न समष्टियों को जैविक समुदाय कहते हैं। और रचना एवं कार्य की सृष्टि से विभिन्न जीवों और वातावरण की मिलीजुली इकाई को पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र महासागर में है। पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम टेंसल टेंसले ने नामक वैज्ञानिक ने किया था। और पारिस्थितिकी तंत्र में तथ्यों के चक्रण को जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। और संरचनात्मक दृष्टि से प्रत्येक पारिस्थितिकी तंत्र दो घटकों का बना होता है, जैविक घटक और अजैविक घटक। जैविक घटक इसे तीन भागों में विभक्त किया गया है, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। पर्यावरण पर्यावरण विज्ञान तथा प्रबंधन अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र है। पर्यावरण शिक्षा केंद्र ये अहमदाबाद में, सी सी पी आर पर्यावरण पर्यावरण शिक्षा केंद्र चेन्नई में, पारिस्थितिकी विज्ञान ए केंद्र बेंगलुरु में, खनन पर्यावरण केंद्र धनबाद में, सलीम अली पक्षी विज्ञान व सांस्कृतिक विज्ञान केंद्र ये आप देखेंगे कोयम्बटूर में, ठीक है। अब ये देख लीजिए, उत्पादक वे घटक जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे हरे पौधे हो गए। उपभोक्ता वे घटक जो उत्पादक द्वारा बनाए गए भोज्य पदार्थों का उपयोग करते हैं। उपभोक्ता तीन प्रकार के होते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता, इसमें वे जीव आते हैं जो हरे पौधों या उनके किसी भाग को खाते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी। द्वितीय उपभोक्ता, ये आप देखेंगे इसके अंतर्गत वे जीव आते हैं जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को अपने भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं, लोमड़ी, भेड़िया, मोर। तृतीय उपभोक्ता, इसके अंतर्गत वे जीव आते हैं जो द्वितीय उपभोक्ता को खाते हैं, जैसे बाघ हो गया, शेर हो गया, चीता। खाद्य श्रृंखला में मानव प्राथमिक है और द्वितीय उपभोक्ता दोनों में है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हम लोग प्राथमिक उपभोक्ता से भी अपना काम चलाते हैं और देखिए आप लोग द्वितीय उपभोक्ता में भी आते हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग मांस भी खाते हैं और गेहूं फेहूं भी खाते रहते हैं, तो ये भी याद, मांसाहारी शाकाहारी दोनों हैं। अपघटक, इस वर्ग में मुख्यतः कवक एवं जीवाणु आते हैं। ये मृत उत्पादक उपभोक्ताओं का अपघटन कर उन्हें भौतिक तत्वों में परिवर्तित कर देते हैं। और आप देखिए कि शेर एक पावरफुल जानवर माना जाता है, लेकिन उनको भी आप देखिए कि उनके जो शरीर होता है उसे अब कवक और जीवाणु एक तरह से उसे खत्म कर देते हैं। अजैविक घटक, अजैविक घटक कार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ, जलवायु कारक और जल, प्रकाश, ताप, वायु, आर्द्रता, मृदा, खनिज तत्व। एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को पारिस्थितिकी पदछाप कहते हैं। सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वर्षावन में पाई जाती है। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र बेंगलुरु में देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं प्रदूषण की।
वायु, जल या भूमि अर्थात पर्यावरण की भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में होने वाले ऐसे अनचाहे परिवर्तन जो मनुष्य, अन्य जीवधारियों, उनकी जीवन परिस्थितियों, औद्योगिक प्रक्रियाओं एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों के लिए हानिकारक हों, प्रदूषक कहलाते हैं, जिनकी हमें जरूरत ही नहीं है। प्रदूषक मुख्यतः निम्नलिखित प्रकार के होते हैं: वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, नाभिकीय प्रदूषण। इसमें वायु प्रदूषित की बात करें तो जब प्रदूषित प्रदूषण वायुमंडल में उपस्थित होता है और वायुमंडल के अवयवों की अनुकूलन मात्रा में परिवर्तन आ जाता है तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम का तात्पर्य कणिकीय पदार्थ और एसपीएम इसका तात्पर्य होता है निलंबित कणिकीय पदार्थ, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। ठीक है, प्रमुख वायु प्रदूषक देखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, sulphur dioxide, hydrogen sulphide sulphide, hydrogen fluoride, nitrogen के ऑक्साइड, हाइड्रो हाइड्रोकार्बन, अमोनिया, तंबाकू का धुआं, फिलो फ्लोराइड्स, धूल धूल के कण, एरोसॉल्स, ये सभी आप देखते हैं कि वायु के प्रदूषक हैं, वायु प्रदूषक के कारक कह लीजिए आप लोग। फिर आप देखेंगे कि वायु प्रदूषक एस्बेस्टॉस धूल फेफड़ों को और सीसा उदर को, पारा रक्त धाराओं को एवं कार्बन मोनोऑक्साइड मस्तिष्क को प्रभावित करता है। Sulphur dioxide, sulphur trioxide, nitrogen oxide और वातावरणीय जल के साथ क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल या सल्फ्यूरस अम्ल या नाइट्रिक तथा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण करता है। वर्षा जल के साथ ये अम्ल पृथ्वी पर आ जाते हैं, इसे ही अम्ल वर्षा कहते हैं। विकास रासायनिक धुआं के लिए ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किया जाता है। वात स्फीति वायु प्रदूषण से होने वाला एक खतरनाक रोग है जो फेफड़ों को प्रभावित करता है। पर्यावरण संस्थान हो गए, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड नई दिल्ली, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण नई दिल्ली, जीबी पंत हिमालय हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान अल्मोड़ा, भारतीय वन अनुसंधान एवं शिक्षण परिषद देहरादून, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल, वन अनुवांशिकी तथा वृक्ष प्रजनन संस्थान कोयम्बटूर, वन उत्पादकता केंद्र रांची, राष्ट्रीय विज्ञान प्रौद्योगिक संस्थान फरीदाबाद में, भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण कोलकाता में, भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण कोलकाता में। ये क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, इन संस्थानों से क्वेश्चन पूछ लेता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है और प्रथम विश्व युद्ध प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस उन्नीस सौ तिहत्तर में मनाया गया था। पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट पीएन एक गौण प्रदूषक है। और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल की यूनिट कार्बाइड फैक्ट्री जो उर्वरक बनाती थी में मेथाइल आइसोसाइनाइड एमआईसी के कारण दुर्घटना हुई थी। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। ये भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। इसमें कौन सी गैस निकली थी? एमआईसी, मेथाइल आइसो आइसोसाइनाइड। ठीक है, अब बात करते हैं जल प्रदूषण की।
जल से अवांछनीय कारकों या पदार्थों को के जुड़ जाने को जल प्रदूषक कहते हैं। पृथ्वी पर उपलब्ध जल की मात्रा का केवल दो से ढाई ढाई परसेंट से आप देखें तीन परसेंट ही स्वच्छ है। जल प्रदूषक के स्रोत, जल प्रदूषक मुख्यतः कार्बोनेट, क्लोराइड, सोडियम और बाइकार्बोनेट, मैग्नीशियम व पोटेशियम के sulphates, ammonia, carbon monoxide, carbon dioxide तथा औद्योगिक अवशिष्टों के जल में घुल जाने से होता है। समुद्र जलीय प्रदूषक सल्फर युक्त भारी धातुएं, हाइड्रोकार्बन, पेट्रोलियम पदार्थों के जल में घुलने से होता है। भारत के कुछ भागों में भूमिगत पेयजल में आर्सेनिक एवं फ्लोराइड नामक प्रदूषक पाए जाते हैं। भूमिगत जल प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषक को निक्षालक निक्षालक कहते हैं। ऑयल स्पिल्स, ऑयल टैंकरों से रिसा हुआ तेल सागरीय जल की सतह पर शीघ्रता से फैलता है। इस तरह जलीय सतह पर फैले तेल को ऑयल स्पिल्स कहते हैं। पारायुक्त जल पीने से मिनीमाता रोग होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। पारा से कौन सा रोग होता है? मिनीमाता। एस्बेस्टस के रेशों से युक्त जल के सेवन करने से एस्बेस्टोसिस नामक जानलेवा रोग भी हो सकता है, होता है। नदियों में जल प्रदूषक की माप ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से करते हैं, इसका पता। ध्वनि प्रदूषक, वातावरण में चारों ओर फैली अनिच्छित या अवांछनीय ध्वनि को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। आप देखिए कि आप लोग कभी गाना सुन रहे हैं तो उसे तो आप लोग बड़े आनंद लेकर सुनते हैं, लेकिन आप देखिए कि आपके सामने अगर इतना तेज साउंड कर दिया जाए कि आपको तकलीफ होने लगे, उसे ही ध्वनि प्रदूषण कह देते हैं। ध्वनि प्रदूषण के शोर स्रोत, ध्वनि प्रदूषण के स्रोत ऊंची आवाज या शोर है, चाहे वह किसी प्रकार का उत्पन्न हो। पराध्वनिक जेट ओजोन परत को पतला करके प्रदूषक पैदा प्रदूषण पैदा करता है। और जब आप देखते होंगे कि जेट आपके ऊपर से कोई गुजरता है तो आपने देखा कितनी आवाज करता है। मृदा प्रदूषण, भूमि का विकृत रूप मृदा प्रदूषण कहलाता है। मृदा प्रदूषण अम्लीय वर्षा हो गया, खानों से प्राप्त जल, उर्वरकों व कीटनाशक रसायन का अत्यधिक प्रयोग, कूड़ा करकट, औद्योगिक अपशिष्ट, खुले खेतों में मल विसर्जन आदि मृदा प्रदूषण के कारण है। नाभिकीय प्रदूषण, यह प्रदूषक रेडियो एक्टिव किरणों से उत्पन्न होता है। रेडियो एक्टिव प्रदूषण के निम्न स्रोत हैं। चिकित्सा में उपयोग होने वाली किरणों से प्राप्त प्रदूषित, परमाणु भट्टियों में प्रयुक्त होने वाले ईंधन से उत्पन्न प्रदूषण, नाभिकीय शस्त्रों के उपयोग से उत्पन्न प्रदूषण, परमाणु बिजली घरों से निकलने वाला अवशिष्ट पदार्थों से उत्पन्न प्रदूषण, शोध कार्यों में प्रयुक्त रेडियोधर्मी पदार्थों से उत्पन्न प्रदूषण, सूर्य की पराबैंगनी किरणों से उत्पन्न प्रदूषण। अमेरिका अमेरिका में 28 मार्च उन्नीस सौ उन्यासी में को थ्री माइल आइलैंड रिएक्टर में भीषण दुर्घटना हुई थी। रिएक्टर में होने वाली दुर्घटनाओं में सबसे अधिक हानिकारक भीषण दुर्घटना 26 अप्रैल 1986 को यूक्रेन के चेरनोबिल स्थित एक रिएक्टर में घटी थी, जिसमें एक रिएक्टर इकाई की छत गल गई थी।
प्रदूषकों की दीर्घकालिक प्रभाव, कार्बन मोनोऑक्साइड लीवर और किडनी की क्षति होती है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड से कैंसर, धूलकण से श्वास संबंधी रोग, सीसा से केंद्रीय नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है, दुष्प्रभावित प्रभावित। अब बात करते हैं प्राणी विज्ञान की। प्राणी विज्ञान इसके अंतर्गत जंतुओं तथा उनके कार्यकलापों का अध्ययन करते हैं। जंतु जगत का वर्गीकरण, संसार के समस्त जंतु जगत दो उपजगत में विभक्त किए गए हैं, एक कोशिकीय प्राणी, बहुकोशिकीय प्राणी। एक कोशिकीय प्राणी एक ही संघ प्रोटोजोआ में रखे गए, जबकि बहुकोशिकीय प्राणियों में नौ संघों में विभाजित किया गया। स्टोरर व यूसिंजर के अनुसार जंतुओं का वर्गीकरण देखें तो संघ प्रोटोजोआ, इसके प्रमुख लक्षण देखें तो इसका शरीर केवल एक कोशीय होता है। इनके द्रव जीव द्रव में एक या अनेक केंद्रक पाए जाते हैं। पिछलन पदावों, उपक्षमों या कक्षाओं के द्वारा होता है। स्वतंत्र जीवी एवं परजीवी दोनों प्रकार के होते हैं। सभी जैविक क्रियाएं भोजन, पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, जनन एक कोशीय शरीर के अंदर होता है। श्वसन एवं उत्सर्जन कोशिका की सतह से विसरण के द्वारा होता है। प्रोटोजोआ एंट अमीबा हिस्टोलिटिका का संक्रमण मनुष्य में 30 से 40 वर्षों के लिए बना होता है। संघ पौरी पोरीफेरा, इसमें इस संघ के सभी जंतु खारे जल में पाए जाते हैं। प्रमुख लक्षण ये बहुकोशिकीय जंतु हैं, परंतु कोशिकाएं नियमित ऊतकों का निर्माण नहीं करती हैं। शरीर पर असंख्य छिद्र पाए जाते हैं। शरीर में ही में एक गुहा पाई जाती है जिसे स्पंज गुहा कहते हैं। उदाहरण के लिए साइकन, मायोनिया स्पंज। तो इन्हें भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है कि। फिर आप देखेंगे संघ सेल सेलेंट्रेटा, ये इसके प्रमुख प्राणी जगी जलीय द्विस्तरीय होता है। मुख्य मुख्य चारों ओर कुछ धागे की तरह संरचनाएं पाई जाती हैं जो भोजन आदि पकड़ने में मदद करती हैं। हाइड्रा, जेलीफिश, सी एनीमोन, मूगा। संघ प्लेटी हेलमिन्थिस, इसके प्रमुख लक्षण देखें तीन स्तरीय शरीर परंतु देह गुरा देह गुहा नहीं होता है। पृष्ठ आधार तल के से चपटा शरीर, पाचन तंत्र विकसित नहीं होता है। उत्सर्जन फ्लेम कोशिकाओं का द्वारा होता है। कंगाल, श्वसन अंग, परिवहन अंग आदि नहीं होते हैं। उभयलिंगी जंतु, इसमें आप देखिए उदाहरण में प्लेनेरिया, लीवर फ्लू, फीताकृमि। फिर आप देखेंगे संघ एस्किल संघ एस्केल्मिन्थीज, इसके प्रमुख लक्षण देखें तो लंबे बेलनाकार अखंडित कृमि, शरीर दो पास सम्मित त्रिस्तरीय, आहार नाल स्पष्ट होती है जिसमें मुख हो तथा गुदा दोनों ही होते हैं। परिवहन अंग और श्वसन अंग नहीं होते हैं, परंतु तंत्रिका तंत्र विकसित होती है। उत्सर्जन प्रोटोनफीडिया द्वारा होता है। एकलिंगी होते हैं। उदाहरण के गोल कृमि जैसे एस्केरिस, थ्रेडवर्म, वुचरेरिया, इसके द्वारा फलेरिया होता है। एंटोरोबियस, पिनवर्म, थ्रेडवर्म मुख्यतः छोटे बच, छोटे बच्चों की गुदा में पाए जाते हैं। इससे बच्चों को काफ़ी चुनचुनाहट होती है, भूख कम लगती है, उल्टियाँ भी होती हैं। कुछ बच्चे रात में बिस्तर पर पेशाब भी कर देते हैं इसके कारण।
संघ एनिलिडा, शरीर लंबा पतला द्विपाद सममित व खंडों में बटा हुआ होता है। विचलन मुख्यतः काइटिन से के बने सीटी द्वारा सीटी द्वारा होता है। आहार नाल पूर्णतः विकसित होती है। श्वसन प्रक्रिया त्वचा के द्वारा, कुछ जंतुओं में क्लोम के द्वारा होता है। रुधिर लाल होता है। तंत्रिका तंत्र साधारण होता है। उत्सर्जी अंग वृक्क के रूप में होता है। एकलिंगी उभयलिंगी दोनों प्रकार के होते हैं। केंचुआ, जोंक, नीरिस। केंचुए में चार जोड़ी हृदय होते हैं, नेत्र नहीं होते हैं। इसके जीव द्रव में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है। फिर आप देखेंगे संघ आर्थ्रोपोडा, इसके प्रमुख लक्षण देखें तो शरीर तीन भागों में विभक्त होता है, सिर, वक्ष, उदर। इसके पाद संधि युक्त होते हैं। रुधिर परिसंचारी तंत्र खुले प्रकार का होता है। इसमें इनकी देह गुहा हीमोसील कहलाती है। टेकिया गिल्स, बुक लंग्स सामान्यतः सत, सामान्य सतह आदि श्वसन अंग है। यह प्राय एकलिंगी होते हैं एवं निषेचन शरीर के अंदर होता है। उदाहरण के लिए तिनचिल्टा हो गया, झींगा मछली हो गया, केकड़ा हो गया, खटमल हो गया, मक्खी हो गया, मच्छर, मधुमक्खी, टिड्डी। कीटों में छह पाद व चार पंख होते हैं। कॉकरोच के हृदय में आप देखिए कि तेरह कक्ष होते हैं। चींटी एक सामाजिक जंतु है जो श्रम विभाजन प्रदर्शित करती है। दीमक भी एक सामाजिक कीट है जो नेवर में रहता है। संघ इकाई नोडमेटा, इसके प्रमुख लक्षण देखें अगर तो आप इस संघ के सभी जंतु समुद्री होते हैं। जल संवहन तंत्र पाया जाता है। विचलन भोजन ग्रहण कर, करने हेतु नाल पाद होते हैं जो संवेदी अंग का कार्य करते हैं। तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क विकसित नहीं होता है। पुनरुत्पादन की विशेष क्षमता होती है। उदाहरण के लिए jelly fish, shell fish, crayfish, silver fish, kettle fish, star fish, hag fish, razor fish, brittle star आदि। अस्तु लालटेन का कार्य भोजन को चबाना यह समुद्री अर्चिन में पाई जाती है। संघ मोलस्का, इसके मुख्य लक्षण देखें तो आप शरीर तीन भागों में विभक्त होता है, सिर, अंतरांग, पाद। इसमें श्वसन गिल्स या टेनिडिया द्वारा विकसित होता है। इसमें कवच सदैव उपस्थित रहता है। आहार लाल आहार नाल पूर्ण विकसित होता है। रंग रक्त रंगहीन होता है। उत्सर्जन वृक्कों के द्वारा होता है। उदाहरण घोंघा, सीपी आदि। ये मोलस्का प्रचलित नाम सीपिया, कोड़ी, डोरिस, समुद्री नींबू, ऑक्टोपस, श्रृंगमीन, एफ्लिसिया, समुद्री खरगोश, कुंडलिनी, उद्यान घोंघा, सीपिया, कटकफिश। संघ कॉर्डेटा, प्रमुख लक्षण इसके देखें तो नोटोकॉर्ड उपस्थित होता है। इसमें क्लोम छिद्र अवश्य पाए जाते हैं। इनमें नालदार तंत्रिका रज्जु अवश्य पाया जाता है। कॉर्डेटा में वर्गीकरण के अनुसार तेरह वर्ग होते हैं।
संघ कॉर्डेटा के कुछ प्रमुख वर्ग, जिसमें मत्स्य वर्ग, इसमें प्रमुख लक्षण ये सभी असमतापी जंतु हैं। इनका हृदय द्विवेश्मी होता है, ये केवल अशुद्ध रक्त ही पंप करता है। और इसमें श्वसन क्रिया के लिए क्लोम पाए जाते हैं जो जल में विलीन ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। कुछ मछलियों में कंकाल उपस्थि का बना होता है, जिसमें यानी उनमें हड्डियां नहीं पाई जाती हैं, जैसे शार्क, स्कोलियोडन। उदाहरण रोहू, कतला, समुद्री घोड़ा। मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग में होने वाली कीट भक्षी मछली गैम्बूसिया है। और एम्फिया वर्ग के, एम्फीबिया वर्ग के ये सभी प्राणी उभयचर होते हैं, ये असमतापी होते हैं। श्वसन क्लोमों, त्वचा और फेफड़ों द्वारा होता है। हृदय तीन विस्मी होते हैं, दो अलिंद और एक निलय। उदाहरण के लिए मेढक। मेढक की टरटराहट वास्तव में मिथुन के लिए पुकार होती है इसकी, ठीक है। और इस सरीसृप वर्ग, इसके प्रमुख वास्तविक स्थलीय कशेरुकी जंतु है, ये असमतापी जंतु है। दो जोड़ी पाद इसमें देखने को मिलेंगे आपको, गिनने मत लग जाना। कंकाल पूर्णता अस्थिल होता है, श्वसन फेफड़ों के द्वारा होता है। इनके अंडे कैल्शियम कार्बोनेट की बनी कवच से ढके रहते हैं। हृदय सामान्यतः त्रिकक्षीय होता है, लेकिन मगरमच्छ का हृदय चार कक्षीय है। छिपकली, सांप, घड़ियाल, कछुआ। मेसोजोइक युग को रेप्टाइल का युग कहते हैं। डायनासोर इसी युग का है। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प नागराज है, किंग कोबरा, जिसका भोजन मुख्य रूप से अन्य सर्प होते हैं। फिर आप देखेंगे हेलो डरमा विश्व की एकमात्र जहरीली छिपकली है। समुद्री सांप जिसे हाइड्रोफिश कहते हैं, संसार का सबसे जहरीला सांप है। मैबुइया बिल बनाने वाली छिपकली होती है। इसका प्रचलित नाम स्कंक है। सांपों की विष ग्रंथियां स्तनधारियों की वसा तेल ग्रंथियों के सादृश्य होती हैं। पक्षी वर्ग प्रमुख लक्षण अगर इसका देखने तो इसका अगला पाद उड़ने के लिए पंखों के में रूपांतरित होते हैं। इसके हृदय चार वेशमी होते हैं, दो अलिंद और दो निलय। ये समतापी मापी होते हैं, समतापी होते हैं और इनका श्वसन अंग फेफड़ा है, मूत्राशय अनुपस्थित रहता है। शब्दिनी पक्षी में वाक्य अंत है, उदाहरण के लिए कुआ, मुआ, चिड़िया, मोर, चिड़िया, तोता। तीव्रतम पक्षी अवाबिल है। उड़ ना सकने वाला पक्षी कीवी और एमू है। सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग है। सबसे छोटा पक्षी हम्मिंगबर्ड है। आर्कियो आर्कियोप्टेरिक्स है जुरेसिक युग का सर्व पुरातन पक्षी है, जो सरीसृप तथा पक्षियों के बीच एक योजक कड़ी है, ठीक है। पेंगुइन चिड़िया अंटार्कटिका में पाई जाती है। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर अलीपुर कोलकाता। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर क्रूजर नेशनल पार्क दक्षिण अफ्रीका में। अब बात करते हैं स्तन वर्ग, स्तनी वर्ग। त्वचा पर सफेद ग्रंथियां और तेल ग्रंथियां पाई जाती हैं। ये जन सभी जंतु उच्च तापी और नियत तापी होते हैं। इनका हृदय चार विस्मी का होता है। इसमें दांत जीवन में दो बार निकलते हैं, इसलिए इन्हें द्विवारदंती कहते हैं। इनके लाल हृदय कणिकाओं में केंद्रक नहीं होता है, केवल ऊंट और लामा को छोड़कर। बाह्यकर्ण उपस्थित रहता है इसमें। वर्ग स्तनीय तीन उपवर्गों में बांटा गया। प्रोटोथीरिया अंडे देते हैं, उदाहरण एकिडना।
प्लेटिपस। मेटाथीरिया अब परिपक्व बच्चों को जन्म देते हैं जो मार्सुपियल नामक थैली में विकसित होने, जैसे कंगारू हो गया। यूथेर यूथेरिया पूर्ण विकसित शिशुओं को जन्म दे लेता है, जैसे मनुष्य हो गया। स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान बकरी का होता है, औसतन आप देखेंगे उनतालीस डिग्री सेल्सियस। डक बिल्ड प्लेटिपस एकमात्र विषैला स्तनीय है। समुद्री हेल में लिम्ब फ्लिपर में परिष्कृत होते हैं। जंतु ऊतक, जंतुओं के शरीर में शरीर में पाए जाने वाले ऊतकों को हम निम्न श्रेणियों में बांटते हैं। उपकला ऊतक, ये ऊतक जंतु की बाहरी, भीतरी या स्वतंत्र सतहों पर पाए जाते हैं और इसमें रुधिर कोशिकाएं कोशिकाओं का अभाव होता है, जिसके कारण इस ऊतक की कोशिकाओं का पोषण विसरण के माध्यम से लसिका द्वारा होता है। और यह शरीर के महत्वपूर्ण अंगों में पाया जाता है, जैसे त्वचा की बाह्य सतह, हृदय, फेफड़ा, वृक्क के चारों ओर तथा यकृत एवं जनन ग्रंथियों की दीवार आदि। यह ऊतक शरीर के अतरंगों की चोट से बचाता है, उन्हें नम बनाए रखता है। संयोजी ऊतक, यह ऊतक शरीर के सभी अन्य ऊतकों तथा अंगों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। तरल संयोजी ऊतक जैसे रक्त और लसिका संवहन के कार्य में भी सहायक होता है। यह ऊतक शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करता है और मृत कोशिकाओं को नष्ट करके मृत ऊतकों एवं कोशिकाओं की पूर्ति करता है। नाभिरज्जु भ्रूण संयोजी ऊतक है। प्राणियों में एडिपोसाइट संयोजी ऊतक में वसा संग्रहित होता है। पेशी ऊतक भी आप लोगों ने सुना होगा। पेशी ऊतक आप देखेंगे तो ऐसे संकुचनशील ऊतक के नाम से भी जानते हैं इसे। और शरीर के सभी पेशियां इसी ऊतक से मिलकर बनी होती हैं। पेशी ऊतक तीन प्रकार की होती है। अरेखित, यह पेशी ऊतक उन अंगों की दीवारों पर पाया जाता है जो अनैच्छिक रूप से गति करते हैं, जैसे आहार नाल, मलाशय, मूत्राशय, रक्त वाहिनियां आदि। अरेखित पेशियां उन सभी अंगों की गतियों को नियंत्रित करता है जो स्वयं में गति करते हैं। रैखिक, रेखित ये पेशियां शरीर के उन भागों में पाई जाती हैं जो इच्छा अनुसार गति करती हैं। फिर इन पेशियों के एक या दो सिरे रूपांतरित होकर टेंडन के रूप में अस्थियों से जुड़े होते हैं। हृदय, हृदय पेशी, ये पेशियां केवल हृदय की दीवारों से पाई जाती हैं। हृदय की गति इन्हीं पेशियों के कारण होती है जो बिना रुके जीवन पर्यंत गति करते हैं। संरचना की दृष्टि से यह रेखित पेशी ऊतक से मिलती जुलती है। मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या छह सौ उनतालीस है। कितनी? छह सौ उनतालीस। मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशियां ग्लूटियस मैक्सिमस कूल्हा की मांसी है पेशी है। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी स्टेफिडियस है। तंत्रिका ऊतक, और इसे चेतना ऊतक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? चेतना ऊतक भी कहते हैं। और जीवों की तंत्रिका तंत्र इन्हीं ऊतकों का बना होता है। यह दो विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं का बना होता है, एक तो तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन्स और न्यूरोगिला। और यह ऊतक शरीर में होने वाली सभी अनैच्छिक और ऐच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। न्यूर न्यूरोग्लिया कोशिका मस्तिष्क की गुहा को अस्तित्व आस्तरित करती है। जन्म के बाद मानव मानव के तंत्रिका ऊतक में कोशिका विभाजन नहीं होता है। मानव रक्त को भी जान लीजिए, ब्लड।
रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात परसेंट होती है। एक रक्त रक्त एक क्षारीय विलयन है जिसका पीएच मान आप सभी जानते हैं कि सात पॉइंट सात दशमलव चार है। एक वयस्क मनुष्य में औसतन पाँच से छः लीटर रक्त होता है। महिलाओं में पुरुषों की तुलना में एक एक बटे दो लीटर का रक्त कम होता है। रक्त दो प्रकार के पदार्थों से बनता है, एक तो प्लाज्मा, रुधिराणु। प्लाज्मा की बात करें तो रक्त का जीवित तरल भाग होता है। यह रक्त का लगभग आप देखें साठ परसेंट भाग प्लाज्मा होता है। इसका नब्बे परसेंट भाग जल और सात परसेंट प्रोटीन, जीरो दशमलव नौ लवण और जीरो दशमलव एक ग्लूकोज होता है। शेष पदार्थ बहुत कम मात्रा में होता है। क्या होता है? बहुत कम मात्रा में होता है। प्लाज्मा के कार्य की बात करें तो पचे भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन प्लाज्मा के द्वारा ही होता है। सीरम, जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन निकाल दिया जाता है तो शेष प्लाज्मा को सीरम कहते हैं। जब प्लाज्मा में से एक प्रोटीन है जिसका नाम है फाइब्रिनोजेन, इसे निकाल देंगे तो शेष जो प्लाज्मा बचेगा ना तो उसे से, सेरम कहते हैं। रुधि रुधिराणु या रक्त का शेष चालीस परसेंट भाग होता है, इसे तीन भागों में बांटते हैं। लाल रक्त कण का आरबीसी, श्वेत रक्त कण का डब्ल्यूबीसी, रक्त बिंबाणु ब्लेड प्लेट्स प्लेलेट प्लेलेट्स आप लोगों ने सुनी होंगे। प्लेट कभी कम हो गई हैं जब आपको मलेरिया हो जाता है तो उस समय आप लोगों ने सुना होगा। रक्त की बात करें लाल रक्त की, तो इसे रेड ब्लड कॉर्पो कॉर्पोसल्स कहते हैं और एरिथ्रोसाइट भी कहते हैं इसे। स्तनधारियों के लाल रक्त कण उभयतल होते हैं, इसमें केंद्रक नहीं होता है। अपवाद ऊंट और लामा को नामक इस तरह स्तनधारी को छोड़कर इसमें क्योंकि केंद्रक पाए जाते हैं। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। Protein, iron, vitamin B twelve, folic अम्ल आरबीसी के निर्माण में सहायक होते हैं। भ्रूण अवस्था में इसका निर्माण यकृत और पीला पीलिया में होता है। इसका जीवन काल बीस से एक सौ बीस दिन का होता है। इसकी यकृत मिट्टी यकृत और पीलिया दोनों में होती है, इसलिए यकृत और पीला को आरबी पीलिया को आरबीसी का कब्र कहते हैं। इसमें हीमोग्लोबिन भी होता है जिसमें हीम नामक रंजन होता है। इसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। ग्लोबिन लोहे युक्त प्रोटीन है जो ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड से, के, से सहयोग करने में की क्षमता रखता है। हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लोहे यौगिक हेमेटिन है। और आरबीसी के प्रमुख कार्य की बात करें तो शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन पहुंचाना, कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना। हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होने पर रक्त क्षीणता रोग होता है, एनीमिया। सोते वक्त आरबीसी पाँच परसेंट कम हो जाता है, जो लगभग आप देखेंगे बयालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर होते हैं। उनके उनकी आरबीसी में तीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है। आरबीसी की संख्या हीमोसाइटोमीटर से ज्ञात होती है। ये भी कई बार पूछ लेता है कि आरबीसी की संख्या किससे ज्ञात होती है, तो हीमोसाइटोमीटर से। थैलीसीमिया रोग में लाल रुधिराणु नहीं बनते हैं। श्वेत रक्त कणिका व्हाइट ब्लड कॉर्पो कॉर्पसल्स और इसे लिक्यूसाइट कहते हैं। आकार और रचना में यह अमीबा के समान आकार होता है। इसका केंद्रक रहता है। इसका निर्माण अस्थि मज्जा और लिम्फ नोड, कभी-कभी यकृत एवं पीलिया में भी होता है। इसकी जीवन काल दो से चार दिन का होता है। इसकी मृत्यु रक्त में ही हो जाती है। इसका मुख्य कार्य शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना है। डब्ल्यूबीसी का सबसे अधिक भाग साठ से सत्तर परसेंट न्यूट्रोफिल्स कणिकाओं का बना होता है। न्यूट्रोफिल्स कणिकाएं रोगाणुओं और जीवाणुओं का भक्षण करती हैं। रक्त बिंबाणु यह केवल मनुष्य एवं अन्य जी स्तनधारियों के रक्त में पाया जाता है। इसमें केंद्रक नहीं होता है। इसका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। इसका जीवन काल तीन से पाँच दिन का होता है। इसकी मृत्यु पीलिया में होती है। इसका मुख्य कार्य रक्त के धक्का बनाने में मदद करता है। डेंगू ज्वर के कारण मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। और इसके लिए आप लोगों को एक और बता देता हूँ अच्छी बात, आप लोगों ने ग्लो सुना है तो इसे मुझे लगता है कि अगर इससे काफ़ी एक तरह से आप कहिए कि वो बढ़ता है, प्लेटलेट्स की संख्या काउंटिंग बड़ी जल्दी बढ़ती है। बकरी के दूध हो गया, समझ रहे। शरीर के ताप को नियंत्रित और शरीर को रोगों में रक, से रक्षा करता है रक्त। शरीर के वातावरण को स्थायी बनाए रखना, घावों को भरना, ये भी रक्त का काम है। रक्त का धक्का बनाना, O two C O two, पचा हुआ भोजन, उत्सर्जी पदार्थ, हार्मोन का संवहन करना, ये भी आप देखिए कि आपका रक्त का काम है। लैंगिक लैंगिक वरण में सहायता करना, अंगों में सहयोग स्थापित करना, रक्त का धक्का बनना, रक्त के धक्का बनने के दौरान होने वाली तीन महत्वपूर्ण क्रियाएं थ्रोम्बोप्लास्टिन प्लस प्रो प्रोथ्रो थ्रोम्बिन और प्लस कैल्शियम थ्रोम्बिन और थ्रोम्बिन प्लस फाइब्रिनोजेन फेब्रिन और फेब्रिन प्लस रक्त रुधिराणु और रक्त का थक्का। रुधिर प्लाज्मा के प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजेन का निर्माण यकृत में विटामिन के की सहायता से होता है। विटामिन के रक्त के धक्का बनाने में सहायक होता है। सामान्यतः रक्त का धक्का दो से पाँच मिनट में बन जाता है। रक्त के धक्का बनने के लिए अनिवार्य प्रोटीन फाइब्रिनोजन है। आप लोग धक्का कहने का मतलब है कि आपने देखा होगा कि जब खून निकलने लगता है, कट जाए, कहीं घाव लग जाए तो वहां वो बंद हो जाता है। ठीक है, मनुष्य के रक्त वर्ग की बात करें तो इस रक्त की खोज, रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सन उन्नीस सौ में की थी और इसके लिए उन्हें सन उन्नीस सौ तीस में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था, तो इनको याद रखिएगा। मनुष्य के रक्तों की भिन्नता का मुख्य कारण लाल रक्त कण में पाई जाने वाली ग्लाइकोप्रोटीन, जिसे एंटीजन कहते हैं। एंटीजन दो प्रकार के होते हैं, एक तो antigen A, antigen B. Antigen glycoprotein की उपस्थिति के आधार पर मनुष्य के में चार प्रकार के रुधिर वर्ग होते हैं, जिसमें एंटीजन ए होता है रुधिर वर्ग ए कहलाता है, जिसमें एंटीजन बी होता है इसमें रुधिर वर्ग बी होता है, जिसमें एंटीजन ए और बी होता है रुधिर वर्ग ए बी होता है, जिसमें दोनों में से कोई एंटीजन नहीं होता है रुधिर वर्ग ओ में आता है। रुधिर के रुधिर के चारों वर्गों के लिए सात एंटीबॉडी का वितरण। रुधिर वर्ग एंटीजन लाल रुधिर कणिकाओं में, एंटीबॉडी प्लाज्मा में, ए केवल ए, बी इसमें, बी में केवल बी और केवल ए, ए बी में ए बी दोनों कोई नहीं, और बी में आप देखें कोई आपका एंटीजन नहीं रहेगा, एंटीबॉडी दोनों रहेंगे ए बी। ठीक है, किसी एंटीजन की अनुपस्थिति में एक विपरीत प्रकार की प्रोटीन रुधिर प्लाज्मा में पाई जाती है, इसको एंटीबॉडी कहते हैं। यह दो प्रकार की एंटीबॉडी एन और एंटीबॉडी बी। रक्त का आधान एंटीजन ए और एंटीबॉडी ए, एंटीजन बी और एंटीबॉडी बी एक साथ नहीं रख सकते हैं, और इससे ऐसा होने पर ये आपस में मिलकर अत्यधिक चिपके चिपके हो जाते हैं, इससे रक्त नष्ट हो जाता है, इसे रक्त का अभिश्लेषण कहते हैं। और अतः रक्त आदान में एंटीजन और एंटीबॉडी ऐसा तालमेल करना चाहिए जिससे रक्त का अभिश्लेषण ना हो सके। रक्त समूह ओ को सर्वदाता कहते हैं। रक्त समूह कहते हैं कि इसके कोई एंटीजन नहीं होता है, और रक्त समूह ए बी को सर्वग्राहता रक्त समूह कहते हैं क्योंकि इसमें कोई एंटीबॉडी नहीं होता। ओ का कहने का मतलब है कि जो ब्लड ग्रुप ओ है ना, इस ये किसी को भी दान दे सकता है, सर्वदाता है। और ए बी ऐसा है कि किसी से भी ले सकता है, ए से ले सकता है, बी से ले सकता है और ओ से ले सकता है। ठीक है, आर एच फैक्टर भी आप लोगों ने सुना होगा तत्व। सन 1940 में लैंड स्टीनर और वीनर ने रुधिर में एक अन्य प्रकार के एंटीजन का पता लगाया। उन्होंने रीसस बंदर में इस तथ्य का पता लगाया, इसलिए इसे आर एच फैक्टर कहते हैं। जिस व्यक्तियों के रक्त में यह पाया जाता है उनका रक्त एच आर एच सहित पॉजिटिव कहलाता है, और जिनमें नहीं पाया जाता है उनका रक्त आर एच माइनस यानी कि निगेटिव कहलाता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्या रखिएगा, इन्हें भी याद रखिएगा। रक्त आदान के समय आर एच फैक्टर की भी जांच होती है। आर एच फैक्टर को आर एच फैक्टर प्लस और आर एच फैक्टर माइनस को आर एच फैक्टर माइनस रक्त ही दिया जाता है। यदि आर एच फैक्टर प्लस रक्त वर्ग का रक्त आर एच माइनस वाले को रक्त वाले व्यक्ति को दिया जाता है तो प्रथम बार कम मात्रा होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, किंतु जब दूसरी बार इस प्रकार रक्तदान किया जाता है तो अभिश्लेषण के कारण आर एच वाले व्यक्ति की डेथ भी हो सकती है। एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटिलिस, यदि पिता का रक्त आर एच प्लस है और माता का रक्त आर एच माइनस है तो जन्म लेने वाले शिशु की जन्म से पहले गर्भावस्था में ज, या जन्म के तुरंत बाद मृत्यु हो जाती है। ऐसा प्रथम संतान के बाद ही संतान होने पर होता है। ठीक है, तो माता पिता के रक्त सम माता पिता के रक्त समूह के आधार पर बच्चों के संभावित रक्त समूह, माता पिता के रक्त समूह, बच्चों में संभावित रक्त समूह, बच्चों में असंभावित रक्त समूह। ओ ओ अगर माता का भी हो पिता का भी ओ है तो ओ होगा, इसमें A B A B A B नहीं होगा। ए ओ अगर आप सोचिए माता का है, ए आपके पिता का है तो ओ ए होगा बच्चे में, बी ए बी ए बी नहीं होगा। ओ बी अगर है दोनों का तो ओ बी होगा।
और ए बी नहीं होगा। ओ माता का है और पिता का ए बी है तो ए भी हो सकता है, ओ ए भी कभी नहीं हो सकता है। अगर दोनों का ए है तो ए भी हो सकता है बच्चे में, ओ भी हो सकता है, लेकिन बी ए ए भी नहीं होगा। ए अगर माता का है, बी पिता का है तो इसमें हो सकता है ओ भी हो सकता है, ए भी हो सकता है, बी हो सकता है और ए भी हो सकता है। ठीक है, ए अगर माता का है, ए बी पिता का है तो ए हो सकता है, बी हो सकता है, ए भी हो सकता है, ओ नहीं होगा। लेकिन अगर बी पिता का है, बी माता का है तो बी ओ हो सकता है बच्चे में, ए बी ए या ए बी नहीं होगा। बी अगर माता का है, ए बी पिता का है तो ए भी हो सकता है, बी हो सकता है, ए भी हो सकता है, लेकिन ओ नहीं हो सकता है। ए बी अगर माता का है, ए बी पिता का है तो ए भी हो सकता है, बी हो सकता है, ए भी हो सकता है, ओ नहीं होगा। ठीक है, ये बच्चे के ब्लड ग्रुप की बात हो रही है। अब हम लोग बात करते हैं मानव शरीर के जो तंत्र हैं उन पर बात कर लेते हैं। हमारे शरीर में भी आप देखते हैं कि तंत्र हैं। इसमें पाचन तंत्र सबसे पहले बात करते हैं। भोजन को, भोजन के पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया पांच अवस्थाओं से गुजरता है और इसमें अंतर्ग्रहण, फिर पाचन, फिर अवशोषण, फिर आप देखेंगे स्वांगीकरण, फिर आगे आप देखेंगे मल परित्याग। आप देखते हैं कि आप खाने से शुरू करते हो निकालने तक रहता है। अंतर्ग्रहण की बात करें तो भोजन को मुख में लेना अंतर्ग्रहण कहलाता है। पाचन की बात करें तो मनुष्य में भोजन का पाचन मुख से प्रारंभ होता है और यह छोटी आंत तक जारी रहता है। और मुख में स्थित लार ग्रंथियों से निकलने वाला एंजाइम टायलिन भोजन में उपस्थित मंड को माल्टोज शर्करा में अपघटित कर देता है। फिर माल्टेज नामक एंजाइम एंजाइम माल्टोज शर्करा को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है और लाइसोजाइम नामक एंजाइम भोजन में उपस्थित हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। और इसके अतिरिक्त लार में उपस्थित शेष पदार्थ बफर कार्य करते हैं और इसके बाद भोजन आमाशय में पहुंचता है। आमाशय में अगर हम लोग पाचन देखें तो आमाशय में भोजन लगभग चार घंटे तक रहता है और भोजन भोजन के आमाशय में पहुंचने पर पाइलोरिक पाइलोरिक ग्रंथियों से जठर रस जठर रस निकलता है। यह हल्के पीले रंग का अम्लीय द्रव होता है और आमाशय की ऑक्स ऑक्सेंटिक कोशिकाओं से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निकलता है जो भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को नष्ट कर देता है और तथा एंजाइम की क्रिया को तीव्र कर देता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भोजन के माध्यम को अम्लीय बना देता है और जिससे लार की टाइलिन लार की टाइल टाइलिंग की क्रिया समाप्त हो जाती है। आमाशय में निकलने वाले जठर रस में एंजाइम होते हैं पेप्सिन और रेनिन। पेप्सिन प्रोटीन को खंडित कर सरल पदार्थों में पेप्टोन्स में परिवर्तित कर देता है और रेनिन दूध की घुली हुई प्रोटीन कैसी कैसिनोजेन का को ठोस प्रोटीन कैल्शियम पैराकैसिनेट में के रूप में बदल देता है। यहाँ आप आमाशय आमाशय में पाचन देख लिया। फिर आप देखेंगे पक्वाशय में पाचन, तो भोजन को पक्वाशय में पहुंचने पहुंचते ही सर्वप्रथम इसमें यकृत से निकलने वाले पित्तरस वाइल जूस आकर मिलता है। और पित्तरस क्षारीय होता है, यह भोजन को अम्लीय से क्षारीय बना देता है। यह अग्नाशय से अग्नाशय रस आकर भोजन में मिलता है। इसमें तीन प्रकार के एंजाइम होते हैं। पेप्सिन यह प्रोटीन एवं पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड्स तथा अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है। एमाइलेज यह मांड को घुलनशील शर्करा में परिवर्तित करता है। लाइपेज यह एमल्सीफाइड वसाओं को ग्लिसरीन तथा फैटी एसिड एसिड में परिवर्तित करता है। फिर आप देखेंगे छोटी आंत में पाचन, यहाँ भोजन के पाचन की क्रिया पूर्ण होती है एवं पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है। छोटी आंत की दीवारों से आंतरिक आंतरिक रस निकलता है। इसमें निम्न एंजाइम होते हैं। एरेप्सिन शेष प्रोटीन और पेप्टोन को अम्ल अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है। माल्टेज यह माल्टोज को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। सुक्रोज सुक्रेज या सुक्रोज को ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज में परिवर्तित करता है। लैक्टेज यह लैक्टोज को ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज में परिवर्तित करता है। लाइपेज यह इमल्सीकरण वसाओं को ग्लिसरीन तथा फैटी एसिड में परिवर्तित करता है। या आंतरिक रस क्षारीय होता है और स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग दो लीटर आंतरिक रस स्रावित होता है। मनुष्य या किसी भी कशेरुकी की जंतु की आहार नाली नाल एक लंबी कुंडलित नालिका होती है जो मुख से शुरू होकर गुदा में अब देखिए में समाप्त हो जाती है। मुख गुहा आहार नाल का पहला भाग होता है। मुख गुहा में जीभ, दांत एवं तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। जीभ तो मुख गुहा के फर्श पर स्थित एक मोटी एवं मास, मांसल रचना होती है। जीभ के ऊपर सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें स्वाद कलियां कहते हैं और इन्हीं स्वाद कलियों द्वारा मनुष्य को भोजन के विभिन्न स्वादों जैसे मीठा, कड़वा, खट्टा आदि का ज्ञान भी होता है। जीभ के अग्र भाग में से मीठे का स्वाद मिलता है, पश्चिम भाग में कड़वे का स्वाद मिलता है और बगल के भाग से खट्टे का स्वाद आभास होता है। जीभ अपनी गति के द्वारा भोजन को निगलने में मदद करता है। फिर आप देख दांत देखते हैं। मुख गुहा के ऊपर तथा निचले दोनों जबड़ों में दांतों की एक एक पंक्ति पाई जाती है। मनुष्य के दांत गर्तदंती, द्वारदंती तथा विषय विषयदंती प्रकार के होते हैं। मनुष्य के एक जबड़े में सोलह दांत और कुल बत्तीस दांत होते हैं। जबड़े के प्रत्येक और दो कृंतक और एक रदनक और दो अग्र चर्वणक और तथा तीन चर्वणक आप देखेंगे दांत पाए जाते हैं। मनुष्य के दांत दो बार निकलते हैं। पहले शैशव अवस्था में बीस दांत निकलते हैं और जिन्हें दूध के दांत कहते हैं। वयस्क अवस्था में बत्तीस दांत होते हैं। यहाँ आप लोग मनुष्य का दांत देख सकते हैं। दांत सूत I two upon two, C one upon O, P M two upon two, M three upon three बराबर eight upon eight into eight two, सोलह सोलह बत्तीस। दांत के ऊपरी हिस्से या शिखर में एनामेल एनामेल का चमकीला स्तर पाया जाता है जो दांत को सुरक्षा प्रदान करती है। एनामेल मानव शरीर का सबसे कठोर भाग होता है। क्या होता है? सबसे कठोर भाग माना जाता है।
तो इन्हें भी याद रखिएगा, काश याद रखना चाहिए। लार ग्रंथियां, मनुष्य में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। पहली जोड़ी लार ग्रंथि जीवा के दोनों ओर एक एक की संख्या में उपस्थित होती है, जो सबलिंगुअल ग्लैंड्स के नाम से जानी जाती है। दूसरी जोड़ी लार ग्रंथियां निचले जबड़े के मध्य में मैक्सिल अस्थि के दोनों ओर एक एक संख्या में उपस्थित होती हैं, जब इन्हें सब मैक्सिलरी ग्लैंड्स कहते हैं। और तीसरी जोड़ी लार ग्रंथियां दोनों कानों के नीचे एक एक की संख्या में रहती हैं, इसे आप जो पेरोटाइड ग्लैंड्स के नाम से जानी जाती है। मनुष्य के लार में लगभग निन्यानवे परसेंट जल, शेष एक परसेंट एंजाइम होते हैं। लार में मुख्यतः दो एंजाइम पाए जाते हैं, एक तो टाइलिन और एक आप देखें लाइसोजाइम। फिर आप देखेंगे अवशोषण, पचे हुए भोजन का रुधिर में पहुंचना अवशोषण कहलाता है। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत की रचना ऊर्ध्व के द्वारा होता है। स्वांगीकरण, अवशोषित भोजन का शरीर के उपयोग में लाया जाना स्वांगीकरण कहलाता है। मल परित्याग, अपच भोजन बड़ी आंत में पहुंचता है जहां जीवाणु इसे मल में बदल देते हैं, जिसे गुदा द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, पाचन कार्य में भाग लेने वाले प्रमुख अंग हो गए, यकृत हो गया, लीवर। यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसका वजन लगभग आप देखेंगे एक दशमलव पाँच से दो केजी होता है। यकृत द्वारा ही पित्त स्रावित होता है और यह पित्त आंत में उपस्थित एंजाइम एंजाइम की क्रिया को तीव्र कर देता है। यकृत प्रोटीन के उपापचय में सक्रिय रूप से भाग लेता है और प्रोटीन विघटन के फलस्वरूप उत्पन्न विषैले अमोनियम को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। यकृत प्रोटीन की अधिकतम मात्रा को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देता है और कार्बोहाइड्रेट उपापचय के अंतर्गत यकृत रक्त के ग्लूकोज वाले भाग को ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर देता है और संचित पोषक तत्वों के रूप में यकृत कोशिका में संचित कर देता है। ग्लूकोज की आवश्यकता होने पर यकृत संचित ग्लाइकोजन को खंडित कर ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। इस प्रकार यह रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियमित बनाए रखता है। भोजन में वसा की कमी होने पर यकृत कार्बोहाइड्रेट का कुछ भाग को वसा में परिवर्तित कर देता है। फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का उत्पादन यकृत से ही होता है, जो रक्त के धक्का बनाने में मदद करता है। हेपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन यकृत के द्वारा ही होता है, जो शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है। मृत आरबीसी को नष्ट यकृत के द्वारा ही किया जाता है। यकृत थोड़ी मात्रा में लोहा और तांबा और विटामिन को संचित करके रखता है। शरीर के ताप को बनाए रखने में मदद भी करता है। भोजन में जहर देकर मारे गए व्यक्ति की मृत्यु के कारणों की जांच यकृत एक महत्वपूर्ण सुराग इसी से लगाते हैं। फिर आप देखते हैं पित्ताशय। इसमें आप देखेंगे पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली होती है जिसमें यकृत से निकलने वाला पित्त जमा होता है और पित्ताशय में पित्त पक्वाशय में पित्त नलिका के माध्यम से आता है।
और पित्त का पक्वाशय में गिरना पित्ती पित्तीवर्ती क्रिया द्वारा होता है। पित्त पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव है जिसका पीएच मान देखें तो सात दशमलव सात होता है। और पित्त में जल की मात्रा देखें तो पचासी परसेंट, पित्त वर्णक की मात्रा देखें तो बारह परसेंट होती है, ठीक है। और पित्त का मुख्य कार्य अगर देखें, इसके काम क्या होते हैं, यह भोजन के माध्यम को क्षारीय कर देता है और जिससे अग्नाशयी रस क्रिया कर सके, या भोजन में आए हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट कर देता है, या वसाओं का एमल्सीकरण करता है, यह आंत की क्रमांकुचन गतियों को बढ़ाता है जिससे भोजन में पाचक रस भली भांति मिल जाते हैं, या विटामिन के और वसाओं में घुले अन्य विटामिनों के अवशोषण में भी सहायक होता है। पित्त वाहिनी में अवरोध हो जाने पर यकृत कोशिकाएं रुधिर से बिलीरुबिन लेना बंद कर देते हैं, फलस्वरूप बिलीरुबिन संपूर्ण शरीर में फैल जाता है, इसे ही पीलिया कहते हैं आप लोग, पीलिया हो गया। फिर आपका अग्नाशय, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि माना जाता है इसे। यह एक साथ अंतःस्रावी, नलिका विहीन और बाह्य स्रावी यानी कि नलिका युक्त दोनों प्रकार की ग्रंथि है। ऐसे अग्नाशयी रस निकलता है जिसमें नौ दशमलव आठ परसेंट जल, शेष भाग में देखेंगे लवण और एंजाइम होते हैं। यह क्षारीय द्रव होता है जिसका पीएच मान देखें तो सात दशमलव पाँच से आठ दशमलव तीन होता है। इसमें तीनों प्रकार के मुख्य भोज्य पदार्थ यथा कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन को पचाने के लिए एंजाइम होते हैं, इसलिए इसे पूर्ण पाचक रस भी कहा जाता है। एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। फिर आप देखेंगे लैंगरहैंस की दीप, दीपिका, इसमें आप देखें कि यह अग्नाशय का ही एक भाग है। इसकी खोज लैंगरहैंस हैंस नामक चिकित्सा शास्त्री ने की थी। इसमें बीटा कोशिकाएं यानी कि बीटा सेल्स से इंसुलिन और अल्फा कोशिका से आप देखेंगे ग्लूकोन और गामा कोशिका से आप देखेंगे सोम-, सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन निकलते हैं। इंसुलिन या अग्नाशय की एक भाग लैंगरहैंस की दीपिका, दीपिका में बीटा कोशिकाओं द्वारा स्रावित होते हैं। इसकी खोज फ्रेडरिक बैंटिक एवं चार्ल्स बेस्ट ने सन उन्नीस सौ इक्कीस में की थी। उन्नीस सौ बाईस में पहली बार लियोनार्ड थॉम्पसन को कनाडा में इंसुलिन का इंजेक्शन दिया गया था। यह ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनने की क्रिया को नियंत्रित करता है। इंसुलिन के अल्प स्रावण से मधुमेह, डायबिटीज नामक रोग भी हो सक हो जाता है। रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ना मधुमेह कहलाता है। और आजकल भारत में देखिए सबसे ज़्यादा मरीज इस तरह के मिलेंगे। इंसुलिन के अतिस्रवण से हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग होता है, जिससे जनन संबंध, जनन क्षमता और दृष्टि ज्ञान कम होने लगता है। ग्लूकॉन यह ग्लाइकोजन को पुनः ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। सोमेटोस्टेटिन यह पॉलीपेप्टाइड हार्मोन होता है जो भोजन के स्वांगीकरण की अवधि को बढ़ाता है। किसको बढ़ाता है? भोजन के स्वांगीकरण की अवधि को बढ़ाता है।
पाचन का सारांश यहाँ देख लीजिए, एक ग्रंथि रस हो गया, ये एंजाइम भोज पदार्थ हो गया प्रतिक्रिया के बाद, लार, टाइलिन, मंड, माल्टोज, माल्टेज, माल्टोज, ग्लूकोज। जठर रस देखें तो pepsin, protein, peptones, rennin, casein, calcium paracaseinate. अग्नाशय रस ट्रेप्सिन, प्रोटीन, पॉलीपेप्टाइड्स, एमाइलेज, मंड, शर्करा, लाइपेज, वसा, वसा अम्ल और ग्लिसरॉल। आंतीय रस एरेप्सिन, प्रोटीन, अमीनो अम्ल, maltase, maltose, glucose, sucrase, sucrose, glucose, fructose, lactose, lactose, glucose व गैलेक्टोज, लाइपेज, वसा, वसीय अम्ल व ग्लिसरॉल। मानव शरीर में पुच्छ बृहदांत में संलयन होता है। परिसंचरण तंत्र भी सुना होगा। रक्त परिसंचरण की खोज 1628 में विलियम हार्वे ने की थी। इसके अंतर्गत निम्न चार भाग होते हैं, हृदय, धमनियां, सिराएं, रुधिर। हृदय की बात करें तो हृदय वारण, हृदय आवरण नामक थैली में सुरक्षित रहता है। इसका भार लगभग आप देखेंगे 300 ग्राम का होता है। यह शरीर का सबसे व्यस्त अंग है। हमेशा आप देखते हैं सो रहे हो, आप लोग जाग रहे हो, काम करता रहता है। फिर आप देखेंगे मनुष्य का हृदय चार कोष्ठों का बना होता है। अगले भाग में एक दाया अलिंद और एक बाया अलिंद होता है। वह हृदय के पिछले भाग में एक दाया निलय और एक बाया निलय होता है। दाया अलिंद और दाएं निलय के बीच आप देखेंगे त्रिवलनी कपाट होते हैं बॉल की तरह, ठीक है। और बाया अलिंद और बाएं निलय में आप देखेंगे बीच द्विवलनी कपाट होता है। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को सिरा कहते हैं। और सिरा में अशुद्ध रक्त अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड युक्त होता है। इसका अपवाद है पल्मोनरी सिरा, इसमें शुद्ध रक्त बहता है। अल्मोनरी सिरा फेफड़ों से बाएं अलिंद में रक्त को पहुंचाता है, इससे शुद्ध रक्त होता है। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को धमनी कहते हैं। धमनी धमनी में शुद्ध रक्त अर्थात ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है। इसका भी एक अपवाद है पल्मोनरी धमनी। पल्मोनरी धमनी दाहिने निलय से फेफड़े में रक्त पहुंचाता है, इसमें अशुद्ध रक्त होता है। फिर आप देखें कि हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त और बाएं भाग में युद्ध शुद्ध रक्त यानी कि ऑक्सीजन युक्त रक्त रहता है। हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाहिनी को कोरोनरी धमनी कहते हैं और इसी में किसी प्रकार की रुकावट होने पर हृदय घात होता है। हृदय में रुधिर की मार्ग बाया अलिंद, बाया निलय, दैहिक महाधमनी, विभिन्न धमनियाँ, छोटी धमनियाँ, धमनी कोशिकाएं, अंग अग्र पश्चिम महाशिरा, दाहिना अलिंद, दाहिने निलय, पल्मोनरी धमनी, फेफड़ा और पल्मोनरी सिरा और बाया अलिंद ऑक्सीजन युक्त रुधिर, इस तरह से चलता है।
हृदय के संकुचन और शिथिलन को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन कहते हैं। सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार, भ्रूण अवस्था में देखेंगे तो 150 बार धड़कता है, उसमें जल्दी जल्दी, ठीक है। और एक धड़कन में लगभग सत्तर मिलीलीटर रक्त पंप होता है। साइनो ऑरिकुलर नोड दाहिने अलिंद की दीवार में स्थित तंत्रिका कोशिकाओं का समूह है जिसमें हृदय धड़कने की तरंग प्रारंभ होती है। सामान्य मनुष्य का रक्तदाब अगर आप देखें तो एक सौ अस्सी, एक सौ बीस से लिए एक सौ अस्सी M M H G, systolic एक सौ बीस और आप देखेंगे डायस्टोलिक अस्सी, ठीक है। यानी कि आप देखिए कि क्या रहेगा कि जब फूलेगा उस समय की बात हो रही है, जब वापस आएगा सिकुड़ोगा तब की बात हो रही है। रक्तदाब मापने वाले यंत्र का नाम स्फेग्मोमैनोमीटर रखा गया है। क्या? स्फेग्मोमैनोमीटर। थायरोक्सिन और एड्रीनलिन, एड्रीनलिन स्वतंत्र रूप से हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाले हार्मोन हैं। रुधिर में उपस्थित सी ओ टू रुधिर के पीएच को कम करके हृदय की गति को बढ़ाता है, अर्थात अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है और क्षारीयता हृदय की गति को क्या करती है? कम करती है। लसिका परिसंचरण तंत्र विभिन्न ऊतकों तथा कोशिकाओं के बीच स्थित अंतराकोशिकीय अवकाशों में पाए जाने वाले हल्के पीले द्रव को लसिका कहते हैं। और लसिका एक प्रकार का द्रव है जिसकी रचना लगभग रक्त प्लाज्मा जैसी ही होती है, जिसमें पौष्टिक पदार्थ, ऑक्सीजन तथा कई अन्य पदार्थ मौजूद रहते हैं इसमें। और लसिका में पाई जाने वाली कणिकाएं लिम्फोसाइट कहलाती है। ये वास्तव में श्वेत रुधिर कणिकाएं होती हैं। लसिका ऊतक से हृदय की ओर केवल एक ही दिशा में बहता है। इसके काम की कार्य की बात करें कि इसका कार्य क्या है, तो लसिका में उपस्थित लिम्फोसाइट हानिकारक जीवाणुओं का भक्षण करके करके रोगों को की रोकथाम में सहायक होता है। लसिका लिम्फोसाइट का निर्माण करती है। लसिका की नोड जिन्हें लिम्फी नोड कहते हैं, मनुष्य के शरीर में छन्ने का कार्य करते हैं। धूल के कण हो गया, जीवाणु, कैंसर कोशिकाएं इत्यादि लिम्फ नोड में फंस जाते हैं। लसिका घाव भरने में भी सहायक करती सहायता करती है। लसिका ऊतकों से सिराओं में विभिन्न वस्तुओं का परिसंचरण करती है। फिर आप देखेंगे उत्सर्जन हो गया, उत्सर्जन तंत्र। उत्सर्जन तंत्र की बात करें तो जीवों के शरीर में उपापचयी प्रक्रमों में बने विषैले अवशिष्ट पदार्थों के निष्कासन को उत्सर्जन कहते हैं। और साधारणतः उत्सर्जन का तात्पर्य नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ जैसे यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल आदि के निष्कासन से होता है। मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग वृक्क, त्वचा, यकृत, फेफड़ा हैं, चार हैं। इसमें वृक्क अगर किडनी की बात करें तो मनुष्य ए मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी अंग एक जोड़ा वृक्क यानी कि किडनी है। इसका वजन आप देखेंगे 140 ग्राम होता है। इसमें के दो भाग होते हैं, बाहरी भाग को आप लोग कॉर्टेक्स कहते हैं, भीतरी भाग को मेडुला कहते हैं। प्रत्येक वृक्क लगभग आप देखें तो एक करोड़ तीस लाख वृक्क नलिकाओं से मिलकर बना होता है। समझ रहे हैं, इतनी बड़ी संख्या, और जिन्हें नेफ्रॉन कहते हैं। नेफ्रॉन ही वृक्क की कार्यात्मक इकाई है और प्रत्येक नेफ्रॉन में एक छोटी सी प्यालीनुमा रचना होती है, उसे बोमेन संपुट कहते हैं। बोमन संपुट में पतली रुधिर कोशिकाओं का कोशिका गुच्छ पाया जाता है, जो दो प्रकार की धमनियां धमनिकाओं से बनता है। कितनी? दो तरह की, इसमें भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे चौड़ी अभिवाही धमनिका जो रुधिर को कोशिका गुच्छ में पहुंचाती है, पतली अववाही धमनिका जिसके द्वारा रक्त कोशिका गुच्छ में से वापस ले जाया जाता है। ग्लोमेरुलम मेरुलस की कोशिकाओं से द्रव को द्रव छानकर बोमेन संपुट की गुहा में पहुंचने की प्रक्रिया को परानिस्पंदन कहते हैं। विभिन्न जंतु उनके उत्सर्जन हो गए जंतु जैसे एक कोशिकीय जंतु विसरण के द्वारा, पोरीफेरा संघ के जंतु विशिष्ट नलिका तंत्र द्वारा, सेले सेलेंटर्स सीधे कोशिकाओं द्वारा, चपटे कृमि ज्वाला कोशिकाओं द्वारा, एनेलिडा संघ के जंतु वृक्क के द्वारा और आर्थ्रोपोड्स के मेल मेलविथियन नलिकाओं द्वारा, मोलस्का मूत्र अंग द्वारा और कशेरुकी मुख्यतः वृक्क द्वारा। वृक्क के प्रमुख कार्य की बात करें तो रक्त के प्लाज्मा को छानकर शुद्ध बनाना, इसमें से अनावश्यक और अनुपयोगी पदार्थों को जल की कुछ मात्रा के साथ मूत्र के द्वारा शरीर से बाहर निकालना काम होता है। वृक्क की रुधिर की आपूर्ति अन्य अंगों की तुलना में बहुत अधिक होती है। वृक्क में प्रतिदिन प्रति मिनट औसतन 125 मिलीलीटर अर्थात दिन भर में 180 लीटर रक्त निस्पंदन होता है। इसमें से 1.45 लीटर मूत्र रोजाना बनाता है, बाकी निस्पंदन वापस रक्त में अवशोषित कर हो जाता है। सामान्य मूत्र में आप देखें तो पंचानवे परसेंट जल होता है, दो परसेंट लवण होता है, टू पॉइंट सेवन यानी कि दो दशमलव सात परसेंट यूरिया हो गया, जीरो दशमलव तीन यूरिक अम्ल हो गया। मूत्र का रंग आप हल्का पीला होता है, उसमें उपस्थित वर्ण वर्णक यूरोक्रोम के कारण, यूरोक्रोम हीमोग्लोबिन के विखंडन से बनता है। मूत्र का अम्लीय होता है, इसका पीएच मान छः होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्जेलेट का बना होता है। आजकल आप तुम लोग ज़्यादा सुनते होंगे उसे किड पथरी है। त्वचा, त्वचा में पाई जाने वाली गैस तेलीय ग्रंथियां एवं सफेद ग्रंथियां क्रमशः सीबम और पसीने के स्रावण करती हैं। यकृत लीवर, यकृत कोशिकाएं आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्ल और रुधिर की अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करके उत्सर्जन में मुख्य भूमिका निभाती हैं। फेफड़ी, फेफड़ा दो प्रकार के गैसीय पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प का उत्सर्जन करता है। कुछ पदार्थ जैसे लहसुन, प्याज और कुछ मसाले जिसमें वाष्पशील घटक होते हैं का उत्सर्जन फेफड़ों के द्वारा होता है। तंत्रिका तंत्र, क्या तंत्रिका तंत्र को देख लीजिए, नर्वस सिस्टम को। इसके अंतर्गत सारे शरीर में महीन महीन धागे के समान तंत्रिकाएं फैली हो रहती हैं। ये वातावरणीय परिवर्तनों की सूचनाएं संवेदी अंगों से प्राप्त करके विद्युत आवेगों के रूप में इनका द्रुत गति से प्रसारण करती हैं और शरीर के विभिन्न भागों के बीच कार्यात्मक समन्वय स्थापित करती हैं। मनुष्य की तंत्रिका तंत्र को तीन भागों में आप लोग विभाग करते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र और आप देखें स्वायत्त या स्वा स्वाधीन तंत्रिका तंत्र। इसमें सबसे पहले केंद्रीय तंत्रिका तंत्र देखिए। तंत्रिका तंत्र का वह भाग जो संपूर्ण शरीर व स्वयं तंत्रिका तंत्र पर नियंत्रण रखता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कहलाता है। मनुष्य का केंद्रीय तंत्रिका तंत्र दो भागों से मिलकर बना होता है, एक तो मस्तिष्क ब्रेन और मेरुरज्जु। ठीक है, मस्तिष्क देख लीजिए, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क। इसमें अग्र में देखेंगे सीरेब्रम और डाई एन एनसीफेलॉन, और इसमें डाई एनसीफेलॉन में आप देखें थैलेमस और हाइपोथैलेमस। इसमें मध्य में देखेंगे तो कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिबल पेडिकल, और इसमें पश्चिम में देखेंगे तो सेरिबेलम, मेडुला ऑब्लागेटा। ठीक है, EEG electro electro encephal सेफलोग्राफ का प्रयोग मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए होता है। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन से, सेफलोग्राफ मस्तिष्क ब्रेन की बात कर लीजिए। मनुष्य का मस्तिष्क अस्थियों के खोल क्रेनियम में बंद रहता है, जो इसे बाहरी आघातों से बचाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन 1400 ग्राम का होता है। सेरिब्रम के कार्य की बात करें तो यह मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग है। यह बुद्धिमत्ता, स्मृति, स्मृति, इच्छा शक्ति, ऐच्छिक गतियों, ज्ञान, वाणी एवं चिंतन का केंद्र होता है। ज्ञानेंद्रियों से प्राप्त प्रेरणाओं का इसमें विश्लेषण एवं समन्वय होता है। थैलेमस के कार्य की बात करें तो यह दर्द, ठंडा, गर्म को पहचानने का कार्य करता है। हाइपोथैलेमस की बात करें तो यह संवे संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है और अतः यह यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नियंत्रण करता है। पोस्टीरियर प्यूटियर पिट्यूटरी ग्रंथि में स्रावित होने वाले हार्मोन्स इससे स्रावित होते हैं। यह भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, घृणा आदि के केंद्र होते हैं। रक्तदाब, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा, खुशी आदि इसी के नियंत्रण में आते हैं। कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना के कार्य यह दृष्टि और श्रवण शक्ति पर नियंत्रण करता है। सेरिब्रल पेडिकल के कार्य इसमें कुरा सेरिबी भी कहते हैं। क्यूरा सेरिब्री यानी कि यह मस्तिष्क के अन्य भागों को मेरुरज्जु से जोड़ता है।
सेरिबेलम के कार्य, यह शरीर का संतुलन बनाए रखता है और एवं ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण करता है। यह आंतरिक कान के संतुलन भाग से संवेदनाएं ग्रहण करता है। मेडुला ऑब्लांगेटा, यह मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है। इसका मुख्य कार्य उपापचय और रक्तदाब, आहार नाल की क्रमांकुचन, ग्रंथि स्राव, हृदय की धड़कनों तथा श्वसन का नियंत्रण करता है। उल्टी का नियमन केंद्र मेडुला ऑब्लांगेटा ही है। मेरुरज्जु भी सुनते रहते हैं। मेडुला ऑब्लांगेटा का पिछला भाग ही मेरुरज्जु बन, बनाता है बनता है और इसका मुख्य कार्य पित्तीवर प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण और समन्वय करना, अर्थात प्रतिवर्ती क्रिया के केंद्र का कार्य करना, मस्तिष्क से आने वाले उद्दीपनों का संवहन करना। प्रतिवर्ती क्रियाओं का पता सर्वप्रथम मार्शल हॉल नामक वैज्ञानिक ने लगाया। फिर आप देखेंगे परिधीय तंत्रिका तंत्र। परिधीय तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क एवं मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाओं का बना होता है। इन्हें क्रमशः कपाल मेरुरज्जु तंत्रिकाएं कहते हैं। मनुष्य में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं और इकतीस जोड़ी मेरुरज्जु तंत्रिकाएं पाई जाती है। न्यूरॉन तंत्रिका ऊतक की इकाई को न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका कहते हैं। नॉर एडी एड्रेनालिन नामक रासायनिक द्रव न्यूरोट्रांसमीटर पदार्थ है। क्या है? न्यूरोट्रांसमीटर पदार्थ है। स्वायत्तता तंत्रिका तंत्र। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कुछ मस्तिष्क एवं कुछ मेरुरज्जु तंत्रिकाओं का बना होता है। यह शरीर के सभी आंतरिक अंगों व रक्त वाहिनियों को तंत्रिका तंत्रिकाओं की आपूर्ति करता है। और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की अवधारणा को सबसे पहले लैंगली ने 1931 में 21 में प्रस्तुत किया था। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र दो तरह की होती है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। अगर परानुकंपी तंत्र के कार्य की बात करें तो यह त्वचा में उपस्थित रुधिर वाहिनियों को संकीर्ण करता है। इसकी क्रिया से बाल खड़े हो जाते हैं। यह लार ग्रंथियों के स्राव को कम करता है। यह हृदय स्पंदन को तेज करता है। यह श्वेत ग्रंथियों के स्राव को प्रारंभ करता है। यह आंख की पुतली को फैलाता है। यह मूत्राशय की पेशियों का विमोचन करता है। यह आंत में क्रमांकुचन गति को कम करता है। इसके द्वारा श्वसन दर तीव्र हो जाती है। यह रक्त दाब को बढ़ाता है। यह रुधिर में शर्करा के स्तर को बढ़ाता है। यह रुधिर में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में वृद्धि करता है। यह रक्त के धक्का बनने में मदद करता है। इसके सामूहिक प्रभाव से भय, पीड़ा और क्रोध का पर प्रभाव पड़ता है। फिर आप देखेंगे परानुकंपी तंत्र के कार्य। इस तंत्र का कार्य सामान्यतः अनुकंपी तंत्र के कार्य के विपरीत रहता है। जैसे अगर परानुकंपी तंत्र के कार्य की देखें तो यह रुधिर वाहिनियों की गुहा को चौड़ा करता है, किंतु कोरोनरी रुधिर वाहिनियों को वाहिनियों को छोड़कर। यह लाल लार के स्राव में तथा अन्य पाचक रसों में वृद्धि करता है। यह नेत्र की पुतली का संकुचन करता है। यह मूत्राशय की अन्य पेशियों में संकुचन उत्पन्न करता है। यह आंतरिक भित्ति में संकुचन और गति उत्पन्न करता है। इससे तंत्रिका तंत्र का प्रभाव सामूहिक रूप से आराम और सुख में स्थितियां उत्पन्न करता है। कंकाल तंत्र।
मनुष्य का कंकाल तंत्र दो भागों का बना होता है, अक्षीय कंकाल, उपांगीय कंकाल। अक्षीय कंकाल की बात करें तो शरीर का मुख्य अक्ष बनाने वाले के कंकाल को अक्षीय कंकाल कहते हैं। इसके अंतर्गत खोपड़ी, कशेरुक दंड और छाती की अस्थियां होती हैं। खोपड़ी मनुष्य के सिर के अंता कंकाल कंकाल के भाग को खोपड़ी कहते हैं। इसमें उनतीस अस्थियां होती हैं। इसमें आठ अस्थियां संयुक्त रूप से मनुष्य के मस्तिष्क को सुरक्षित रखती हैं। इन अस्थियों से बनी रचना को कपाल कहते हैं। कपालों की सभी अस्थियां सीवनों के द्वारा दृढ़तापूर्वक जुड़ी रहती हैं और इसके इसके अतिरिक्त चौदह अस्थियां चेहरे को बनाती हैं, छह अस्थियां कान को। ह्वाइड नामक एक और अन्य खोपड़ी में होती है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को अस्थि आपकी खोपड़ी में होती है एक और। कसो कसेरू की कसेरुक दंड, मनुष्य का कसेरुक दंड तैंतीस कसे कसेरुकाओं से मिलकर बना होता है। सभी कसे कसेरुक उपास्थि गद्दियों के द्वारा जुड़ी रहती हैं। इन गद्दियों से कसेरुक दंड लचीला रहता है। इसका पहला कसेरुक जो एटलस कसेरुक कहलाता है, खोपड़ी को सीधे सीधे रख, साधे रहता है। कसेरुक दंड के कार्य की बात करें तो इसमें आप देखेंगे सिर को साधे रहता है, यह गर्दन तथा धड़ को आधार प्रदान करता है, यह मनुष्य को खड़े होकर चलने खड़े होने आदि में मदद करता है। यह गर्दन व धड़ को लचक प्रदान करते हैं जिससे कि मनुष्य किसी भी दिशा में अपनी गर्दन और धड़ को मोड़ने में सफल रहे। यह मेरुरज्जु को सुरक्षा प्रदान करता है। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए। मनुष्य के शरीर में कुल दो सौ छब्बीस हड्डियों की संख्या होती है। बालावस्था में कुल आप देखेंगे दो सौ आठ हड्डियाँ होती हैं। सिर की कुल हड्डियों की संख्या उनतीस है, कपाल में आठ है, फेशियल में चौदह, कर्ण में आप सोलह, माफ करिए कर्ण में आप देखेंगे छः, रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या प्रारंभ में तैंतीस, रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या विकसित होने पर छब्बीस रह जाती है। पसलियों की कुल हड्डियों की संख्या चौबीस। कशेरु की दंड के भाग गर्दन में सात, वक्ष में बारह, कटी में पाँच, त्रिक में पाँच, पुच्छ में चार, इस तरह के टोटल आपके तैंतीस हो गए। उपांगीय कंकाल, इसके निम्न उदाहरण है। पाद अस्थियां, दोनों हाथ पैर और मिलाकर एक सौ अठारह अस्थियां होती हैं। मेखलाएं मनुष्य में अग्रपाद तथा पश्चिम पाद को अक्षीय कंकाल पर साधने के लिए दो चार चाप पाए जाते हैं जिन्हें मेखलाएं कहते हैं। और आप देखेंगे मेखलाएं कहते हैं अग्रपाद की मेखला को अंश मेखला और पश्चिम पाद की मेखला को सैनी मेखला कहते हैं। अंश मेखला से अग्रपाद की अस्थि और ह्यूमरस ह्यूमरस एवं सैनी मेखला से पश्चपाद की हड्डी फीमर जुड़ी फीमर जुड़ी होती है। ये कुछ विशेष स्थानों की अस्थियों के नाम हो गए। कर्ण अस्थियां, इसमें आप देखेंगे मेलियस दो, इनकस ये दो, स्टेप्स दो, ऊपरी बाहु ह्यूमरस दो, अग्रबाहु रेडियो अल्ना दो, कलाई कार्पल्स ए सोलह, हथेली मेटाकार्पल्स दस, अंगुलियां फैलेंजेज ए अट्ठाईस, जांघ फीमर दो, प्रणाली टीबिया फेबुला ए चार, घुटना पटेला दो, टखना टार्सल ये चौदह, तलवा मेटाटार्सल्स दस। कंकाल के अगर कार्य की बात करें, कंकाल तंत्र के कार्य की, तो शरीर शरीर को निश्चित आकार प्रदान करना, शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करना और पेशियों पेशियों को जोड़ने का आधार प्रदान करना, श्वसन एवं पोषण में सहायता प्रदान करना, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करना। जांघ की हड्डी फीमर शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, कान की हड्डी स्टेप्स शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, इन दोनों को याद रखिए। मांसपेशी एवं अस्थि के जोड़ को टेंडन कहते हैं, अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? लिगामेंट्स कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं अंतःस्रावी तंत्र के बारे में। तो बाह्य स्रावी ग्रंथियों पर देखिए, यह नलिका युक्त होती है और इससे एंजाइम का स्राव होता है, जैसे दुग्ध ग्रंथि या श्वेत ग्रंथि या सुग्रंथि, श्लेष्म ग्रंथि, लार ग्रंथि, ठीक है। और आगे आप देखें तो इसमें अंतःस्रावी ग्रंथि, यह नलिका विहीन ग्रंथि होती है, इसमें हार्मोन का स्राव होता है। यह हार्मोन रक्त प्लाज्मा के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है। पीयूष ग्रंथि, आउटो ग्रंथि, पारा आउटो ग्रंथि। मुख्य अंतःस्रावी ग्रंथि और उनसे उत्पन्न हार्मोन के कार्य और प्रभाव देख लीजिए। पीयूष ग्रंथि, यह कपाल के स्फेनाइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होती है और इसको शैल ट्रसिका कहते हैं। इसका भार लगभग आप देखेंगे जीरो दशमलव छः ग्राम होता है। इसे मास्टर ग्रंथि के रूप में भी आप लोग जानते हैं पीयूष ग्रंथि को। फिर वो पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन, उनके कार्य देख लीजिए। इन हार्मोन से उनके कार्यों से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। एस टी एच हार्मोन, इसे सोमाट्रोट्रॉफिक ट्रॉपिक हार्मोन कहते हैं। यह शरीर की वृद्धि विशेषताएं, हड्डियों की वृद्धि का नियंत्रण करता है। एस टी एच की अधिकता में से भीमकायत अथवा एक क्रोमीगली विकार उत्पन्न हो जाता है, जिससे मनुष्य की लंबाई सामान्य से बहुत अधिक हो जाती है। और एस टी एच की अगर कमी रहे तो मनुष्य बौनापन हो जाता है। तो इससे संतुलन रहे, ना ज़्यादा रहे ना कमी रहे, ठीक है। फिर आपका T S H hormone, thyroid stimulating hormone, यह थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करता है। फिर आप देखेंगे A C T H, adrenocorticotropic hormone, adrenal cortex के स्राव को नियंत्रित करता है। जी टी एच हार्मोन, ये गोनाडोट्रोपिक गोनाडोट्रोपिक हार्मोन, यह जनन अंगों के कार्यों का नियंत्रण करता है। यह दो प्रकार का होता है, F S H hormone, follicle stimulating hormone, यह वृषण की शुक्र जनन नलिकाओं में शुक्राणु जनन में सहायता करता है। यह अंडाशय में फॉलिकल की वृद्धि में मदद करता है। एक आपका H L H hormone, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, अंतराल कोशिका उत्तेजक उत्तेजक हार्मोन। नर में इसके अभाव से अंतराली कोशिकाओं में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन और मादा में एस्ट्रोजन हार्मोन स्रावित होता है। एक आप लोगों ने सुना होगा L H L H L T H hormone, दुग्ध जनक हार्मोन, लैक्टोजेनिक हार्मोन इसे कहते हैं। इसका मुख्य कार्य होता है शिशुओं के लिए स्तनों में दुग्ध स्राव उत्पन्न करना। ADH hormone, anti diuretic hormone, इसके कारण छोटी छोटी रक्त धमनियों का संकीर्ण होता है, संकीर्णन होता है एवं रक्त दाब बढ़ जाता है। यह शरीर में जल संतुलन को बनाए रखने में भी सहायक होता है। अवटु ग्रंथि, थायराइड ग्लैंड, यह मनुष्य के गले में श्वास नलीय ट्रेकिया के दोनों ओर दोनों ओर लैरे लैरिंग्स के नीचे स्थित रहती है। इससे निकलने वाला हार्मोन थाइ, थायरोक्सिन और ट्रायो ट्रायोडोथायरोनिन है और इसमें आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है। थायरोक्सिन के काम की बात करें तो यह कोशिका कोशिकीय श्वसन की गति को तीव्र करता है। यह शरीर यह शरीर की सामान्य वृद्धि, विशेषता हड्डियों, बाल इत्यादि के विकास के लिए अनिवार्य होता है। जनन अंगों के सामान्य कार्य इन्हीं की सक्रियता पर आधारित होते हैं। पीयूष ग्रंथि के हार्मोन के साथ मिलकर शरीर में जल संतुलन का नियंत्रण भी करते हैं। थायरोक्सिन की कमी से होने वाले रोग, जड़ मानवता, यह रोग बच्चों में होता है और इससे इसमें बच्चों का मानसिक और शारीरिक विकास अवरुद्ध होता हो, हो जा हो जाता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे मैक्सीडमा, यौवन अवस्था में होने वाले इस रोग में उपापचय भली भांति नहीं हो पाता है, जिससे हृदय स्पंदन तथा रक्तचाप कम हो जाता है। हाइपोथायरॉयडिज्म में लंबे समय तक इस हार्मोन की कमी के कारण यह रोग होता है। इस रोग के कारण सामान्य जनन कार्य संभव नहीं हो पाता है। कभी कभी इस रोग के कारण मनुष्य गूंगा और बहरा भी हो जाता है। घेंगा, भोजन में आयोडीन की कमी से यह रोग उत्पन्न होता है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि के आकार में बहुत वृद्धि हो जाती है। आप लोगों ने गले के यहाँ देखा होगा कई लोगों के उठा हुआ, ठीक है। थायरोक्सिन के अधिक से होने वाला रोग टॉक्सिक ग्वाटर ग्वाइटर, ये आप देखेंगे इसकी हृदय गति तीव्र हो जाती है और रक्तचाप बढ़ जाता है, श्वसन दर तीव्र हो जाती है। एक्सो एक्सोपैथिलमिया, इस रोग में आंख फूलकर नेत्र कोटर से बाहर निकल जाती है। परावटु ग्रंथि ग्रंथि, यह गला में अवटु ग्रंथि के ठीक पीछे स्थित होता है। इसमें दो हार्मोन स्रावित होते हैं। पैराथायराइड हार्मोन, यह हार्मोन तब स्रावित होता है जब रुधिर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। कैल्सीटोनिन, जब रुधिर में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है तब हार्मोन तब यह हार्मोन मुक्त होता है और अर्थात परावटु ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन रुधिर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। फिर आप देखेंगे थाइमस ग्रंथि, यह अंतःस्रावी ग्रंथि वक्षीय गुहा में उरोस्थि स्टर्नम के पीछे श्वास प्रणाली के विभाजन के स्तर पर स्थित एक लिम्फॉइड अंग है। इसमें दो खंड होते हैं जो संयोजी ऊतक की एक परत से आपस में जुड़े होते हैं और इसमें बाहर की ओर कॉर्टेक्स होता है जिससे अनगिनत संख्या में लिम्फोसाइट्स मौजूद होते हैं तथा अंदर मेडुला होता है। मेडुला में लिम्फोसाइट की संख्या कुछ कम रहती है और कोशिकाओं के गुच्छे जिसे थाइमिक या है हैसल्स कोशिकाएं कहते हैं भी रहती हैं। यह ग्रंथि यह ग्रंथि उम्र के अनुसार अलग अलग आकार की होती है। जब तक बच्चे की उम्र दो वर्ष की नहीं हो जाती तब तक यह बढ़ती रहती है, इसके बाद यह सिकुड़ती जाती रहती है और इसलिए वयस्क होने पर यह सिर्फ तंतुमय अवशेष की अवस्था में पाई जाती है। थाइमस ग्रंथि से थाइमोसिन नामक पेप्टाइड हार्मोन का स्राव होता है जो मुख्य रूप से टी कोशिकाओं का निर्माण करता है। यह कोशिकाएं शरीर को रोग क्षमता बनाए रखने में खास भूमिका अदा करती है। यानी थाइमस ग्रंथि प्रतिरक्षा तंत्र के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस ग्रंथि से स्रावित होने वाले स्राव का प्रभाव जन इंद्रियों जनन इंद्रियों के विकास एवं यौवन के आरंभ पर पड़ता है और हड्डियों के विकास होने तक उनके विकास पर नियंत्रण रखती है। अधिवृक्क ग्रंथि यह वृक्क के ऊपर स्थित होती है। इसका मुख्य कार्य तनाव की स्थिति में हार्मोन निकालना है। अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को लड़ो एवं उड़ो हार्मोन भी कहते हैं। इस ग्रंथि के दो भाग होते हैं, बाहरी भाग का कॉर्टेक्स और तथा अंदरूनी भाग मेडुला कहते हैं इसे। क्या होता है? मेडुला होता है। कॉर्टेक्स से निकलने वाला हार्मोन और कार्य ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा उपापचय को नियंत्रित करते हैं। फिर आप देखें मिन मिनरल मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, इसका मुख्य कार्य वृक्क नलिकाओं द्वारा लवण की पुनः अवशोषण और शरीर में अन्य लवणों की मात्रा मात्राओं का नियंत्रण करना होता है। लिंग हार्मोन, यह बाह्य लिंग बालों की आने का यह बाह्य लिंगों बालों की आने का प्रतिमान और यौन आचरण को नियंत्रित करते हैं। कॉर्टेक्स, ये आप देखेंगे जीवन में नितांत आवश्यक है। यदि यह शरीर से बिल्कुल निकाल दिया जाए तो मनुष्य केवल एक या दो सप्ताह ही जीवित रह सकता है। इसमें विकृति हो जाने पर उपापचयी प्रक्रम में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। इस रोग को एडिसन रोग कहते हैं। फिर आप लोगों ने मेडुला के बारे में सुना होगा। मेडुला द्वारा स्रावित हार्मोन एपिनेफ्रिन है या एडी एडी एडिनलिन और नॉर एपिनेफ्रिन या फिर नॉर एडी एडिनलिन दोनों एमिनो अम्ल हैं। इन्हें सम्मिलित रूप से कैटे कैटेकोलमीनस कहते हैं। एडिन एडिनलिन और नॉर एडिनलिन किसी भी प्रकार के दबाव या आपातकालीन स्थिति में अधिकता में तेजी से स्रावित होते हैं। इसी कारण ये आपातकालीन हार्मोन या युद्ध हार्मोन या फ्लाइट हार्मोन भी कहते हैं। ये हार्मोन सक्रियता, आंखों की पुतलियों का फैलाव, रोंगटे खड़े होना, पसीना आदि को बढ़ाते हैं। दोनों हार्मोन हृदय की धड़कन, हृदय संकुचन की क्षमता और श्वसन दर को बढ़ाते हैं। इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है। ये लिपिड एवं प्रोटीन के विखंडन को भी प्रेरित करते हैं। एपिन एपिनेफ्रिन हृदय स्पंदन एकाएक रुक जाने पर उसे पुनः चालू करने में सहायक होता है। उत्तेजना के समय एड एड्रीनेलिन हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है। क्रोध, भय, खतरे के समय सक्रिय होता है। जनन ग्रंथि भी देख लीजिए, अंडाशय, इसमें निम्न हार्मोन का स्राव होता है। एस्ट्रोजन यह अंडवाहिनी के परिवर्धन का पूर्ण करता है। प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रॉन यह एस्ट्रोजन से सहयोग पर स्तन वृद्धि कर स्तन वृद्धि करने में सहायक होता है। रिलैक्सिन गर्भावस्था में यह अंडाशय, गर्भाशय और अपरा में उपस्थित रहता है। यह हार्मोन प्यूबिक सेफाइसिस को मुलायम करता है। यह गर्भाशय गर्भाशय ग्रीवा को चौड़ा करता है ताकि बच्चा आसानी से पैदा हो सके। वृषण, इसके निकल निकलने वाले हार्मोन को टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। यह पुरुषो पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्तन को और यौन आचरण को प्रेरित करता है। फिर आप देखें श्वसन तंत्र, मनुष्य के श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग फेफड़ा यानी कि फुफ्फुस है, और जहाँ पर पर गैसों का आदान प्रदान होता है, इसलिए इसे फुफ्फुस फुफ्फुसीय श्वसन भी कहते हैं। श्वसन तंत्र के अंतर्गत सभी अंग आते हैं जिसमें होकर वायु का आदान प्रदान होता है। नासा मार्ग, ग्रसनी, लेरिक्स या स्वरतंत्र, ट्रेकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स फेफड़े। नासा मार्ग की बात करें तो इसका मुख्य कार्य सूंघने से संबंधित है। यह श्वसन नाल के द्वारा द्वार का भी कार्य करता है, इसलिए भीतर की गुहा म्यूकस कला में स्थित होती है। यह स्तर लगभग एक से दो लीटर म्यूकस प्रतिदिन स्रावित करती है। यह स्तर धूल के कण, जीवाणु, अन्य सूक्ष्म जीव को शरीर के अंदर प्रवेश करने से रोकती है। यह शरीर में प्रवेश करने वाली वायु को नम और शरीर के ताप को के ताप के को बराबर बनाती है। फिर आप देख ग्रसनी, यह नासा गुहा के ठीक पीछे स्थित होती है। लैरिंग्स या स्वतंत्र श्वसन मार्ग का वह भाग जो ग्रसनी को टीकिया से जोड़ता है, लैरिंग्स या स्वर यंत्र कहलाता है। इसका मुख्य कार्य ध्वनि उत्पादन उत्पादन करना है। लैरिंग्स प्रवेश द्वार एक पतला पतली समान पत्ती समान कपाट होता है और जिसे एफ एपिग्लॉटिस कहते हैं। जब कुछ भी निकलना होता है तो यह ग्लॉट ग्लाटिम द्वार बंद कर देते हैं, जिससे भोजन श्वास नली में प्रवेश नहीं कर पाता है। ट्रेकिया, इसमें आप देखेंगे ट्रेकिया वह वक्ष गुहा में प्रवेश करती है। ट्रेकिया की दोनों प्रमुख शाखाओं को प्राथमिक ब्रोंकियोल कहते हैं। दायां ब्रोंकियोल तीन शाखाओं में बंटकर दाईं ओर और के फेफड़ों में प्रवेश करती है। बायां ब्रोंकियोल केवल दो शाखाओं में बंटकर बाएं फेफड़े में प्रवेश करता है। फेफड़े वक्ष गुहा में एक जोड़ी फेफड़े होते हैं। इनका रंग लाल होता है। इनकी संरचना स्पंज के समान होती है। दायां फेफड़ा बाएं फेफड़े की तुलना में बड़ा होता है। जो दायां फेफड़ा होता है जो बाएं फेफड़े की तुलना में बड़ा होता है। प्रत्येक फेफड़ा एक झिल्ली द्वारा रहता है जिसे प्लूरल प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं। और फेफड़े में ऊपरी कोशिकाओं का जाल बिछा रहता है, जहां O2 रुधिर में चली जाती है और CO2 बाहर आ जाती है। श्वसन प्रक्रिया को चार भागों में बांटा जा सकता है: बाह्य श्वसन, गैसों का परिवहन, आंतरिक श्वसन, कोशिकीय श्वसन। बाह्य श्वसन में देखेंगे तो आप लोग ये यह निम्न दो पदों में विभक्त होता है, श्वासोच्छ्वास और गैसों का विनिमय। श्वासोच्छ्वास की देखें तो फेफड़ों में निश्चित दर से वायु भरी व निकाली जाती है, जिसे श्वास लेना या श्वासोच्छ्वास कहते हैं। और इसकी क्रियाविधि देखें तो निःश्वसन, इस अवस्था में वायु आवरण से वातावरण से वायु पथ द्वारा फेफड़ों में प्रवेश करती है, जिससे वक्ष गुहा आयतन बढ़ जाता है और फेफड़ों में एक निम्न दाब का निर्माण हो जाता है, जिससे वायु वातावरण से फेफड़ों में प्रवेश करती है। यह हवा तब तक प्रवेश करती है जब तक कि वायु का दाब शरीर के भीतर एवं बाहर बराबर ना हो जाए। उच्च श्वसन, उच्च श्वसन इसके में श्वसन के पश्चात वायु उसी बार वायु पथ के द्वारा फेफड़ों से बाहर निकलकर वातावरण में पुनः लौट जाती है, जिस पथ से वह फेफड़े में प्रवेश करती है। ये आप देखिए श्वासोच्छ्वास श्वासोच्छ्वास में वायु का संगठन, अंदर ली गई वायु में नाइट्रोजन अठहत्तर दशमलव जीरो नौ परसेंट, ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव तीन परसेंट। बाहर निकाली गई वायु में आप देखिए अठहत्तर दशमलव नौ परसेंट पूरी नाइट्रोजन निकल गई, लेकिन सत्रह परसेंट आप देखिए ऑक्सीजन निकलती है, चार परसेंट आपकी क्या हो जाती है, डाई कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। ठीक है, सांस द्वारा लगभग चार सौ एम एल पानी प्रतिदिन हमारे शरीर से बाहर निकलता है। गैसों का विनिमय, गैसों का विनिमय फेफड़ों के अंदर होता है। यह गैसीय विनिमय घुली अवस्था में या विसरण प्रवणता के आधार पर साधारण विसरण के द्वारा होता है। फेफड़ों फेफड़े में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का विनिमय उनके दावों के अंतर के कारण होता है। इन दोनों में गैसों की विसरण की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है। गैसों का परिवहन, गैसों का O2 CO2 फेफड़ों से शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचाना और पुनः फेफड़ों तक वापस आने की क्रिया को गैसों का परिवहन कहते हैं। ऑक्सीजन का परिवहन रुधिर में पाए जाने वाले लाल वर्णक हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है, हीमोग्लोबिन के द्वारा। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कोशिकाओं से फेफड़ों तक हीमोग्लोबिन के द्वारा केवल 10 से 20 परसेंट तक ही हो पाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन रक्त परिसंचरण के द्वारा अन्य प्रकार से भी होता है। प्लाज्मा में घुलकर CO2 plasma में घुलकर कार्बनिक अम्ल बनाती है। इससे रूप में सात परसेंट सी ओ टू का परिवहन होता है। बाइकार्बोनेट्स के रूप में, बाइकार्बोनेट्स के रूप में आप देखें सी ओ टू का लगभग सत्तर परसेंट भाग परिवहन होता है और वह रुधिर के पोटेशियम एवं सोडियम के साथ मिलकर पोटेशियम बाइकार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट का निर्माण करता है। आंतरिक शोषण, शरीर के अंदर रुधिर तथा ऊतक द्रव के बीच गैसीय विनिमय होता है, उसे आंतरिक श्वसन कहते हैं। फेफड़ों में होने वाले गैसीय विनिमय को बाह्य श्वसन कहते हैं। और इसमें जब रुधिर ऑक्सी हीमोग्लोबिन कोशिकाओं में पहुंचता है तो ऑक्सीजन विमुक्त होता है और खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है, जिससे ऊर्जा विमुक्त होती है। कोशिकीय श्वसन, खाद्य पदार्थों के पाचन के फलस्वरूप प्राप्त ग्लूकोज का कोशिका में ऑक्सीजन द्वारा ऑक्सीकरण किया जाता है। इस क्रिया को कोशिकीय श्वसन कहते हैं। कोशिकीय श्वसन दो प्रकार का होता है, एक तो अनॉक्सी श्वसन, जो श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है उसे अनॉक्सी श्वसन कहते हैं। इसमें ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल और बैक्टीरिया यीस्ट की कोशिकाओं में एथाइल अल्कोहल में विघटित हो जाता है और इसे शर्करा किण्वन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत होने वाले संपूर्ण प्रक्रम को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। अनॉक्सी श्वसन के अंत में पाइरुविक अम्ल बनता है। अनॉक्सी श्वसन प्रायः जीवों में गहराई पर स्थित ऊतकों में अंकुरित होने वाले बीजों में और फलों में थोड़े समय के लिए होता है, परंतु यीस्ट और जीवाणु में यह प्रायः पाया जाता है। ऑक्सी श्वसन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, इसमें श्वसनी पदार्थों का पूरा ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप सी ओ टू, एच टू ओ बनते हैं। एक काफ़ी मात्रा में ऊर्जा विमुक्त भी करते हैं। C six H twelve O six plus six O two क्रिया करके, अभिक्रिया करके आप देखेंगे six C O two, six H two O और ये देखिए आपका कितना अट्ठाईस सौ तीस किलो जूल ऊर्जा भी एक तरह से उत्पन्न कर रहा है। कोशिकीय श्वसन में होने वाली जटिल प्रक्रिया को दो भागों में बांटते हैं। इसमें एक तो आप देखिए ग्लाइकोल ग्लाइकोलिसिस, इसका अध्ययन सर्वप्रथम एमडेन, मेयरहॉफ और पार्सन ने किया था, इसलिए इसे ई एम पी भी पथ भी कहते हैं। इसको अनॉक्सी श्वसन या शर्करा किण्वन भी कहते हैं। इसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा मुक्त होती है। यह अवस्था ऑक्सी तथा अनॉक्सी दोनों प्रकार के श्वसन में उपस्थित होती है। एक ग्लूकोज अणु का ग्लाइकोसिस में विघटन के फलस्वरूप पायरो पायरुविक अम्ल के दो अणु बनते हैं। इस प्रक्रिया को आरंभ करने में दो अणु एटीपी व्यय होते हैं, किंतु प्रक्रिया के अंत में चार एटीपी अणु एटीपी प्राप्त होते हैं। अतः ग्लाइकोसिस के फलस्वरूप दो अणु एटीपी प्राप्त होते हैं, अर्थात सोलह हजार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, ग्लाइकोलिसिस में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है, अतः यह प्रक्रिया अनॉक्सी श्वसन और ऑक्सी श्वसन एक में एक समान होता है। इसमें हाइड्रोजन के चार परमाणु बनते हैं, जो एनएडी को टू N A D H two में बदलने में काम आता है। क्रेब्स चक्र, इसका वर्णन हैंस क्रेब ने सन उन्नीस सौ सैंतीस में किया था। इसको साइट्रिक अम्ल चक्र या ट्राई कार्बो कार्बोक्सिलिक चक्र भी कहा जाता है। यह माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में ही संपन्न होता है। एडीएच, एडीपी के दो अणु एटीपी में दो अणु बनते हैं। इस चक्र में हाइड्रोजन के दो दो परमाणु पांच बार मुक्त होते हैं। पूरे चक्र दो अणु पायरो पायरुविक अम्ल के होते हैं। कुल छह अणु कार्बन डाइऑक्साइड के बनते हैं। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं का निर्माण क्रेब्स के चक्र के दौरान होता है। ऊर्जा उत्पादन, पायरोरिक पाइरुविक अम्ल के अणु के ऑक्सीकरण से एटीपी का एक अणु और पांच अणु ए एन ए डी एच के व एक अणु एफ ए डी एच टू का बनता है। एन ए डी एच के, के एक अणु से तीन अणु एटीपी के और एफ ए डी एच टू के एक अणु से एटीपी के दो अणु बनते हैं। इस प्रकार पायरुविक अम्ल के एक अणु से एक प्लस आप देखें फिर कोष्टक तीन गुणे पाँच कोष्टक वन प्लस फिर आप देखें दो, कोष्टक दो इंटू एक बराबर अठारह अणु होते हैं। ठीक है, एटीपी के बनते हैं। ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणु बनते हैं जिसमें छत्तीस अणु एटीपी के प्राप्त होते हैं। ग्लाइकोलिसिस के दौरान भी टू टी एटीपी अणुओं का लाभ होता है, अतः ग्लूकोज के एक अणु के श्वसन के, के को, से कुल दो प्लस छत्तीस यानी कि अड़तीस एटीपी अणु प्राप्त होते हैं। श्वसनीय पदार्थ कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं प्रोटीन प्रमुख श्वसनीय पदार्थ हैं। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का शोषण होता है, इसके बाद वसा का। कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, वसा का भंडार समाप्त होने के बाद ही प्रोटीन का शोषण होता है। शोषण एक अपचयी क्रिया है, इससे शरीर के भार में भी कमी होती है। श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क में मेडुला ऑब्लांगेटा भाग में से किया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं पोषक पदार्थों के बारे में। वे पदार्थ जो जीवों को जीवों में विभिन्न प्रकार की जैविक कार्यों के संचालन और संपादन के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक पदार्थ कहलाते हैं। और उपयोगिता के आधार पर ये पोषक पदार्थ चार प्रकार के होते हैं। ऊर्जा उत्पादक जो ऊर्जा देते हैं, वे पोषक पदार्थ जो ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, जैसे वसा हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया। फिर आप देखेंगे उपापचयी नियंत्रक, वे पदार्थ जो पदार्थ वे पदार्थ पोषक पदार्थ जो शरीर की विभिन्न उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण रखते हैं, जैसे विटामिन हो गया, लवण हो गया, जल हो गया। वृद्धि तथा निर्माण पदार्थ, वे पोषक पदार्थ जो शरीर की वृद्धि और शरीर की टूट फूट की मरम्मत का काम करते हैं, जैसे प्रोटीन करता है। अनुवांशिक पदार्थ, वे पोषक पदार्थ जो अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं, जैसे न्यूक्लिय न्यूक्लिक अम्ल हो गया। तो इस तरह के चार पदार्थ होते हैं। मनुष्य के शरीर में विभिन्न प्रकार विभिन्न कार्यों के लिए निम्नलिखित पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, जल, न्यूक्लिक अम्ल, खनिज लवण। आप लोग कहते हैं ना कि विटामिन डी की कमी है, विटामिन ई की कमी है, विटामिन ए की कमी है। पहले तो आप देखते हैं कि आप लोग जैसे विटामिन सी की अगर कमी रहती थी तो आप लोग आंवले खाते थे, खट्टी चीज़ें खाते थे। लेकिन आजकल आप देखिए टैबलेट आने लगे हैं, उन टैबलेट से आप देखिए विटामिन की पूर्ति की जाने लगी है। कार्बोहाइड्रेट, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एक अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में मिलकर बने कार्बनिक पदार्थ कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। और शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता की 50 से 75% की मात्रा की पूर्ति इन्हीं पदार्थों द्वारा होती है। एक ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में से आप देखेंगे 4.2 किलो कैलोरी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। कार्बोहाइड्रेट के अगर प्रकार देखें तो तीन तरह के होते हैं। मोनोसेकेराइड या कार्बोहाइड्रेट की सबसे सरल अवस्था है, ग्लूकोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया, मैनोज हो गया, ट्राइओज हो गया। डाइसेकर डाइसेकेराइड्स की बात करें तो समान या विभिन्न मोनोसेकेराइड के दो अणुओं के संयोजन से एक डाइसेकेराइड बनता है, जैसे माल्टोज हो गया, सुक्रोज हो गया, लैक्टोज हो गया। पॉलीसेकेराइड मोनोसेकेराइड के कई अणुओं के मिलने से लंबी श्रृंखला वाले अघुलनशील पॉलीसेकेराइड्स का निर्माण होता है। यह आर्थ्रोपोडा के बाह्य कंकाल व सेलुलोज में पाया जाता है। इनके उदाहरण है स्टार्च, ग्लाइकोजन, काइटिन। यहाँ देखिए glucose plus fructose sucrose, glucose plus glucose maltose, glucose plus galactose और ये आप देखेंगे लैक्टोज। कार्बोहाइड्रेट के अगर कार्य आपसे अगर पूछे कभी तो आप लोग याद रखिए, ऑक्सीजन द्वारा शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करना और शरीर में भोजन संचयन की तरह कार्य करना और विटामिन सी का निर्माण करना, न्यूक्लिक अम्लों का निर्माण करना, जंतुओं के बाह्य कंकाल का निर्माण करना, ये भी कार्बोहाइड्रेट का ही काम है। कार्बोहाइड्रेट के अगर कहाँ से मिलेगा ये भी तो मन में आता रहता है, कहाँ से आता है? गेहूं हो गया, मक्का हो गया, बाजरा हो गया, आलू हो गया, शकरकंद हो गया, सलजम हो गया, इन सभी से आपका मिलता है कार्बोहाइड्रेट। फिर बात करते हैं प्रोटीन की। तो प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जे वर्जिलियस ने किया था और यह एक जटिल कार्बनिक यौगिक है जो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बनता है और मानव शरीर का लगभग 15% भाग प्रोटीन से ही निर्मित है। सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन पाया जाता है और ऊर्जा उत्पादन एवं शरीर की मरम्मत दोनों कार्यों के लिए प्रोटीन उत्तरदायी होता है। और मनुष्य के शरीर में 20 प्रकार की प्रोटीन की आवश्यकता होती है, जिनमें 10% का 10 का संश्लेषण उसके शरीर स्वयं करता है और शेष 10 भोजन के द्वारा प्राप्त होते हैं। सोयाबीन और मूंगफली में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है। और आप देखते होंगे, आप लोगों से कहा जाता है, आप लोग अगर मेहनत करते हैं कि सोयाबीन भिगो के खाया करिएगा, मूंगफली खाया करिएगा। एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन 45 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए। प्रोटीन के प्रकार की बात करें तो सरल प्रोटीन, वे प्रोटीन जो केवल अमीनो अम्ल के बने होते हैं सरल प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण के लिए एल्ब्यूमिन्स, मिन्स, ग्लोब्यूलिन्स, हिस्टोन। और संयुग्मी प्रोटीन की बात करें तो वे प्रोटीन जिनके अणुओं के साथ समूह भी जुड़े रहते हैं संयुग्मी प्रोटीन कहलाते हैं। और उदाहरण के लिए क्रोमोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन। व्युत्पन्न प्रोटीन, वे प्रोटीन जो प्राकृतिक प्रोटीन के जलीय अपघटन से बनते हैं व्युत्पन्न प्रोटीन कहलाते हैं, जैसे प्रोटीन्स, पेप्टोन, पेप्टाइड। प्रोटीन के काम क्या होते हैं, कार्य क्या रहते हैं? ये कोशिकाओं, जीव द्रव्य एवं ऊतकों का के निर्माण में भाग लेते हैं। ये शरीर शारीरिक वृद्धि के लिए आवश्यक है। इनकी कमी से शारीरिक विकास रुक जाता है। बच्चों में प्रोटीन की कमी से क्वासी क्वासी और कर और मरा मरास्मस नामक रोग भी होते हैं। आवश्यकता पड़ने पर ये शरीर को ऊर्जा भी देते हैं प्रोटीन। और एक जैव उत्प्रेरक और जैविक नियंत्रण के रूप में भी काम करते हैं। अनुवांशिकी लक्षणों के विकास का नियंत्रण करते हैं। ये संवहन में भी सहायक होते हैं। क्वाशियोरकर इस रोग में बच्चों का हाथ पांव दुबला पतला हो जाता है और एवं पेट बाहर की ओर निकल जाता है। मरास्मस इस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं। फिर आता है वसा फैट। वसा ग्लिसरॉल एवं वसीय अम्ल का एक एस्टर होता है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन विभिन्न मात्राओं में उपस्थित रहते हैं। वसा सामान्यतः 20 डिग्री सेल्सियस ताप पर ठोस अवस्था में होता है, परंतु यदि इस इस ताप पर द्रव अवस्था में हो तो उन्हें तेल कहते हैं। वसा अम्ल दो तरह के होते हैं, संतृप्त और असंतृप्त। असंतृप्त वसा अम्ल मछली के तेल और वनस्पति तेलों में मिलते हैं। केवल नारियल का तेल तथा ताड़ का तेल संतृप्त तेल के उदाहरण है। एक ग्राम वसा से आप देखेंगे 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। सामान्यतः एक वयस्क व्यक्ति को 20 से 30 परसेंट ऊर्जा वसा से प्राप्त होनी चाहिए। शरीर में इनका संश्लेषण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। अगर वसा के आपसे काम पूछे कि इसके मुख्य कार्य क्या है, तो यह शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। यह त्वचा के नीचे जमा होने होकर शरीर के ताप को बाहर नहीं निकलने देता है। यह खाद्य पदार्थों में स्वाद उत्पन्न करती है और आहार को रुचिकर बनाती है। यह शरीर के विभिन्न अंगों को चोट से बचाती है। किससे बचाती है? चोट से बचाती है। और वसा की कमी से त्वचा रूखी हो जाती है, वजन में कमी आ जाती है और शरीर एवं शरीर का विकास रुक जाता है। वसा की अधिकता से शरीर स्थूल हो जाता है और हृदय की बीमारियां होती हैं, रक्तचाप बढ़ जाता है। विटामिन की बात करें तो विटामिन का आविष्कार फंक ने 1911 में किया था और यह एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है। इनमें से कोई कैलोरी नहीं प्राप्त होती है, परंतु ये शरीर के उपापचय में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियम के लिए अत्यंत आवश्यक है। इसे रक्षात्मक पदार्थ भी कहते हैं। घुलनशीलता के आधार पर विटामिन दो प्रकार के होते हैं, जल में घुलनशील विटामिन, विटामिन ए, बी और विटामिन सी। यह वसा एवं या कार्बनिक घोल घोलकों में घुलनशील vitamin, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। विटामिन ए नेत्र, त्वचा, हड्डी और हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूती प्रदान करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। क्या कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर की कोशिकाओं द्वारा नहीं हो, हो सकता और इसकी पूर्ति विटामिन युक्त भोजन से होती है। यह भी विटामिन डी और के का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है। विटामिन डी का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा होता है और विटामिन के जीवाणुओं का द्वारा हमारे कोलन में संश्लेषित होता है और वहाँ से उसका अवशोषण हो, भी हो जाता है। और विटामिन से देखिए क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। विटामिन की कमी से होने वाले रोग और उसके स्रोत, विटामिन ए कहाँ से प्राप्त होता है, विटामिन होगा, इसका रासायनिक नाम, कमी से होने वाले रोग हो गया, स्रोत हो गया जहाँ से विटामिन प्राप्त होता है। जैसे विटामिन ए की बात कर लीजिए, इसे इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है। पूछ लेता है आपसे कई बार कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, रेटिनॉल। रतौंधी संक्रमणों का खतरा, जीरो जीरोप्थेल्मिया और बेरी बेरी, माफ करिए बेरी बेरी तो बी से ये रतौंधी, ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, विटामिन ए। ये कहाँ से कहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं, दूध, अंडा, पनीर, हरी साग सब्जी और मछली के तेल, ठीक है, मछली यकृत तेल। अब विटामिन बी वन की बात करिए, इसे थायमीन कहते हैं, इससे बे वेरी वेरी रोग होता है, वेरी वेरी। और मूंगफली, तिल, सूखा मिर्च, बिना घुली दाल और यकृत, अंडा, सब्जियों से प्राप्त होता है। विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन, ये त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना, जीवा का कटना और खमीर, कलेजी, मांस, हरी सब्जियां, दूध से प्राप्त कर सकते हैं। विटामिन बी थ्री निकोटिन, निकोटिनिमाइड या नियोसिन, इसका रासायनिक नाम है प्लाग्रा, त्वचा दाद या एफ माफ करिए फोर डी सिंड्रोम, ये आपका विटामिन बी थ्री से होता है। मांस, मूंगफली, आलू, टमाटर, पत्ती वाली सब्जियों से ये ले सकते हैं। विटामिन बी फाइव पेंटो पेंटोथेनिक अम्ल, बाल सफ़ेद होना, मंदबुद्धि होना, मांस, दूध, मूंगफली, गन्ना, टमाटर से इसे प्राप्त कर सकते हैं। बी सिक्स पायरी पायरिडॉक्सिन, एनीमिया, त्वचा रोग होता है, यकृत, मांस, अनाज से ले सकते हैं इसे। विटामिन बी सेवन बायोटिन, लकवा, शरीर में दर्द, बालों का गिरना, मांस, अंडा, यक अंडा, यकृत, दूध से आप लोग विटामिन सेवन को ले सकते हैं। विटामिन बी इलेवन फॉलिक अम्ल, एनीमिया, पेचिस रोग, दाल, यकृत, सब्जियां, अंडा सेम से ले सकते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व साइनो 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 कवाल कवालामीन, एनीमिया, पांडु रोग इससे होता है, मांस, कलेजी, दूध से ले सकते हैं इसे। विटामिन सी, क्या विटामिन सी और विटामिन सी एस्कर्बिक एसिड, स्कर्वी, मसूड़े का फूलना, नींबू, संतरा, नारंगी, टमाटर, खट्टे पदार्थ, मिर्च, अंकुरित अनाज, इससे ले सकते हैं। और ये पूछ लेता है स्कर्वी रोग से किससे होता है, तो विटामिन किससे होता है, vitamin C. Vitamin D calciferol, rickets बच्चों में, ऑस्टियोमलेशिया वेस्ट में होता है, मछली, तेल, दूध, अंडे। और विटामिन डी तो आप लोग सूर्य भगवान से भी लेते हैं। विटामिन ई टोकोफेरॉल, जनन शक्ति का कम होना, पत्ती वाली सब्जियां, दूध, मक्खन, अंकुरित गेहूं, वनस्पति तेल से इसे प्राप्त कर सकते हैं। विटामिन के फिलोक्विनोन रक्त का धक्का न बनना, टमाटर, हरी सब्जियां आंत में से उत्पन्न होता है। जल की बात कर लेते हैं। जल तो आप लोगों के लिए जरूरी रहता है। मनुष्य इसे पीकर प्राप्त करता है। हमारे जल हमारे शरीर का प्रमुख अवयव है। शरीर के भाग का पैंसठ से पचहत्तर परसेंट भाग जल है। जल के प्रमुख कार्य की बात करें तो जल हमारे शरीर के ताप को संवेदन, स्वेद, पसीना तथा वाष्पन द्वारा नियंत्रित करता है। शरीर के अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन का महत्वपूर्ण माध्यम भी है। शरीर में होने वाले अधिकतर जैव रासायनिक अभिक्रियाएं जलीय माध्यम से संपन्न होती हैं। पानी में आर्सेनिक विष के कारण केराटोसिस नामक बीमारी होती है। किसके? आर्सेनिक के कारण। न्यूक्लिक अम्ल एक कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फास्फोरस से बने न्यूक्लियोटाइड की बहुलक है जो अल्प मात्रा में हमारी कोशिकाओं में डीएनए और आरएनए के रूप में पाए जाते हैं। इनके प्रमुख कार्य देखें तो अनुवांशिकी गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाना, एंजाइम्स के निर्माण में एवं प्रोटीन संश्लेषण का नियंत्रण करना, एक क्रोमेटिन जाल का निर्माण भी करते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। खनिज लवण मनुष्य खनिज भूमि से प्राप्त न करके भोजन के रूप में ग्रहण करता है। ये शरीर की उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है। गर्भवती स्त्रियों में पर्याप्त कैल्शियम और आयरन की कमी हो जाती है। हमारे शरीर में लगभग पंद्रह से अधिक खनिज लवण अलग अलग रूपों में पाए जाते हैं। शरीर का कुल वजन का चार से पाँच परसेंट होते हैं। ये महत्वपूर्ण खनिज पदार्थ और उनके प्रकार हो गए, जैसे खनिज सोडियम, सोडियम क्लोराइड के रूप में दैनिक मात्रा इसमें दो से पाँच जी। और मुख्य स्रोत देख लीजिए, साधारण नमक, मछली, मांस, अंडे, दूध। और प्रकार की बात करें कार्य की तो यह सामान्यतः कोशिका बाह्य द्रव में धनायन के रूप में का होता है तथा निम्न कार्यों से संबंधित है। पेशियों का संकुचन, तंत्रिका तंतु में तंत्रिका आवेग का संचरण, शरीर में धनात्मक विद्युत अवघट संतुलन बनाए रखना। पोटेशियम एक किलो एक जी ग्राम दैनिक मात्रा हो रही है डेली आपको कितना, लगभग सभी खाद्य पदार्थों में होता है। और सामान्यतः कोशिका द्रव में धनायन धनायन रूप में पाया जाता है। यह निम्न अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। कोशिकाओं में होने वाली अनेक रासायनिक अभिक्रियाएं, पेशीय संकुचन, तंत्रिका आवेग तंत्रिका आवेग का संचरण, शरीर में विभिन्न अवघट संतुलन बनाए रखना। कैल्शियम लगभग एक से एक दशमलव दो ग्राम, दूध, पंडे, दूध, पनीर, अंडे, चना, हरी सब्जियां, साबुत अन्न, रागी, मछली से प्राप्त होता है। यह विटामिन के साथ हड्डियों तथा दांतों को दृढ़ता प्रदान करता है। रुधिर के स्पंदन में भूमिका निभाता है। पेशीय संकुचन प्रक्रिया से समृद्ध है। फास्फोरस एक दशमलव दो ग्राम, दूध, पनीर, हरी पत्तेदार सब्जियां, बाजरा, रागी, गिरी, जई आटा, कलेजा और गुर्दे से प्राप्त होता है। कैल्शियम से समृद्ध होकर दांतों तथा हड्डियों द्वारा को दृढ़ता प्रदान करता है। यह शरीर के तरल पदार्थों के संरचनात्मक संतुलन बनाए रखने में भी सहायक होता है। फिर लोहा, अब आपसे डॉक्टर बोल रहे हैं कि लोहा की कमी है तो आप लोग डायरेक्ट लोहा मत खा ले लग जाना, फिर आप सोचें दो चार कील खा लेते हैं और लोहे की कमी पूरी हो जाएगी। तो बालकों के लिए देखें तो पच्चीस एम जी ग्राम और 35 मिलीग्राम बालिकाओं के लिए। कलेजी, गुर्दे, अंडे का पी, अंडे का पीतल, लोहा, चोकर युक्त आटे की रोटी, बाजरा, रागी, सेब, केला, पालक, अन्य हरी सब्जियों तथा गुड़ में भी न, लोहा लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन के बनने के लिए आवश्यक होता है। यह ऊतक में ऑक्सीजन ऑक्सीकरण के लिए आवश्यक है। आयोडीन 20 मिलीग्राम, मछली, समुद्री खरपतवार, पत्तेदार सब्जियां, आयोडीन नमक से। और यह थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक होता है। गलकंड कंड से बचने के लिए भी आवश्यक है। मैग्नीशियम अत्यल्प सब्जियों से प्राप्त कर सकते हैं। पेशी तंत्र एवं तंत्रिका तंत्र की क्रिया हेतु कैंसर से बचाव के लिए। जस्ता ये भी अल्प, अत्यल्प बिल्कुल कम, यकृत और मछलियों से प्राप्त कर सकते हैं। इंसुलिन कार्यकी के लिए तांबा ये भी कम ही, मांस, मछली, यकृत, अनाज से। हीमोग्लोबिन तथा अस्थियों के निर्माण एवं इलेक्ट्रॉन संवाहक के रूप में। कोबाल्ट ये भी कम ही, मांस, मछली, ता जल, आरबीसी तथा विटामिन बी ट्वेल्व के संश्लेषण हेतु जरूरी रहता है। इन सभी को जरूर याद रखिए, कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, क्या काम रहता है इनका, ठीक है, और कितना लगभग चाहिए। पोषण की बात करें तो संतुलित पोषण वह पोषण जिससे जीव के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो, संतुलित पोषक कहलाते हैं। आजकल दूध को संतुलित आहार नहीं माना जाता है क्योंकि इसमें आयरन और विटामिन सी का अभाव रहता है। संतुलित आहार व्यक्ति की आयु, लिंग, स्वास्थ्य, व्यवसाय पर निर्भर करता है। सामान्यतः एक सामान्य कार्य करने वाले औसत युवा मनुष्य को 3000 से 3500 कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न करने लायक भोजन की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भोजन में लगभग नौ नब्बे ग्राम प्रोटीन, 400 से 500 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 50 से 70 ग्राम वसा, अन्य आवश्यक तत्वों का आवश्यक होना चाहिए। और पुरुष और बालकों को स्त्रियों तथा बालिकाओं की तुलना में अधिक भोजन चाहिए, ठीक है। और खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाता है, C six H five C double O H C double O N A, इसका सूत्र हो गया। भोजन और उसके अवयव, भोजन वे पदा, पोषक पदार्थ हैं जिनको जीव कार्य करने के लिए, वृद्धि और ऊतकों की टूट फूट की मरम्मत के लिए तथा विभिन्न जैव प्रक्रमों को सुचारू रूप से कायम रखने के लिए इसे तीन प्रमुख वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। ऊर्जा प्रदान करने वाले भोज्य पदार्थ, शरीर निर्माण करने वाले भोज्य पदार्थ और प्रतिरोधी क्षमता प्रदान करने वाले भोज्य पदार्थ। राष्ट्रीय पोषण अनुसंधान संस्थान कहाँ है? हैदराबाद में। इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान ये मैसूर में, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान ये लखनऊ में। मानव शरीर की कैलोरी संबंधी आवश्यकताओं की बात करें तो हल्का कार्य करने वालों के लिए आप देखिए, पुरुषों के लिए 2000 कैलोरी, स्त्रियों के लिए 2100 कैलोरी, 8 घंटा कार्य करने वालों के लिए 3000 कैलोरी और महिलाओं में 2500 कैलोरी। कठिन परिश्रम करने वालों के लिए पुरुष के लिए 3600, महिलाओं के लिए 3000।
ठीक है, संतुलित आहार हो गया, ये देख लीजिए जरूरी है। एक खाद्य पदार्थ हो गया सामान्य, वयस्क पुरुष के लिए मध्यम और कठोर काम जो करते हैं, वयस्क महिला के लिए और बच्चों के लिए, बालक के लिए, बालिका के लिए। ठीक है, जैसे गेहूं की बात करें, अन्न की गेहूं चावल, तो सामान्यतः आप देखें 400, 500 और 600 कठोर, ये आप देखिए कि एक तरह से ग्राम में। और सामान्यतः आप देखिए प्रतिदिन की बात हो रही है। और महिलाओं में आप देखिए 400, 400 मध्यम काम जो करती हैं, 440, 575। बच्चों में देखिए 1 से 3 बालों को 175, दो, 4 से 6 ये 270। बालक में देखेंगे जो 10 से 18 साल के होंगे 420 और बालिकाओं में 380 जो सो-, 10 से 16 होंगी। दालों की बात करें तो 40 ग्राम, 50 ग्राम क्रमशः 60 ग्राम। महिलाओं में देखिए 40, 45, 50 और बच्चों में 1 से 3 में 35 और 4 से 6 में 35 और बालक में 4 से 10 से 18 में 45 और बालिका में 45। पत्तेदार सब्जियां 40 ग्राम, ठीक है, किलो नहीं, फिर आप सोचिए 40 40, यहाँ 100 100 100 50 और 40 50 50 50। सब्जियां अन्न 60 70 80 और महिलाओं में 40 40 100 और बच्चों में 0 से 1 से 3 20, 4 से 6 20 30 और 10 से 18 बालक में 50 और 10 से 16 बालिका में 50। दूध की बात करें 150, 200, 250, महिलाओं में 100, 150, 200, बच्चों में 300 और 4 से 6 250, बालक में दस सौ, 10 से 18 250 और बालिका में 250। गुड़ या शक्कर, ये दूध हो गया। कंदमूल ये देख सकते हैं 50 60 80, 50 50 60, 10 20 30 30। गुड़ शक्कर 30 35 50, 20 20 40, 30 20 45 45। वसा व तेल 40 45 65, 20 25 40, 15 25 40 35। भोजन विषाक्तता का कारण लैक्टोबैसिलस होता है। इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं एक सामान्य जानकारी के लिए, 1 से 2 बार पढ़िएगा और छोड़ दीजिएगा, ठीक है, ज़्यादा परेशान, ज़्यादा परेशान नहीं होना है आपको। अब बात करते हैं मानव रोग, इनसे क्वेश्चन आते हैं। परजीवी द्वारा होने वाले रोग, ये रोग हो गया, प्रभावित, प्रभावित, प्रभावित अंग हो गया और परजीवी हो गया, इसका वाहक मच्छर हो गया, लक्षण हो गया। मलेरिया तिली एवं आरबीसी से प्रभावित होती है। प्लाज्मोडियम परजीवी से होता है, मादा एनाफिलिस से, और ठंड के साथ बुखार चढ़ता है। पायरिया, पायरिया मसूड़ों में होता है, एंटी अमीबा जिंजिवेलिस के द्वारा, और मसूड़ों से रक्त का निकलना, सोने की बीमारी मस्तिष्क से संबंधित है, इससे प्रभावित होता है। ट्रेपेनोसोमा सीसी मक्खी के द्वारा वो बहुत नींद के साथ बुखार आता है। पेचिस आंत में इससे प्रभावित होती। एंटी अमीबा हिस्टोलिटिका और श्लेष्मा खून के साथ दस्त। कालाजार अस्थि मज्जा इससे प्रभावित होता है। लीशमीनिया डोनावानी बालू बालू मक्खी से तेज बुखार इससे होता है। जीवाणुओं के बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले रोग की बात करें तो बीमारी हो गई, प्रभावित अंग हो गया, जीवाणु के नाम हो गया, लक्षण हो गया। टेटनस तंत्रिका तंत्र इससे प्रभावित होता है। क्लोस्ट्रीडियम टेनी के द्वारा हो टेन, टे, टेनी के द्वारा होता है। तेज बुखार, शरीर में ऐंठन, जबड़ा बंद होना। हैजा आंत से संबंधित है। वीबीओ कोलेरी और लगातार दस्त उल्टियाँ। टाइफाइड आंत से संबंधित। साल्मोनेला टाइफी से तेज बुखार से दर्द। क्षय रोग फेफड़ा से संबंधित। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बार बार खांसी के साथ कफ रक्त निकलना। डिप्थीरिया श्वास से नली से संबंधित। कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरी सांस लेने में कठिनाई एवं दम घुटना। प्लेग फेफड़ा कारब दोनों पैर के बीच। पस्चुरेलिया पेस्टिस बहुत तेज बुखार, शरीर व गिल्टियाँ। काली खांसी श्वसन तंत्र। हीमोफिलस पर्टुसिस लगातार खांसी आना। निमोनिया फेफड़े से संबंधित। डिप्लोकोकस न्यूमोनी तेज बुखार, फेफड़ों में सूजन। कोढ़ तंत्रिका तंत्र त्वचा। माइकोबैक्टीरियम लेप्री शरीर पर चकते तंत्रिका तंत्रिकाएं प्रभावित। गोनोरिया मूत्र मार्ग। नाइसेरिया गोनोरियाई मूत्र मार्ग में सूजन। सिफिलिस सिसन और टेपोनवा पेलेडम और सिसन में घाव। मैकुलास ने 1827 में सर्वप्रथम मलेरिया शब्द का प्रयोग किया था। मलेरिया रोग की पुष्टि रक्त की बूंद तथा पीएफ मामलों के लिए आरडी किट से सूक्ष्मदर्शी जांच द्वारा की जाती है। लेओरन ने 1880 में मलेरिया से पीड़ित व्यक्ति के रुधिर में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम की खोज की थी। रोनाल्ड रास अठारह सौ सतासी में मलेरिया परजीवी द्वारा मलेरिया होने की पुष्टि की और बताया कि मच्छर इसका वाहक है। मलेरिया रोग में लाल रुधिराणु जो आरबीसी होते हैं नष्ट हो जाते हैं और रक्त में कमी आ जाती है। इसके उपचार में कुनैन, पेलुड्रिन, क्लोरोक्वीन, पैमाक्वीन औषधि लेनी चाहिए। अठारह सौ बयासी में जर्मन वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने कोलेरा और टीबी की जीवाणुओं की खोज की थी। लुई पाश्चर ने रेबीज का टीका, दूध का पाश्चुराइजेशन की खोज की थी। बच्चों में डीपीटी टीका उन्हें डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस रोग प्रतिरक्षीकरण से के लिए, इसमें डिप्थीरिया शामिल है, काली खांसी है और टिटनेस है। ठीक है, अब वायरस के द्वारा देख लीजिए, विषाणु के द्वारा एड्स ये बीमारी हो गई, प्रभावित अंग हो गया, विषाणु के नाम हो गए, लक्षण हो गए। एड्स आप देखेंगे प्रतिरक्षा प्रणाली इससे प्रभावित होती है, एचआईवी वायरस के कारण होता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता का नष्ट हो जाना, डेंगू ज्वार, हड्डी तोड़ बुखार, संपूर्ण शरीर के खासकर सिर, आंख और जोड़ में, जोड़ से संबंधित अरबी अरबो वायरस के द्वारा आंख, पेशियां, सिर तथा जोड़ों में दर्द होता है। पोलियो गला, रीढ़, नाड़ी संस्थान से संबंधित और पोलियो इसका वायरस है। ज्वार, बदन में दर्द, रीढ़ की हड्डी, आंत की कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं। इन्फ्लुएंजा संपूर्ण शरीर, मैक्सो वायरस और गलशोथ, छींक, बेचैनी, चेचक संपूर्ण शरीर, वेरियोला वायरस, तेज बुखार, शरीर पर लाल लाल दाने। छोटी माता संपूर्ण शरीर पर, वेरी वेरीसेला वायरस, हल्का बुखार, शरीर पर पित्तिकाएं। गलशोथ, पैराथायराइड ग्रंथि, ज्वर के साथ मुँह के साथ मुँह खोलने में कठिनाई। खसरा संपूर्ण शरीर, मॉर्बिली वायरस, शरीर पर लाल दाना। ट्रैकोमा आंख से संबंधित, आंख लाल होना, आंख में दर्द होना। हेपेटाइटिस या पीलिया यकृत से संबंधित है, पेशाब पीला, आंख एवं त्वचा पीला हो जाना। रेबीज तंत्रिका तंत्र, रेबडो वायरस से रोगी पागल हो जाता है, जीभ बाहर निकला निकालता है। और मेनिंजाइटिस ये मस्तिष्क से संबंधित है, तेज बुखार। हार्पिस त्वचा, हार्पिस और त्वचा में सूजन हो जाना। इन सबसे क्या रहता है कि कई बार आपका क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। एड्स के देख लीजिए, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। जीका बुखार, जिसे जीका रोग के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जीका वायरस के कारण उत्पन्न होता है, जिसका जिस जीका बुखार मुख्यतः एडीज प्रकार के मच्छर के काटने से होता है। शारीरिक संबंध बनाने और खून बढ़ाने चढ़ाने से भी इसके फैलने की संभावना होती है। यह रोग गर्भवती माँ से गर्भस्थ शिशु में जा सकता है और शिशु के सिर की अपूर्ण विकास की वजह बन सकता है। इसके अधिकांश मामले साठ से अस्सी में कोई लक्षण नहीं दिखते हैं। यदि कोई लक्षण दिखते हैं तो वे लक्षण इस प्रकार के होते हैं: बुखार, लाल आंखें, जोड़ों में दर्द से दर्द, लाल चकते, ठीक है। हेलमिन्थस द्वारा होने वाली बीमारी है अतिसार। इस रोग का कारण आंत में मौजूद एस्केरिस लुम्ब्रिकोइडीज नामक अंतःपरजीवी प्रोटोजुआ नीमेटोड है, जो घरेलू मक्खी द्वारा प्रसारित होता है। इसमें आंत में घाव हो जाता है और इसमें प्रोटीन पचाने वाले एंजाइम ट्रिप्सिन नष्ट हो जाते हैं। यह रोग बच्चों में अधिक पाया जाता है। फाइ फाइलेरिया, यह रोग फाइलेरिया बैंकोफटाई नामक कृमि से होता है। इस प्रकार इस कृमि का संचार क्यूलेक्स मच्छरों के दंश से होता है। इस रोग में पैरों, बेसन कोषों तथा शरीर के अन्य भागों में सूजन हो जाता है। इस रोग को हाथी पांव भी कहते हैं। हाथी पांव आप लोगों ने देखा भी होगा। फफूंद द्वारा होने वाली बीमारियां, दमा, मनुष्य के फेफड़ों में एस्परजिलस फ्यूमिगेट्स नामक कवक के स्पोर पहुंचकर वहां जाल बना बनाकर फेफड़ों का काम अवरुद्ध कर देता है। यह एक संक्रामक रोग है।
एथलीट फुट, यह रोग टेनिया पेडिस नामक कवक से होता है। यह त्वचा का संक्रामक रोग है जो पैरों की त्वचा के फटने, कटने और मोटे होने से होता है। खाज, यह रोग एकेरस एस्केवीज नामक कवक से होता है। इसमें त्वचा में खुजली होती है और सफेद दाग पड़ जाते हैं। गंजापन एटेनिया कैपिटिस नामक कवक से होता है। इसमें सिर के बाल गिर जाते हैं। दाद, यह रोग ट्राई ट्राइकोफाइटान लेरुकोकस नामक कवक से होता है। यह संक्रामक रोग है। इसमें त्वचा पर लाल रंग के गोले पड़ जाते हैं। तो इन्हें भी याद रखिएगा। मनुष्य में होने वाले अनुवांशिक रोग भी हैं, जैसे वर्णांधता। इसमें रोगी को लाल एवं हरा रंग पहचानने की क्षमता नहीं होती है। कलर ब्लाइंडनेस भी कहते हैं इसे। इसमें लाल रंग का द्वार हरा दिखाई पड़ने लगता है। इस रोग से मुख्य रूप से पुरुष प्रभावित होता है। स्त्रियों में यह तभी होता है जब इसके दोनों गुणसूत्र एक्स एक्स प्रभावित हों। इस रोग को वाहक स्त्रियां होती हैं। हीमोफीलिया, इस रोग में व्यक्ति के चोट लगने पर आधा घंटे से 24 घंटे सामान्यतः समय अंतराल औसत 2 से 5 मिनट तक रक्त का धक्का नहीं बनता है। वैसे आप देखिए सामान्यतः दो से तीन, दो से पाँच मिनट में बन जाता है। जब आपको घाव लग जाए वहाँ से खून निकलना बंद हो जाता है। लेकिन अगर हीमोफीलिया से कोई पीड़ित है, कोई रोग व्यक्ति है, तो वो चौबीस हो सकता है कि आप सोचिए आधे घंटे से 24 घंटे तक उसका खून ना रुके, ना आपका रक्त का धक्का ना बने। यह मुख्यतः पुरुषों में होता है, स्त्रियों में यह रोग तभी हो सकता है जब इसके दोनों गुणसूत्र एक्स एक्स प्रभावित हों। इस रोग की वाहक स्त्रियां होती हैं। हेल्डेन का मानना है कि रोग ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया से प्रारंभ हुआ था। फिर आप लोगों ने सुना होगा टर्नर सिंड्रोम, यह रोग स्त्रियों में होता है। इस रोग को ग्रसित स्त्रियों में गुणसूत्र की संख्या 45 होती है और इसमें शरीर अल्प विकसित, कद छोटा, वक्ष चपटा होता है, जननांग पर या अविकसित होते हैं जिससे बांझ होती है। ठीक है। फिर आप देखेंगे क्ली क्लीनीफेल्टर सिंड्रोम, यह रोग पुरुषों में होता है। इस रोग से ग्रसित पुरुषों में गुणसूत्रों की संख्या सैंतालीस होती है। इसमें पुरुषों का वृषण अल्प विकसित एवं स्तन स्त्रियों के समान विकसित हो जाते हैं। इस रोग से ग्रसित पुरुष नपुंसक होता है। फिर आप देखेंगे डाउन सिंड्रोम, इस रोग से ग्रसित रोगी मंदबुद्धि, आंखें टेढ़ी, जीभ मोटी, अनियमित शारीरिक ढांचा होता है, इसे मंगोलिज्म भी कहते हैं। पटाऊ सिंड्रोम, इसमें रोगी का ऊपर का ओंठ बीच से कट जाता है, तालू में दरार हो जाती है। इस रोगी में इस रोग से रोगी मंदबुद्धि, नेत्र रोग आदि से प्रभावित हो सकता है। क्या हो सकता है? आदि से प्रभावित हो सकता है। कुछ अन्य रोग हैं आपके, पक्षाघात या लकवा जिसे आप कहते हैं। इस रोग में कुछ ही मिनटों में शरीर के आधे भाग को लकवा मार जाता है, या जहां पक्षाघात होता है वहां की तंत्रिकाएं निष्क्रिय हो जाती हैं। इसका इसका कारण अत्यधिक अधिक रक्तदाब के कारण मस्तिष्क की कोई धमनी का फट जाना अथवा मस्तिष्क को अपर्याप्त रक्त की आपूर्ति होना। एलर्जी, कुछ वस्तु जैसे धूल, धुआं, रसायन, कपड़ा, सर्दी किन्हीं विशेष व्यक्तियों के लिए हानिकारक हो जाते हैं और उनके शरीर में विपरीत क्रिया होने लगती है, जिससे अनेक बीमारियां हो जाती हैं। खुजली, फोड़ा, फुंसी, शरीर में सूजन आ जाना, काला दाग, एक्जिमा आदि एलर्जी के उदाहरण हैं। सेजोफीनिया, यह <clears throat> मानसिक रोग है जो प्रायः युवा वर्ग में होता है। ऐसा रोग कल्पना करें, कल्पना को ही सत्य समझता है, वास्तविकता को नहीं। ऐसे रोगी आलसी, अलगावहीन, आवेशहीन होते हैं। विद्युत आक्षेप चिकित्सा इसमें काफ़ी सहायक होता है। मिर्गी, इसे आप अपस्मार रोग कहते हैं। यह मस्तिष्क के आंतरिक रोगों के कारण होता है। इस रोग में जब दौरा पड़ता है तो मुँह से झाग निकलता है और मल पेशाब भी निकलता है। फिर आप देखें डी पिलोपिया, यह रोग आंख की मांसपेशियों के पक्षाघात के कारण होता है। कैंसर, मनुष्य के शरीर में किसी भी अंग में तुच त्वचा से लेकर अस्थि तक यदि कोशिका वृद्धि अनियंत्रित हो जाए तो इससे परिणाम स्वरूप कोशिकाओं में अनियमित गुच्छा बन जाता है और इस अनियमित कोशिकाओं के गुच्छे को कैंसर कहते हैं। कैंसर को स्थापित होने में समय लगता है, उसे लेटेंट पीरियड कहते हैं। कीमोथेरेपी कैंसर रोग के उपचार के लिए दी जाती है। उत्कृष्ट गैस रेडोन कैंसर का के इलाज में प्रयुक्त किया जाता है। कीमोथेरेपी शब्द को वर्ष 2013 में पाउल एह एहरलिच ने दिया दिया, जिन्हें आधुनिक रसो चिकित्सा का पिता भी कहते हैं। बीमारी के उपचार में रसायन का उपयोग कीमोथेरेपी कहलाता है। कैंसर मुख्यतः चार प्रकार का होता है। कार्सिनोमास, इसकी उत्पत्ति उपकला ऊतकों से होती है। सार्कोमास, यह कैंसर संयोजी ऊतक, अस्थियों, उपास्थियों, पेशियों में होता है। ल्यूकीमियास, यह ल्यूकोमाइटस में असामान्य वृद्धि के कारण होता है। लिम्फोमास, यह कैंसर लसिका गांठों एवं पीला में होता है। रेडियो सक्रिय स्ट्रोंशियम नब्बे के कारण अस्थि कैंसर हो जाता है। चिकनगुनिया भी सुना होगा, यह दुर्बल बनाने वाला गैर घातक वायरल बीमारी है जिसका प्रकोप भारत में 36 से वर्ष बाद 2006 में हुआ था। यह चिकनगुनिया वायरस से होता है। यह मादा एडिस मच्छर, मुख्यतः एडिस इजिप्टी मच्छर के काटने से होता है। मनुष्य चिकनगुनिया वायरस का मुख्य स्रोत है। मच्छर संक्रमित हो व्यक्ति को काटकर अन्य लोगों को काटते हैं, जिससे यह बीमारी फैलती है। संक्रमित व्यक्ति से यह बीमारी किसी और को नहीं हो सकती है। इटाई इटाई नामक रोग से आप सभी को मालूम होना चाहिए कि कैडमियम के कारण होता है ये इटाई इटाई नामक रोग, कैडमियम के कारण। ELISA, enzyme linked immune sorbent assay, यह एचआईवी वायरस की जांच करने की एक प्रणाली है। इससे पता चलता है कि व्यक्ति एड्स से पीड़ित है या नहीं। इसे एलिटा एलिसा टेस्ट कहते हैं। ये पूछ लेगा आपसे कि एलिटा एलिसा टेस्ट से किसकी जांच करते हैं, ठीक है, तो जरूर याद रखिएगा। Western blot blot test, western blot test यह एचआईवी संक्रमण की खास जांच है जो पॉजिटिव होने पर बताता है कि व्यक्ति एचआईवी से ग्रसित है। एच आई वी पी चौबीस एंटीजन, एचआईवी की स्पष्ट जांच, इससे रोग की तीव्रता की जानकारी मिलती है। सी डी फोर काउंट, यह इस परीक्षण से रोगी की प्रतिरोधक क्षमता का आकलन किया जाता है।
Nucleic nucleic acid test, nucleic acid एप्लीकी एप्लीफिकेशन टेस्ट की एडवांस तकनीक सीधे एचआईवी वायरस के जेनेटिक तत्व का पता लगा लेती है। यह तकनीक ब्लड डोनर के रक्त में मौजूद बहुत ही कम स्तर के संक्रमण का पहचान कर लेता है। इस जांच की मदद की से एक सप्ताह के संक्रमण को भी पकड़ा जा सकता है। विषाणु से संक्रमित शरीर की कोशिकाएं इंटरफेरॉन नामक प्रोटीन बनाती हैं। H I V H I V H I V positive लोगों के लिए एंटी एंटी रिट्रोवायरस थेरेपी की व्यवस्था की गई है। एआरटी सेवाओं की शुरुआत एक अप्रैल 2004 को की गई थी। वर्तमान में एड्स के उपचार के लिए एजी एजिडोथाइमिन मिडिन औषधि का प्रयोग किया जाता है। डेंगू ज्वार मादा एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से फैलता है। हमारे देश में डेंगू ज्वार का पहला मामला उन्नीस सौ तिरसठ में कोलकाता में सामने आया था। डेंगू ज्वार के कारण मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। यहाँ कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए। कुछ ये आपके टीका है। बीसीजी बेसिलस कलमेटर ग्यूरिन जन्म पर तपेदिक से सत्तर परसेंट तक सुरक्षा देता है। डीपीटी डिप्थीरिया पिट्यूसिस और टिटनस टॉक्सोइड ये छः दस चौदह सप्ताह और छः सोलह से चौबीस माह की आयु में दिया जाता है। ये नब्बे से निन्यानवे परसेंट तक सुरक्षा देता है। ओपीवी पोलियो छः दस चौदह सप्ताह और सोलह से आप देखिए चौबीस माह की आयु और संस्थान जन्म के समय खुराक में सौ सुरक्षा सौ परसेंट तक सुरक्षा देता है। आप लोगों ने पोलियो का लिया होगा छोटे बचपन में। खसरा नौ से बारह माह की आयु पर दिया जाता है, इससे सौ परसेंट सुरक्षा मिलती है। डीटी डिप्थीरिया और टिटनस टॉक्सोस टॉक्सोइड पाँच वर्ष की आयु में दिया जाता है। टीटी टिटनस टॉक्सोइड दस वर्ष और सोलह वर्ष की आयु में दिया जाता है। टीटी गर्भवती महिलाओं के लिए दो खुराक या अगर या अगर तीन वर्ष के भीतर टीका लगा है तो एक खुराक दी जाती है। ये प्रमुख आपके केंद्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम हो गए। राष्ट्रीय आयोडीन अल्पता विकार नियंत्रण केंद्र उन्नीस सौ बासठ में, राष्ट्रीय दृष्टिहीनता नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस सौ छिहत्तर में, राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम उन्नीस सौ बयासी में, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन में, राष्ट्रीय तपेदिक नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस सौ संतानवे में, प्रजनन एवं बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में, पल्स पोलियो कार्यक्रम उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे, समन्वित रोग निगरानी परियोजना ये उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे, जननी सुरक्षा योजना सन दो हज़ार तीन चार, वंदे भारत योजना सन दो हज़ार चार में। पोलियो वैक्सीन के विकास का विकास उन्नीस सौ बानवे में जोनस साल्क और उन्नीस सौ बासठ में अल्बर्ट साबिन द्वारा किया गया था। पोलियो वायरस तीन प्रकार के होते हैं, टाइप एक, टाइप दो, टाइप तीन। इसी आधार पर विश्व में पोलियो रोगियों की संख्या तीन श्रेणी होती है। सबसे कम मरीज टाइप दो के और अधिकतर टाइप तीन के मरीज होते हैं। इसलिए पोलियो से निपटने के लिए अधिकतर वैक्सीन टाइप तीन के लिए तैयार होती है और इसका विषाणु सबसे छोटा होता है। क्या होता है? सबसे छोटा होता है, ये भी याद रखना चाहिए।
ये विविध चिकित्सा संबंधी आविष्कार, विटामिन की खोज फंक ने, विटामिन बी की खोज मैकुलन ने, विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने। ये क्वेश्चन आ जाता है। स्टेप्टोमाइसिन बॉम्ब्स ने, बॉम्ब्स वॉम्स मैन ने, होम्योपैथी हैनीमैन ने, open heart surgery Walt Walter Lilliehööl ने, प्रथम परखनली शिशु एडवर्ड्स एवं स्टेप्टो ने, एंटीजन लैंडस्टीनर, क्लोरोफॉर्म हैरिसन तथा Simpson, Terramycin, phenyl, diabetes, waiting, polio vaccine John E Salk, bacteria Leeuwenhoek, RNA James Watson तथा आर्थर are, मलिया परजीवा व चिकित्सा Ronald Ross, vitamin A McCulloch, vitamin C Holcott और सल्फा ड्रग्स डागमैक, हृदय प्रत्यारोपण क्रिश्चियन बर्नार्ड, लिंग हार्मोन स्टेनाच, गर्भ निरोधक गोलियां पिनकस, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ आई न्यूवन, इंसुलिन बेटिंग, चेचक का टीका Edward Jenner, TB bacteria Robert Koch, penicillin Alexander Fleming, BCG urine Calmette, रक्त परिवर्तन Karl Landsteiner, DNA James Watson तथा किक, और पेचिश तथा प्लेग की चिकित्सा कैटाजाटोज, जंपिंग जीन सिद्धांत बारबरा मैक्लिंटोक, रेगुल रेगुलेटरी जीन सिद्धांत ए जैकब और मोनोड, डीएनए संश्लेषण कॉर्नवर्नबर्ग, प्राकृतिक वर्णवाद चार्ल्स डार्विन, स्टेथोस्कोप का आविष्कार लेनेक, चेचक का टीका प्रतिरक्षण तकनीकी एडवर्ड जेनर, हृदय का प्रथम प्रतिस्थापन क्रिश्चियन बर्नार्ड, होम्योपैथी के संस्थापक हाइनेमैन, पुनराव पुनरावर्तन सिद्धांत अर्नस्ट हैकेल, लेप्रोसी बेसिलस का आविष्कार हैंसेन, रेबीज रोधी टीका लुई पाश्चर, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक लिस्टर, प्रथम एंटीबायोटिक की खोज पेनिसिलिन की ए फ्लेमिंग ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। प्रमुख चिकित्सा उपकरण हो गए पेसमेकर, हृदय गति कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने हेतु इसका प्रयोग करते हैं। कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन, संपूर्ण शरीर में किसी सामान्य असामान्य या विकृति का पता लगाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। आप लोगों ने सुना होगा सीटी स्कैन। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, हृदय संबंधी असामान्यताओं का पता लगाने के लिए। Auto analyser, glucose, urea, cholesterol आदि की जांच के लिए। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ, मस्तिष्क की विकृतियों का पता लगाने के लिए। एमआरआई, मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग का द्वारा संपूर्ण शरीर में असामान्य या विकृति का पूर्ण सही पता लगाने के लिए इसका उपयोग करते हैं।
विज्ञान की कुछ शाखाएं हो गई, इन्हें भी देख लीजिए। एनाटॉमी यह जीव विज्ञान की वह शाखा है जो शरीर की आंतरिक संरचना से संबंधित है। एंथ्रोपोलॉजी यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें मानव के विकास, रीति रिवाज, इतिहास, परंपराओं से संबंधित विषयों का अध्ययन किया जाता है। एस्ट्रोलॉजी या विज्ञान या विज्ञान मानव के जीवन पर विभिन्न नक्षत्रों के प्रभाव का अध्ययन करती है, इसे ज्योतिष शास्त्र भी कहते हैं। एस्ट्रोनॉमी या खगोलीय पिंड का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। फिर आप देखेंगे सिरेमिक्स, यह टेक्नोलॉजी की वह शाखा है जो चीनी मिट्टी के बर्तन तैयार करने से संबंधित है। ऑन्कोलॉजी कैंसर का अध्ययन। यूजेनिक्स, ये आप देखेंगे आनुवांशिकी घटकों में हेर फेर फेर बदल के कारण मनुष्य में हुए परिवर्तन से संबंधित। एपिडेमियोलॉजी महामारी रोग के अध्ययन से संबंधित। मकड़ एरेनियोलॉजी मकड़ों मकड़ों का अध्ययन। कीमो कीमोथेरेपी यह चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा है जिसमें रासायनिक यौगिकों से उपचार किया जाता है। कॉस्मोलॉजी यह समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा है। क्रायोजेनिक्स यह निम्न ताप के विभिन्न प्रयोगों नियंत्रणों का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। इकोलॉजी यह विज्ञान वनस्पति तथा प्राणियों के वातावरण या प्रकृति से संबंधों का अध्ययन करता है। एंटोमोलॉजी जंतु विज्ञान की वह शाखा जो कीट पतंगों का व्यापक अध्ययन करती है। एपिडेमियोलॉजी चिकित्सा विज्ञान की यह शाखा महामारी और उनके उपचार से संबंधित है। एक्सबायोलॉजी इसमें पृथ्वी को छोड़कर अन्य ग्रहों उपग्रहों पर जीवन की संभावना का अध्ययन किया जाता है। जियोलॉजी भूगर्भ संबंधी अध्ययन, उसकी बनावट, संरचना आदि का अध्ययन इस विज्ञान के द्वारा किया जाता है। जेरोंटोलॉजी वृद्धावस्था से संबंधित तथ्यों का अध्ययन इस विज्ञान के द्वारा होता है। हॉर्टिकल्चर फूल, फल फूल व साग सब्जी उगाने, बाग लगाने, पुष्प उत्पादन का अध्ययन इस विज्ञान द्वारा किया जाता है। फिर आप देखेंगे हाइड्रोपैथी, इस विज्ञान के द्वारा पानी से रोगों की चिकित्सा होती है। हाइजीन स्वास्थ्य की देखभाल करने वाला यह स्वास्थ्य का विज्ञान है। होलोग्राफी यह लेजर पुंज की सहायता से त्रिविमीय चित्र बनाने वाली एक विधि है। हॉरोलॉजी यह समय मापने वाला विज्ञान है। मैमोग्राफ ग्राफी यह स्त्रियों में पाए जाने वाले ब्रेस्ट कैंसर की जांच करने वाली चिकित्सा विज्ञान की शाखा है। मेटियोलॉजी मौसम की दशाओं दशाओं में होने वाले क्रियाओं व परिवर्तनों का अध्ययन इस विज्ञान के द्वारा किया जाता है। मॉर्फोलॉजी पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्राणियों तथा पौधों की संरचना, रूप, विकार आदि का अध्ययन इस विज्ञान के द्वारा किया जाता है। न्यूरोलॉजी मानव शरीर की नाड़ियों या, या तंत्रिकाओं का अध्ययन तथा उपचार इस विज्ञान के द्वारा किया जाता है। ओडोंटोग्राफी दांतों का अध्ययन करने वाली चिकित्सा विज्ञान है कि यह शाखा है। ऑप्टिक्स इस प्रकाश के प्रकार व गुणों का अध्ययन करने वाली भौतिक शास्त्र की यह शाखा है। ऑर्नियो और ऑर्निथोलॉजी इस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है।
ऑस्टियोलॉजी प्राणियों, प्राणी विज्ञान की इस शाखा में हड्डियों का अध्ययन किया जाता है। पोमोलॉजी यह विज्ञान फलों के अध्ययन से संबंधित है। सिस्मोलॉजी विज्ञान की शाखा शाखा द्वारा भूकंपों का अध्ययन किया जाता है। एरोनॉटिक्स इस विज्ञान की शाखा के अंतर्गत वायुयान संबंधी तथ्यों का अध्ययन करते हैं। एस्थेट एस्थेटिक्स इस विज्ञान इस शाखा के अंतर्गत सौंदर्य ललित कला शास्त्र का अध्ययन करते हैं। एग्रोस्टोलॉजी यह घासों से संबंधित विज्ञान की शाखा है। अर्बोरिकल्चर यह वृक्ष उत्पादन संबंधी विज्ञान की शाखा है। आर्कियोलॉजी या पुरातत्व संबंधी विज्ञान की शाखा है। एस्ट्रोफिजिक्स या नक्षत्रों के भी भौतिक रूप से संबंधित खगोलीय अर्थात खगोलीय खगोल भौतिकी विज्ञान की शाखा है। कैलिस कैलिस्थेनिक्स इस शाखा के अंतर्गत शारीरिक सौंदर्य एवं शक्तिवर्धक व्यायामों की व्यायामों की विधियां संबंधी ज्ञान का अध्ययन है। कॉन्कोलॉजी इस शाखा के अंतर्गत शंख विज्ञान मोलस्क विज्ञान का अध्ययन होता है। कॉस्मोगोनी इस शाखा के अंतर्गत ब्रह्मांडोत्पत्ति सिद्धांत का अध्ययन होता है। कॉस्मोग्राफी इस शाखा के अंतर्गत विश्व रचना संबंधी ज्ञान का अध्ययन होता है। कैप्टोग्राफी इस शाखा के अंतर्गत गुण लेखन या बीज लेखन संबंधी ज्ञान का अध्ययन होता है। एपिग्राफी इस शाखा के अंतर्गत शिलालेख संबंधी ज्ञान का अध्ययन होता है। एथनोग्राफी इस शाखा के अंतर्गत मानव जाति का अध्ययन होता है। एथोलॉजी इस शाखा के अंतर्गत प्राणियों के आचार और व्यवहार का अध्ययन होता है। जीनोकोलॉजी इस शाखा के अंतर्गत जीवों की जातियों का विभेदों का अध्ययन होता है। जियोडेसी इस शाखा के अंतर्गत भूमि भूगणित ज्ञान का अध्ययन किया जाता है। जियोमेडिसिन यह औषधि शास्त्र की वह शाखा है जो जलवायु व वातावरण का स्वास्थ्य पर प्रभाव पर प्रभाव का अध्ययन करती है। हेलियोथेरेपी सूर्य के प्रकाश से चिकित्सा करने की प्रक्रिया को कहते हैं। हाइड्रोपोनिक्स इस शाखा के अंतर्गत जल संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। हाइड्रोस्टेटिक्स इस शाखा के अंतर्गत द्रव स्थितिक का अध्ययन की होता है। लेक्सिकोग्राफी यह शब्द को संकलन तथा लिखने की कला है। न्यूमेरोलॉजी यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंकों का अध्ययन किया जाता है। न्यूमिस्मेटिक्स इस विज्ञान की शाखा के अंतर्गत पुराने सिक्कों का अध्ययन होता है। फाइकोलॉजी इस शाखा के अंतर्गत शैवालों का अध्ययन होता है। से, सेलिनोलॉजी इस शाखा के अंतर्गत चंद्रमा के मूल स्वरूप तथा गति के वर्णन का अध्ययन किया जाता है। सेरीकल्चर इस शाखा के अंतर्गत रेशम के कीड़े के पालन और उनमें रेशम के उत्पादन का अध्ययन होता है। टेलीपैथी इस शाखा के अंतर्गत मानसिक संक्रमण की प्रक्रिया का अध्ययन होता है। हैप्नोलॉजी नींद का अध्ययन। टॉक्सिकोलॉजी इस अध्ययन शाखा के अंतर्गत विषयों के बारे में अध्ययन होता है, तो इसे भी याद रख लीजिए। महत्वपूर्ण जानकारियां हैं। सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग है। सबसे बड़ा कवि गोरिल्ला। सबसे छोटा स्तनी छछूंदर अंडजरायुज स्तनी कंगारू। सबसे व्यस्त मानव हृदय हृदय मानव अंग हृदय। सबसे बड़ा जीवित सरीसृप टर्टल कछुआ समुद्री। सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कटिपुज पक्षी स्थाइनी टेल्ड स्विफ्ट।
सबसे तेज दौड़ने वाला जंतु चीता, सबसे बड़ा सर्प पाइथन, सबसे छोटा पक्षी हमिंगबर्ड पक्षी, सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का, सबसे ऊंचा स्तनी जिराफ अफ्रीका में, सबसे बड़ा तथा भारी स्तनी नीली हेल, सबसे बड़ा स्थलीय स्तनी अफ्रीकी गधी हाथी, अंडप्रजक स्तनी एकिडना तथा डक बेल प्लेटिपस। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और भी हैं, इन्हें भी देख लीजिए। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, सपनों के अध्ययन को ओनियोलॉजी कहते हैं। मनुष्य के सौंदर्य के अध्ययन को कैलोलॉजी कहते हैं। जीवन की उत्पत्ति के समय ऑक्सीजन नहीं था। शरीर में सबसे दृढ़ मजबूत तत्व दांतों का एनामेल कैल्शियम फॉस्फेट का होता है। मनुष्य में लिंग निर्धारण पुरुष के क्रोमोसोम पर निर्भर करता है, न कि स्त्रियों के क्रोमोसोम पर। सबसे तेज तंत्रिका आवेग 532 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। मनुष्य के फेफड़े का आंतरिक क्षेत्रफल तिरानवे वर्ग मीटर होता है, जो शरीर के बाह्य क्षेत्रफल का 40 गुना होता है। शरीर के भीतर प्रति सेकंड लगभग 150 लाख कोशिकाएं नष्ट होती हैं। स्त्री के गर्भाशय का भार भार जिसमें जिसमें जिसने कभी संतान जन्म न दिया हो 50 ग्राम का होता है। संतान को जन्म देने के बाद स्त्री के गर्भाशय का भाग 100 ग्राम हो जाता है। गुर्दे का भार लगभग 140 ग्राम होता है। हृदय की रक्त पंप की करने की क्षमता 4.5 लीटर प्रति मिनट होती है। छोटी आंत लगभग 7 मीटर लंबी होती है, इसका व्यास 2.5 सेंटीमीटर होता है। शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में लगभग 23 सेकंड का समय लगता है। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक पेनिसिलिन का नामक पेनिसिलियम नामक कवक से प्राप्त होती है। मनुष्य संसार का सबसे बुद्धिमान होमिनिड है। एल्बाट्रॉस सबसे बड़ा समुद्री पक्षी है, जिसके पंख का फैलाव 10 से 20 12 फीट तक होता है। प्लेसेंटा बनने के आरंभ के समय एच सी जी हार्मोन काफ़ी मात्रा में स्रावित होकर मूत्र में उत्सर्जित होने लगता है। इसी समय मूत्र की जांच में इस हार्मोन की उपस्थिति से गर्भाधान की जांच की जांच मालूम चलती है। बच्चे के हृदय की धड़कन वयस्क व्यक्ति से ज़्यादा होती है। एक बार सांस लेने की, की क्रिया 5 सेकंड में अर्थात 2 सेकंड की निश्वसन तथा 3 सेकंड के उच्च श्वसन में हो, पूरी होती है। इस दौरान 500 मिली लीटर हवा अंदर जाती है। मनुष्य के शरीर में रुधिर प्रतिदिन लगभग 350 लीटर ऑक्सीजन शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचाता है और इसमें संतानवे परसेंट ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन द्वारा लिया जाता है और शेष तीन परसेंट बाद संचारण रुधिर प्लाज्मा करते हैं। महिलाओं एवं बच्चों से संबंधित सामाजिक एवं प्राथमिक स्वास्थ्य के विभिन्न पहलुओं के प्रति जागरूकता पैदा करने के लिए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत गांव में 1000 की जनसंख्या पर एक महिला सामाजिक कार्यकर्ता चुनी गई, जिसे एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट कहा जाता है। शरीर का सा, शरीर का सामान्य तापमान अगर पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट से गिर जाए तो ऐसी स्थिति को हाई हाइपोथर्मिया कहते हैं। नख, खुर और सींग केराटिन ऊतक के बने होते हैं। तो ये कहानी आपकी Biology की खत्म हो जाती है, यानी कि आप समझिए जीव विज्ञान खत्म हो जाता है। ठीक है, चलिए आप लोग एंजॉय करिए। आगे हम लोग विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ेंगे और एक बहुत पार्ट अभी तक हम लोग खत्म कर चुके हैं।